Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम क्लास ट्वेल्थ physics का न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। और अब हम उसके चुंबकीय प्रभाव, धारा का जो प्रभाव होता है, जिसमें सबसे पहला प्रभाव है धारा का चुंबकीय प्रभाव, वो चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, धारा का चुंबकीय प्रभाव। ये क्लास ट्वेल्थ के physics का सबसे ज़्यादा फार्मूला डेरिवेशन वाला चैप्टर है। इसमें फार्मूले बहुत हैं, बड़े बड़े डेरिवेशन हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके बोर्ड एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी बहुत ज़्यादा यह स्कोरिंग है। तो इसलिए इस चैप्टर को आपको बिगिनिंग से बहुत ध्यान से समझना है। और हमारा आज का क्लास है गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व। देखो, चैप्टर के हेडिंग से ही आपको पता चल गया कि वास्तव में हमको इस चैप्टर में पढ़ना क्या है कि moving charge, moving charge is current. आपको मालूम है कि इसके ठीक पहले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा कि जब आवेश गति करने लगता है तो उसे हम धारा कहते हैं। आवेश प्रवाह की दर को हम धारा कहते हैं। और उसके बाद गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व, उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है, ये एक बहुत अद्भुत आविष्कार था कहना चाहिए। क्योंकि आज के डेट में मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं चैप्टर का, उसके बाद सभी वैज्ञानिक नियम पर अपन बारी बारी से चलेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बता दूं कि आज के डेट में आप जितने भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, मोटर, डायनेमो, जितने भी घूमने वाले चीज़, आपका पंखा घूम रहा है, कूलर घूम रहा है, जो भी चीज़ रोटेट हो रहा है इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू, वह उसके मैग्नेटिक इफेक्ट के कारण होता है। तो ये आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं वो बहुत आपको कई चैप्टर तक इस कॉन्सेप्ट को पढ़ना है। इस चैप्टर के बाद जैसे आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पढ़ेंगे, प्रत्यावर्ती धारा पढ़ेंगे, डायनेमो के बारे में पढ़ेंगे, मोटर के बारे में पढ़ेंगे, ये सब का बेसिक कॉन्सेप्ट इसी चैप्टर को कोरिलेट करेगा। और ये बड़ा चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और थोड़ा डिफिकल्ट भी कह सकते हो, क्योंकि इसमें बड़े बड़े डेरिवेशन हैं। नियर अबाउट 20 स्टेप, 25 स्टेप से भी ऊपर के इसमें फार्मूला डेरिवेशन है। तो यह चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बिगिनिंग से बहुत ध्यान से इसको समझना, ठीक है। चलिए तो मैं स्टार्ट करूं सबसे पहले इस महान वैज्ञानिक के इस प्रयोग से, जिसने पूरा जिसने पूरा दिशा बदल दिया, समझ लो। इनके इस प्रयोग ने पूरा दिशा बदल दिया इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक के इफेक्ट का। तो ऑर्स्टेड ने प्रयोग क्या किया, हम इसके प्रयोग को सबसे पहले डिटेल में डिस्कस करेंगे। ऑर्स्टेड नाम के साइंटिस्ट ने एक्चुअल में ये चुंबकीय प्रभाव को खोजने के लिए प्रयोग नहीं कर रहे थे। वैसे मैं आपको एक मज़ेदार बात बता दूं कि physics में खासकर जो सब्जेक्ट मैं जानता हूं उस पर बात कर रहा हूं, मैक्सिमम कॉन्सेप्ट, मैक्सिमम जो डिस्कवरी है या इन्वेंशन है कहना चाहिए, वह एक्सीडेंटल हो गया।
आपको मालूम है, एकदम बिगनिंग से हम बात करें तो न्यूटन सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे, ऐसा हम लोगों ने स्टोरी पढ़ा है, आप लोगों ने पढ़ा है। तो वहां पर कोई ग्रेविटेशन का रूल खोजने के लिए नहीं बैठे थे वो, वो तो यूं ही बैठे थे। एप्पल नीचे ड्रॉप हुआ, उन्होंने सोचना शुरू किया ऐसा क्यों हुआ। बहुत से ऐसे इवेंट हैं जो साइंटिस्ट उस डायरेक्शन में सोचने के लिए वो रेडी नहीं थे, लेकिन उन्होंने किसी इवेंट को देखा और इवेंट को देख के किसी परिणाम तक वो पहुंच गए। इसीलिए physics के बारे में बोला जाता है कि physics is the study of nature and natural phenomena. प्रकृति और प्रकृति में होने वाली घटनाओं का अध्ययन है। यदि कोई भी आदमी physics को बहुत अच्छा समझना चाहता है, उसमें इंटरेस्ट पैदा करना चाहता है, तो उसकी पहली प्रॉपर्टी है कि नेचुरल इवेंट्स पर उसका कीन ऑब्जर्वेशन होना चाहिए। मतलब प्रकृति में जितनी घटनाएं हो रही हैं उसमें physics के स्टूडेंट का बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होना चाहिए। क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्योंकि सभी वैज्ञानिक इसी तरह से वर्क किए हैं, आपको मालूम है। तो ऑर्स्टेड के साथ भी इसी तरह का कुछ बात हुआ। क्या हुआ, वो प्रयोग कुछ और कर रहे थे, वो इलेक्ट्रिसिटी पर कुछ प्रयोग कुछ और कर रहे थे और उन्हों उनको पता कुछ और चल गया। बात कैसी थी, बात इस, इस तरह की थी, देखो कि जैसे मान लो हम यहाँ पर एक चालक तार, या ऑर्स्टेड क्या कर रहे थे, उनके पास एक चालक तार था और वो इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड कुछ प्रयोग कर रहे थे और चालक तार में वो धारा प्रवाहित कर रहे थे। मान लो कोई चालक तार है और इसमें धारा प्रवाहित किया जा रहा है। इत्तेफाक से उनके चालक तार के पास में एक चुंबकीय सुई रखा हुआ था। इत्तेफाक से वहां पर एक चुंबकीय सुई रखा हुआ था। चुंबकीय सुई, चुंबकीय नीडल, आपको मालूम है कि चुंबकीय नीडल क्या होता है। यहाँ पर मैं प्रॉपर बना देता हूँ। सपोज यहाँ पर एक चुंबकीय नीडल रखा हुआ है, ठीक है, चलिए हम इसको प्रॉपर बना देते हैं। ये इस तरह से चुंबकीय सुई होता है, आपको मालूम है, दो कलर से। ये कलर शो नहीं होता ठीक से, लेकिन मैं बना देता हूँ रेड और ग्रीन इस तरह से। ये एक मैग्नेटिक नीडल है, ऐसा होता है, आपको मालूम है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। ये रखा हुआ था, चुंबकीय सुई वहां पर रखा हुआ था। वो एक चालक तार में धारा प्रवाहित कर रहे थे और वहां पर पास में एक चुंबकीय सुई रखा हुआ था। तो ऑर्स्टेड ने क्या देखा, जैसे उन्होंने इसमें धारा प्रवाहित किया तो एक चुंबकीय सुई में विक्षेप उत्पन्न होने लगा, मतलब चुंबकीय सुई हिलने लगा। चालक तार में धारा प्रवाहित करने से चुंबकीय सुई में विक्षेप उत्पन्न होने लगा। तो वो चौके, वो सोचे मैं तो तार में धारा प्रवाहित कर रहा हूं भाई, ये चु, ये चुंबकीय सुई क्यों हिल डुल रहा है। तो उनके तरफ उनका ध्यान गया और उन्होंने इस प्रयोग को बार बार करके देखा। इस प्रकार से उन्होंने क्या पाया कि कभी भी कभी भी यदि हम किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करें, वो डीसी करंट होता है, आगे मैं उस पर डिटेल डिस्कस करूंगा कि किस तरह से धारा अपना प्रभाव प्रदर्शित करता है। वो क्या होता है, डायरेक्ट करंट होता है, मतलब बैटरी या सेल के द्वारा प्रवाहित किया गया धारा होता है। अल्टरनेटिंग करंट में हम इस तरह का प्रभाव सीधा एक क्षेत्र पर नहीं दे सकते। परिनालिका वगैरह पढ़ाते समय आपको बताऊंगा।
तो उन्होंने देखा कि जब भी मैं इस चालक तार में धारा प्रवाहित करता हूं तो चुंबकीय सुई में विक्षेप उत्पन्न होता है। यही से उन्होंने डिक्लेयर किया कि यदि किसी चालक तार में धारा, धारा प्रवाहित की जाए तो चालक तार के चारों ओर, यदि किसी चालक तार में धारा प्रवाहित किया जाए तो चालक तार के चारों ओर विद्युत क्षेत्र, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। और इस प्रकार से हम चुंबकीय क्षेत्र को ये हम शो कर देते हैं, ये व्हाइट कलर की लाइन से ये चुंबकीय क्षेत्र है। उन्होंने बोला कि ये चुंबकीय सुई इसलिए विक्षेप उत्पन्न हो रहा है। तो बस इनका प्रयोग इतना ही था और इन्होंने यहां पर डिक्लेयर कर दिया यदि किसी चालक तार में धारा प्रवाहित की जाए तो चालक तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है और इसी को हम कहते हैं धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो इस चैप्टर में हमको यही पढ़ना है, मूविंग चार्ज एंड magnetism का मतलब होता है कि चार्ज जब मूव होता है, चार्ज जब किसी चालक में मूव होता है तो अपने चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होता है। और आगे चल के इसी बात को, अभी से मैं आपको बता दूं, आगे चल के इसी बात को फैराडे नामक साइंटिस्ट ने ठीक उल्टा प्रोसेस किया। उन्होंने पहले से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया और तार को लाया तो उसमें धारा प्रवाहित कर दिया। और आज जो हम इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं वो उसी कॉन्सेप्ट का देन है। मतलब ये कितना महान आविष्कार था, आप समझ सकते हो। इस, इस छोटे से प्रयोग को देखने के बाद स्टूडेंट को क्या लगता है कि अरे इतनी छोटी सी तो बात थी, इतनी छोटी सी बात थी, बस उन्होंने देखा और बता दिया कि चुंबकीय क्षेत्र, ये छोटी बात नहीं थी। वो बिल्कुल उसी तरह की बात है कि जब आप किसी रिवर को उसके उद्गम में देखोगे, आप गंगा को उसके उद्गम में देखोगे और फिर आगे आप उसको जाके ऋषिकेश, हरिद्वार या इलाहाबाद में देखोगे, प्रयागराज में, तो आपको पता है कि उद्गम कैसा होता है और आगे कैसा होता है। तो ये उसी तरह का बात है कि ऑर्स्टेड का जो प्रयोग था वह एक तरह से एक बहुत बड़े कॉन्सेप्ट का उद्गम था। आगे चल के इसी छोटे से कॉन्सेप्ट से हम बड़े-बड़े पावर प्लांट, डायनेमो बना रहे हैं, टरबाइन को घुमा के हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं, ये सब इसी का परिणाम है। तो बहुत सूक्ष्मता से चीज़ों को बहुत आपको ध्यान से समझना है। तो ऑर्स्टेड का प्रयोग एक बार रिपीट करता हूं, जब किसी धारावाही चालक पर धारा प्रवाहित की जाती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, इसे कहते हैं धारा का चुंबकीय प्रभाव। क्लियर? बाद के वैज्ञानिकों ने, बाद के वैज्ञानिकों ने क्या किया, इस पर आगे प्रयोग किया। ये ऑर्स्टेड है ना, ये टाइप होते नहीं बना, ऑर्स्टेड इंग्लिश स्पेलिंग, हिंदी में वैज्ञानिकों का नाम बड़ा उटपटांग हो जाता है। चलिए आगे हम देखें एम्पियर के तैरने का नियम। अब हुआ क्या, जब आगे वैज्ञानिकों को पता चलते गया ये बात कि भाई हम किसी चालक में धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, तो एम्पियर तो आपको मालूम है, ये तो इलेक्ट्रिसिटी के साइंटिस्ट ही हैं।
एम्पियर तो इलेक्ट्रिसिटी के साइंटिस्ट ही हैं, आपको पता है एम्पियर का नियम आप पढ़ के आगे बढ़ रहे हो। तो एम्पियर ने सोचा कि जब हम किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करते हैं, भाई ऑर्स्टेड ने बताया, तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, तो क्यों ना हम ये देखें कि चुंबकीय क्षेत्र का किस तरफ उत्तरी क्षेत्र उत्पन्न होगा, किस तरफ दक्षिण क्षेत्र उत्पन्न होगा। क्योंकि चुंबक के बारे में वैज्ञानिकों को पहले से पता था कि चुंबक में नॉर्थ पोल होता है और साउथ पोल होता है। तो उन्होंने सोचना स्टार्ट किया कि जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है तो किधर नॉर्थ होगा और किधर भी साउथ होगा। इस प्रकार से उन्होंने प्रयोग किया। और देखो यहाँ पर तैरने का नियम, एम्पियर स्विमिंग लॉ। तो पहले साइंटिस्ट लोग क्या करते थे कि जब कोई भाई, वो टाइम ऐसा था कि साइंस उतना डेवलपमेंट नहीं हुआ था, तो नियम को ऐसा बनाते थे कि बहुत आम आदमी, बिल्कुल सामान्य आदमी जो साइंस का उतना समझ नहीं रखता, वो भी पढ़े तो समझ में आ जाए। तो अपने आसपास उन लोग ऐसे चीज़ का उदाहरण देते थे जिसको समझाना आसान हो। क्योंकि कई बार मुझसे बच्चे पूछते हैं कि सर इसको और भी तो दूसरे तरीके से बताया सकता था। तो आप मॉडर्न टाइम के साइंस जब बिल्कुल अपने पीक पर है उस टाइम के स्टूडेंट हो तो आपको बात आसान लगती है, लेकिन जिस समय एम्पियर ने बताया होगा उस समय यदि उसको बहुत कठिन तरीके से बताते तो लोग समझ नहीं पाते। तो बोले भाई चलो तैरने वाले आदमी का, क्योंकि तैरना तो हर किसी को पता है कि कैसे तैरते हैं, या तो खुद तैरते हैं या किसी को तैरते हुए देखते हैं। वैसे पहले तो सबको तैरना आता है, अब के टाइम में लोगों को तैरना नहीं आता, लेकिन पहले तो एक लाइफ का नेसेसरी पार्ट हुआ करता था कि जिसको पूछो वो उसको तैरना जरूर आता था, क्यों सामान्य रूप से वो हर आदमी के अंदर की क्वालिटी थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, एक तैराक का एग्जाम्पल लेके उसको समझाया, इसलिए इसको बोलते हैं एम्पियर्स स्विमिंग लॉ। देखो कैसा दिया, कैसे तैरने वाले आदमी को उन्होंने एग्जाम्पल लिया, इसको आप ध्यान से समझना। सबसे पहले हम एक लूप बना लेते हैं। लूप मतलब ये एक धारावाही चालक है, ये चालक है मान लो इस प्रकार से, और इस चालक में हम धारा प्रवाहित कर रहे हैं मान लो इस दिशा में, ये धारा प्रवाहित करने की दिशा है, इस तरह से हम इसमें धारा प्रवाहित कर रहे हैं, ये धारा प्रवाहित हो रहा है इस लूप में ऐसा। क्लियर? लूप को मैं क्लोज ना करके यहां पर इस तरह से बना देता हूं, प्रॉपर फिगर बना देता हूं, क्योंकि आप लोग को मालूम है physics में यदि आपका प्रॉपर फिगर पर कमांड नहीं है ना, आप कुछ नहीं समझोगे। तो ये हमने यहाँ पर ये धारा प्रवाहित किया हुआ है, एक लूप है। अब उन्होंने बताया कि मान लो यहाँ पर एक कोई तैरने वाला आदमी है, चलो मैं एक आदमी बना देता हूँ, बहुत अच्छा पेंटिंग तो नहीं कर पाता लेकिन मेरा फेमस आदमी है ये, इसी को बनाता हूँ मैं हर जगह। और ये हमारा एक आदमी है इस प्रकार से। ये आदमी क्या कर रहा है, अपने दोनों हाथ को ऊपर करके, आपको मालूम है कि हम जब तैरते हैं, आप लोग को तो तैरना आता होगा मैक्सिमम लोग को, कितने लोग को तैरना आता है आप लोग को? यस, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जैसा कंडीशन है मुझे लग रहा है। भाई हमको तो अच्छे से तैरना आता है, चलो तैरना नहीं भी आता होगा तो आपने किसी को तैरते हुए तो देखा होगा। तो जब हम तैरते हैं तो तैरते हैं तो क्या करते हैं, अपने हाथ को इस तरह से, एक्चुअल में तैरने का जो कॉन्सेप्ट है वो आर्किमिडीज के प्रिंसिपल पर बेस्ड है। आपको ग्यारहवीं क्लास में हमने आर्किमिडीज का प्रिंसिपल समझाया है कि कोई भी वस्तु किसी द्रव के अंदर तभी तैर सकता है जब वह अपने से ज्यादा भार के द्रव को वहां से हटाए। ओके, यही बात है ना, एक बार ध्यान से सुनो। कोई भी आदमी किसी भी द्रव में तभी तैर सकता है जब वह अपने से ज्यादा भार के द्रव को हटाए। कम से कम अपने बराबर का तो हटाना ही पड़ेगा। जैसे मान लो मैं सेवेंटी के जी हूं, अब मुझे तैरना है तो मैं पानी में जंप कर दिया और हाथ पर नहीं हिलाया, तो मेरा बॉडी जितना द्रव हटाएगा वो सेवेंटी के जी से कम होगा तो मैं डूब जाऊंगा। इसलिए मैं क्या करता हूं, ऐसा ऐसा पानी को हटाता हूं, जल्दी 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 पानी को हटाता हूं। क्यों? ताकि मैं अपने से ज्यादा भार के द्रव को डिस्प्लेस कर सकूं वहां से और तैर सकूं। यही तैरने का सिद्धांत है। तैरने का सिद्धांत ही, आप physics के स्टूडेंट हो तो एक बार उसको समझो कि हम तैरते कैसे हैं। ठीक है, मैं physics के लैंग्वेज में आपको समझा रहा हूं। जब हम अपने से ज्यादा भार के द्रव को हटा देते हैं तब हम तैरने लगते हैं। ओके, तो इस तरह से तैरा जाता है। तो तैरते हैं तो हम हाथ को फैलाते हैं। तो एम्पियर ने क्या बोला कि मान लो कोई आदमी इस प्रकार से, इसका चेहरा इधर है, भाई मेरे चित्र में नहीं दिख रहा है, लेकिन इसका चेहरा किधर है, चालक तार की ओर है। ये चालक तार को देख रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं तैराक हूं और ये पेन मेरे सामने चालक तार है, तो मैं ऐसे इसको देख रहा हूं। सिचुएशन को समझते जाना ध्यान से, तो समझ में नहीं आएगा। पहली बात कि तैराक तार को देख रहा है और उसके जो तैरने की दिशा है, ये इसके तैरने की दिशा है, इस दिशा में तैर रहा है, मतलब ऊपर तैर रहा है वो, और यही धारा के बहने की दिशा है। चेहरा तार की ओर हो और बहने की दिशा धारा प्रवाहित हो रही हो उस दिशा में हो। और उन्होंने बोला कि सामने एक चुंबकीय सुई रखा हो, यहां पर हम एक चुंबकीय सुई रख देते हैं, जैसे मैंने यहां पर आपको बताया, तो ये एक चुंबकीय सुई है और ये चुंबकीय सुई हमने यहाँ पर रखा हुआ है। ठीक है, चलो ये मैं अगेन एक बार चुंबकीय सुई यहाँ पर बना दूं। ये चुंबकीय सुई हमने रखा हुआ है। तो चेहरे को यदि चालक तार करके, अब ध्यान से सुनना नियम को, देखो इस तरह के नियम को रटोगे ना तो समझ में नहीं आएगा। एम्पियर ने खुद रटने के लिए बनाया नहीं है, नहीं तो फिर तैराक का उदाहरण आपको क्यों दिया होता। एम्पियर ने उस नियम को समझने के लिए बताया है।
तो एक तैराक यदि अपना चेहरा चालक तार की ओर करके धारा प्रवाहित होने की दिशा में तैरे, धारा प्रवाहित होने की दिशा में तैरे, तो उस चालक के बाएं हाथ की ओर, देखो इधर से मैं अपने साइड से लिख रहा हूं, तो ये इसका लेफ्ट हैंड है और ये इसका राइट हैंड है। तो एम्पियर ने बताया कि उसके लेफ्ट हैंड के तरफ इस चुंबक का नॉर्थ पोल और इसके राइट हैंड के तरफ इस चुंबक का साउथ पोल का विक्षेप होगा। बाएं हाथ के तरफ उत्तरी ध्रुव और दाएं हाथ के तरफ दक्षिणी ध्रुव का विक्षेप होता है। यह नियम एग्जाम में पूछा भी जा सकता है और एग्जाम में सीधा ये नियम आपको ना पूछे तो कैसे काम आएगा पता है आपको? ये आएगा किसी न्यूमेरिकल में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा का निर्धारण करने में। कई बार स्टूडेंट हमसे पूछते हैं कि सर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना तो हम कर लेते हैं, लेकिन क्वेश्चन में साथ में ये पूछा रहता है, खासकर NEET वगैरह के एग्जाम में, कि उसकी दिशा क्या होगी, तो दिशा निर्धारण करने में हमको परेशानी होती है। उसका कारण यही है कि अभी मैं आपको दो तीन नियम समझा रहा हूं, ये दोनों तीनों नियम को जब तक आप नहीं समझोगे तब तक आपको धारा की दिशा का निर्धारण करने में परेशानी होगी। ठीक है, physics आप इंटरेस्ट लेके पढ़ो, अपने आप तैयार हो जाएगा, उसको बर्डन मत बनाओ, बहुत मजे से पढ़ो, बहुत इंटरेस्ट लेके पढ़ो, उसमें एंजॉय करो, अपने आप धीरे धीरे तैयार हो जाओगे, उसको बर्डन कभी मत समझना। तो एम्पियर ने तैरने के नियम में बताया कि यदि कोई तैराक अपना चेहरा चालक तार की ओर करके धारा प्रवाहित होने की दिशा में तैरे, तो जिधर अपने बाएं हाथ को मूव करता है, घुमाता है, उधर चुंबक का उत्तरी ध्रुव तथा जिधर दाएं हाथ को घुमाता है वह उसके दक्षिणी ध्रुव को आ, का विक्षेप होता है, उसके दक्षिणी ध्रुव का विक्षेप होता है। कभी भी आपको एग्जाम में लिखना है तो ये तैराक वगैरह चित्र बनाने का जरूरत नहीं है, ये तो हम आपको समझाने के लिए बनाते हैं, ऐसा नहीं कि वहां पर तैराक बना के आप उसको एक्सप्लेन करते रहो। कभी भी दो नंबर का छोटा सा क्वेश्चन ये आ सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है मैक्सवेल का दक्षिणवर्ती कारक का नियम, पेंच का नियम। अब यहां पर देखो मैक्सवेल का दक्षिणवर्ती कारक पेंच का नियम ये क्या कहता है। अब मैक्सवेल, जैसे एम्पियर ने क्या किया, तैराक का एग्जाम्पल लिया, स्विमर का। मैक्सवेल ने क्या किया, एक स्क्रू का, स्क्रू आप सब समझते हो, स्क्रू को हम हिंदी में पेंच कहते हैं। कई बार पेंच कहने से बहुत लोग को समझ में नहीं आता। राइट हैंडेड कार्क स्क्रू मतलब क्या होता है, पेंच उसी को बोलते हैं। स्क्रू तो आप हर कोई समझता है। और स्क्रू दो प्रकार के होते हैं, स्क्रू दो। अब आप यहां पर सोचोगे सर राइट हैंडेड स्क्रू क्यों लिखा, कई लोग समझते हैं स्क्रू माने स्क्रू। स्क्रू दो प्रकार का होता है। आपने देखा होगा एक स्क्रू उसको होता है, ऐसा होता है जिसको हम जब राइट हैंड घुमाते हैं, जब हम इसको राइट हैंड घुमाते हैं मतलब क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो टाइट होता है। कुछ स्क्रू जब उल्टा घुमाते हैं तो टाइट होता है। जैसे आपने साइकिल के फ्रेबिल में देखा होगा, साइकिल के एक्सिल में देखा होगा, या लड़कियां जो कान, कान में पहनती हैं इस, उसमें जो ज्वेलरी में जो स्क्रू लगा होता है वो एंटी क्लॉकवाइज घुमाने पर होता है। तो हमारे पास स्क्रू दो तरह का होता है, एक को क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो टाइट होता है और एक को एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो वो होता है। इस प्रकार से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाने पर अलग अलग टाइप के स्क्रू होते हैं, हमको पता है। तो यहाँ पर क्या करना है, हमको राइट हैंडेड स्क्रू के बारे में बात करना है, ठीक है। तो राइट हैंड स्क्रू किस तरह से वर्क करता है, देखो यहाँ पर मैं सिंबॉलिक एक स्क्रू बना देता हूँ, उसके बाद हम उस पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। मान लो हमने एक स्क्रू ले लिया इस तरह से, ये इमेजिन करो कि यह एक स्क्रू है, ये एक स्क्रू है, ये आप इमेजिन करो यहाँ पर इसमें इस तरह से थ्रेड बने हुए हैं, ये एक स्क्रू है। अब हम क्या करें, यदि इस स्क्रू को हम क्या करें, टाइट करें, मतलब घुमा के टाइट करें, तो पता है आपको राइट हैंडेड स्क्रू है, तो इस स्क्रू को हम लोग को इधर घुमाना पड़ेगा, इस दिशा में हमको इस स्क्रू को घुमाना पड़ेगा, मतलब क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। और जब हम स्क्रू को इस दिशा में घुमाएंगे तो निश्चित रूप से पता है आपको, चूंकि क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो स्क्रू क्या होगा, इस दिशा में अंदर की ओर जाएगा, ये हम जानते हैं। तो मैक्सवेल ने क्या बताया कि भाई यदि इस राइट हैंडेड स्क्रू को इस तरह से घुमाया जाए तो इसके जो घुमाने की दिशा है वह बल की दिशा को, बल का मतलब है यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र बल ही है। आगे हम इस चैप्टर में यही सब पढ़ने वाले हैं, आज तो इंट्रोडक्शन क्लास है। भाई ये जो बल है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करेगा और स्क्रू के अंदर जो जाने की दिशा है वह धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगा। यह विद्युत धारा की दिशा है। कहने का मतलब क्या हुआ, यदि किसी राइट हैंडेड स्क्रू को, यदि हम किसी राइट हैंडेड स्क्रू को इस प्रकार से घुमाएं कि स्क्रू को जो घुमाने की दिशा है वह यदि बल की दिशा को प्रदर्शित करे तो स्क्रू का जो अंदर मूव होने का, अंदर की ओर गति करने का जो दिशा है वह उसकी धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। यह कहलाता है राइट हैंडेड स्क्रू लॉ। यह कहलाता है राइट हैंडेड स्क्रू लॉ, मतलब दक्षिणवर्ती पेंच का नियम। ओके, आज हम सभी वैज्ञानिक के नियम पढ़ेंगे, उसको ध्यान से समझना आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कल के क्लास में फिर हम इन वैज्ञानिकों के अनुप्रयोग को पढ़ेंगे। तो यदि आपको नियम समझ में नहीं आएगा तो अनुप्रयोग तो समझ में आएगा ही नहीं, इसलिए सबसे पहले हमको नियम को समझना है। तो राइट हैंडेड स्क्रू का नियम सबको समझ में आया। यदि किसी राइट हैंडेड स्क्रू को घुमाया जाए, दक्षिणवर्ती पेंच को घुमाया जाए, तो घुमाने की दिशा बल की दिशा को तथा स्क्रू के गति करने की जो दिशा है वह धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। यह कहलाता है राइट हैंड स्क्रू लॉ। अब मैक्सवेल ने सोचा कि भाई मान लो धारा नीचे ना प्रवाहित होके ऊपर प्रवाहित हो रहा हो तो क्या किया जाए।
उल्टे दिशा में धारा प्रवाहित हो रहा हो तो क्या किया जाए। ये नियम कहाँ पर काम आता है कि कई बार हमको दिशा बताना होता है। जैसे मान लो हमारे पास एक कागज का तल है, मान लो मेरी हथेली को कागज का तल समझ लो, और कागज के तल को आर पार करके हम एक चालक तार प्रवाहित कर दिए, उसमें धारा प्रवाहित कर रहे हैं। अब उसमें धारा की दिशा पूछ देता है कई बार न्यूमेरिकल में, वहां पर हमको बताना होता है। इसलिए आपको सबसे पहले नियम को बहुत अच्छे से ध्यान से समझना है। तो दूसरा नियम उन्होंने दिया, और दूसरे नियम को हम क्या कहते हैं, दाएं हाथ का नियम। दाएं हाथ का नियम, वैसे इसको राइट हैंड ग्रिप रूल भी बोला जाता है और राइट हैंड रूल भी बोल देते हैं। एक्चुअल में इसका नाम है दाएं हाथ से पकड़ने का नियम, दाएं हाथ से पकड़ने का नियम या राइट हैंड ग्रिप रूल। जैसे ये मेरे पास पेन है और इसको मैं दाहिने हाथ से इस तरह से पकड़ूं, just like a logo of thumbs up, thumbs up का जो लोगो होता है इस तरह से, हाथ का अंगूठा ऊपर और उंगलियां बंधी हुई, ये होता है थम्स अप माने अंगूठा ऊपर, थम्स अप तो पता है आप सबको। तो उसी तरह का सिचुएशन में इन्होंने राइट हैंड स्क्रू रूल को दिया और क्या दिया, ये फिगर से आप समझो। देखो मान लो हमारे पास ये कोई चालक तार है, ये सपोज एक चालक तार है और इस चालक तार में धारा प्रवाहित हो रही है इस दिशा में, ये चालक तार में धारा प्रवाहित होने की दिशा है। अब यदि हम क्या करें, अपने दाहिने हाथ से इसको पकड़ें, तो मान लो हम इसको अपने दाहिने हाथ से इस प्रकार से पकड़ते हैं कि दाहिना हाथ, मान लो हमारा दाहिना हाथ ये है, ये हमारे दाहिने हाथ के फिंगर्स हैं, ये मैं कुछ फिंगर्स यहाँ पर इस तरह से शो किया हूँ मान लो, और ये हमारा अंगूठा है, ये हमारा अंगूठा है, थंब, थंब माने अंगूठा है। अब हम क्या किए हुए हैं देखो, हम अपने यहाँ से इस उस बोर्ड के फिगर के बजाय ये मेरा प्रैक्टिकल जो मैं फिगर बता रहा हूँ इसको आप ध्यान से समझो। ये मेरे पास चालक तार है, ये मेरा दाहिना हाथ है, इसको मैं पकड़ा और उंगलियों को ऐसे मोड़ा और अंगूठा ऊपर रखा। तो ये जो अंगूठा है, जो यहाँ पर आप अंगूठे की दिशा देख रहे हो, ये अंगूठे की जो दिशा है वह धारा की दिशा को प्रदर्शित कर रहा है। तो उंगलियों के मुड़ने की जो दिशा है वह बल की दिशा को प्रदर्शित करेगा। मतलब इसका ठीक उल्टा हो गया। देखो कैसे, जब धारा नीचे था तो बल की दिशा इधर क्लॉकवाइज है, लेकिन अब इस चित्र को तुलनात्मक रूप से आप देखो कि बल की दिशा जब इधर है, उल्टे दिशा में है, तो धारा की दिशा भी नीचे ना होके ऊपर है। यह कहलाता है दाहिने हाथ का नियम। इस प्रकार से मैक्सवेल ने अपने दाहिने हाथ के नियम में क्या बताया, यदि हम अपने दाहिने हाथ के हथेली से किसी चालक तार को इस प्रकार से पकड़ें, दाहिने हाथ की हथेली से किसी चालक तार को इस प्रकार से पकड़ें कि अंगूठा धारा की दिशा को प्रदर्शित करे, तो उंगलियों के मुड़ने की जो दिशा है वह बल की दिशा को प्रदर्शित करता है। फ्लेमिंग का भी नियम होता है, लेकिन उसको मैं यहां पर नहीं पढ़ाऊंगा, जहां उसकी जरूरत है वहीं पर पढ़ाऊंगा। यहीं पर मैं सबको पढ़ा दूं तो एक दूसरे के साथ में कंफ्यूजन होता है। कई बार इसके बाद स्टूडेंट मेरे को कमेंट्स करने लगते हैं, सर आपने फ्लेमिंग का नहीं बताया, फ्लेमिंग का नहीं बताया। फ्लेमिंग का मैं बताऊंगा जहां जरूरत है, ठीक है। अभी मैं वन बाई वन उन वैज्ञानिकों के नियमों को बता रहा हूं जिन्होंने धारा के चुंबकीय प्रभाव के बारे में बताया। आस्टेड ने सिर्फ प्रभाव बताया, एम्पियर ने चुंबकीय क्षेत्र को बताया कि किधर उत्तर ध्रुव बन, उत्तरी क्षेत्र बनेगा, किधर दक्षिणी क्षेत्र बनेगा। मैक्सवेल ने फिर धारा और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा के बीच संबंध बताया कि धारा किधर प्रवाहित करेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र या बल किधर होगा, यह बताया। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण वैज्ञानिक और वो है बायोसेवर्ट। बायोसेवर्ट का नियम इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट नियम है और आप ये मान के चलो कि पूरा चैप्टर इन्हीं के नियम के बेस पर चलेगा। मतलब यदि आज आप बायोसेवर्ट के नियम को ढंग से नहीं समझे या कल तैयार करके नहीं आए तो कल का क्लास आपको समझ में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा मालूम आपको? क्योंकि कल मैं बायोसेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग पढ़ाऊंगा। तो नियम आज पढ़ा रहा हूं और application कल पढ़ाऊंगा, तो दोनों को कोरिलेट करना है आपको, तो नियम को ढंग से समझना पड़ेगा। चलिए तो बात करते हैं बायोसेवर्ट के नियम पर। इसको लाप्लास के नियम के नाम से भी जाना जाता है। तो बायोसेवर्ट ने क्या बताया, अभी तक जितने वैज्ञानिक थे उन्होंने क्या बताया, धारा और चुंबकीय क्षेत्र के बीच में संबंध बताया, लेकिन किसी ने यह नहीं बताया कि चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा। मतलब उसका उन्होंने कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन नहीं बताया। लेकिन बायोसेवर्ट ने उसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी बताया कि भाई चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न तो होगा तो कितना होगा, उसका उन्होंने गणितीय मान बताया और इसी के बेस पर फिर आगे कंप्लीट वर्क हुआ। तो चलिए यहाँ पर हम देखें कि मान लो अपने पास एक चालक तार है, मान लो एक अनंत लंबाई का एक चालक तार है और इस चालक तार में मान लो हमने आई धारा प्रवाहित किया हुआ है। चलो ये आई धारा हमने अपने चालक तार में प्रवाहित किया हुआ है। अब जैसे ही ऑर्स्टेड ने अपने नियम में बताया था कि जैसे ही हम किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करेंगे तो वह चालक तार अपने चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा, तो यह चालक तार भी अपने चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। तो इस चालक तार से मान लो हम कुछ दूरी पर, मान लो हम इस चालक तार से कुछ दूरी पर, मान लो ये आर दूरी है और इस आर दूरी पर हमारे पास कोई बिंदु P है और इस बिंदु P पर हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जानना चाहते हैं कि भाई चालक तार के चारों ओर जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो उसके पर्टिकुलर किसी पॉइंट पर चुंबकीय क्षेत्र का तीव्रता कितना होगा। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, बायोसेवर्ट ने एक अल्पांश लिया। अल्पांश मतलब छोटी लंबाई, ये इन्होंने ए बी एक अल्पांश लिया और इसकी लंबाई को ले लिया डीएल। डीएल मतलब छोटा पार्ट, डिफरेंशिएट पार्ट मतलब होता है छोटा पार्ट। तो ये इन्होंने यहाँ पर एक अल्पांश लिया। मान लो हम इस, इस अल्पांश को थोड़ा सा हाईलाइट करके आपको बता रहे हैं, तो ये एक अल्पांश है, उस चालक तार में एक छोटा तार है डीएल लंबाई का ये ये और अल्पांश से इस बिंदु को मिलाया तो जो लाइन मिला उसके साथ जो कोण बना उस कोण को उन्होंने क्या लिया, थीटा लिया। थीटा यहाँ पर एक कोण है। अल्पांश को जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है वहां तक मिलाने पर जो रेखा के साथ जो कोण बनता है वो थीटा होता है, ये उन्होंने लिया। और उस तरह यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मान लो डीबी हुआ, इतना बात उन्होंने कंसीडर किया और आगे अपने प्रयोगों से यह बताया कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मान होगा, यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान होगा जिसको हमने डीबी लिखा है, वह समानुपाती होगा प्रवाहित धारा के। यहाँ पर आप इसको शब्दों में भी लिखना है, आपको पूरा नोट्स हमारे application में बिना किसी फी के अवेलेबल है, आपको पता है हमारे application पर नोट्स का कोई चार्ज नहीं है। तो application आप डाउनलोड कर लो, origin the learners hub, origin the learners hub application आप डाउनलोड कर लो और उस application में आपको पूरा नोट्स फ्री में मिलेगा। तो नोट्स वहाँ अवेलेबल है, वहाँ से नोट्स लेके आप उससे स्वयं भी नोट्स बनाओ या उस नोट्स से आप उसकी पढ़ाई करो। जो कुछ भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आपको मिलेगा। कई स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हमको नोट्स अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, उसका कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम होता है आपके साथ में। क्या करना है सुन लो। सबसे पहले application डाउनलोड करना है और आपको किसी एक ईमेल पर, एक ईमेल आईडी पर एक बार ही application डाउनलोड होगा। कई स्टूडेंट एक ही ईमेल पर बार बार उसको करते हैं, इसलिए प्रॉब्लम आता है। एक ईमेल पर एक बार आप उसको डाउनलोड करोगे, आपका जो भी ओटीपी आएगा, पासवर्ड आएगा। और दूसरी बात, उसको सिलेक्शन जो करना है उसमें फॉर स्टूडेंट या फॉर पेरेंट्स आता है, तो आप स्टूडेंट को सेलेक्ट करो। यदि आप पेरेंट्स के नाम से रजिस्टर्ड करोगे तो आपको नोट्स नहीं दिखेगा। ये सब प्रॉब्लम आता है और बच्चे मुझे बार बार कांटेक्ट करते हैं कि सर application या मैसेज भेजते हैं कि सर application में दिख नहीं रहा, उसका कारण यही है। फिर जब application डाउनलोड हो जाएगा प्रॉपर, तो आप application में जाएंगे और साइड में जो थ्री लाइन होते हैं, इस तरह से जो थ्री लाइन होते हैं, इस लाइन को आप टच करोगे तो वहां पर जो लिस्ट आएगा उसके दूसरे नंबर में आएगा स्टडी मटेरियल, और उस स्टडी मटेरियल को आप जाके ओपन करोगे तो आपको बहुत से नोट्स मिलेंगे। तो आप class twelfth physics Hindi medium को नोट्स आपको मिलेगा, उसको आप ओपन कर लीजिए और वहां से आप करिए। क्लास इलेवेंथ का हिंदी मीडियम का नोट्स अभी नहीं डला है, वो डलेगा कुछ दिन में आपको मिलेगा। वो ट्वेल्थ का अवेलेबल है हिंदी मीडियम में भी और इंग्लिश मीडियम में, और इलेवेंथ का इंग्लिश मीडियम में भी अवेलेबल है, हिंदी बस अवेलेबल नहीं है। चलिए, तो आपको सब वहां से मिलेगा, ये बार बार मैं आपको याद दिलाता हूं। तो पहला नियम है बायो सेवर्ट ने क्या बताया कि चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है वह प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। दूसरा उन्होंने बताया कि चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है वह इस चालक तार की लंबाई अल्पांश के समानुपाती होता है, मतलब डीएल के, ये होता है।
जो चालक तार की लंबाई हमने लिया है छोटा सा डीएल, उसके समानुपाती होता है। तीसरा बात उन्होंने बताया कि ये जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है वह साइन थीटा के समानुपाती होगा। साइन थीटा मतलब क्या बताया मैं, इस बिंदु और इस रेखा को मिलाने वाले लाइन के बीच बने कोण का साइन के समानुपाती होता है। ये तीसरी बात बताया। और चौथा बात उन्होंने बताया कि D B proportional to one upon R square, इसको तो उन्होंने कूलाम के नियम से लिया। कई बार कूलाम के नियम के साथ इसकी तुलना करने के लिए दो नंबर का प्रश्न आ जाता है परीक्षा में, आगे और डिस्कस करूंगा। तो आप बताओ कि दोनों के साथ समानता यह है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वहां पर भी कूलाम के नियम पर लगने वाला जो बल है वह दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है और यहाँ पर भी दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये दोनों में सिमिलरिटी है, दोनों में समानता है, समानता है कूलाम के नियम इस पर। तो ये इन्होंने चार आ, कारक बताया। एक बार ध्यान से सुनो। पहला क्या कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किसी अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता चालक तार पर प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता चालक तार के अल्पांश लंबाई के समानुपाती होता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बिंदु तथा अल्पांश को मिलाने वाली रेखा के बीच बने कोण के साइन के समानुपाती होता है। और चौथा बात उन्होंने बताया कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बिंदु से अल्पांश के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये उन्होंने चार कारक बताया। और देयरफॉर यदि हम इन चारों को मिला दें तो इन चारों को मिलाने पर जो मिलता है वो है D B proportional to I D L sine theta upon R square. ये होगा D B proportional to I D L sine theta upon R R square. और इसको यदि हम और सॉल्व कर लें तो कूलाम ने जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए जो नियतांक दिया था और उस नियतांक का मान है mu naught upon four pi. ये सब नियतांक वगैरह के लिए भी आप परेशान मत होना, क्योंकि अभी इस चैप्टर को आपको चुंबकत्व को बहुत डिटेल में पढ़ना है। तो जैसे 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 हम आगे बढ़ते जाएंगे एक एक चीज को आपको सही जगह पर सही समय पर एक्सप्लेन करेंगे। तो mu naught upon four pi एक कांस्टेंट होता है, जहां पर म्यू नाट क्या होता है, उसकी चुंबकशीलता होता है वायु या निर्वात में। आगे उसको पढ़ाएंगे क्या होता है। तो mu naught upon four pi और ये हो जाएगा I D L sine theta upon R square. ये है बायो सेवर्ट के नियम का फाइनल इक्वेशन। ये है बायो सेवर्ट के नियम का फाइनल इक्वेशन और इस इक्वेशन को आपको याद करके रखना है। यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण बात और है, वो ये है कि इसका जो वैल्यू होता है mu naught upon four pi का जो आंकिक मान होता है वह दस के घात ऋण सात होता है, क्योंकि न्यूमेरिकल बनाते समय हमको इसी वैल्यू को पुटअप करना होता है। आगे अपन पढ़ेंगे और डिटेल में इसको। ये कहलाता है बायो सेवर्ट का नियम। तो बायो सेवर्ट का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम कल के क्लास में, कल के क्लास में इसके अनुप्रयोग पढ़ेंगे। दो अनुप्रयोग हमको पढ़ना है और दोनों में से एक अनुप्रयोग आपके बोर्ड एग्जाम में आज से ही नोट कर लो कि आ गया है। अभी पूरा एक सेशन बचा है ना एग्जाम के लिए, लेकिन आज ही नोट कर लो कि आपके क्वेश्चन पेपर में दोनों में से एक क्वेश्चन आया हुआ है, इतना इंपॉर्टेंट है। तो हम एक दिन में एक ही application पढ़ेंगे, एक दिन में दोनों application को नहीं पढ़ेंगे। बहुत आराम से हम एक application को तैयार करेंगे क्योंकि वो चार या पाँच नंबर का आता है, और दूसरे दिन दूसरे application को पढ़ेंगे। तो कल के क्लास में हमको इसका application पढ़ना है और यह है बायो-सेवर्ट का नियम। एक बार रिपीट करता हूँ, कल इसको आप बहुत अच्छे से तैयार करके आना, अदरवाइज फिर आपको कल का क्लास भाई समझ में नहीं आएगा। मैं बार बार आपको याद दिला रहा हूँ। देखो बायो-सेवर्ट ने क्या बताया, यदि किसी चालक तार में धारा प्रवाहित की जाए तो उसके अल्पांश के कारण किसी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उस चालक तार में प्रवाहित धारा के समानुपाती, उस चालक तार में प्रवाहित धारा के समानुपाती, उसके अल्पांश की लंबाई के समानुपाती, उसके बीच बने कोण, चालक को मिलाने वाली रेखा के बने बीच के कोण के साइन के समानुपाती, उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। चारों को मिला दिए तो यह मिलता है D B equal to mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. ये कहलाता है बायो-सेवर्ट का नियम। बायो-सेवर्ट नियम का अनुप्रयोग, application ऑफ बायो-सेवर्ट लॉ। तो बायो-सेवर्ट नियम का अनुप्रयोग है क्या, मैं आपको पहले आपको यहाँ पर application बता देता हूँ कि बायो-सेवर्ट नियम की सहायता से हम करते क्या हैं। तो चूंकि आपने बायो-सेवर्ट का नियम पढ़ा, एक बार नियम को मैं आपको रिपीट करता हूँ। बायो-सेवर्ट ने बताया कि किसी अल्पांश के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है डी बी, उसका वैल्यू होता है mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. ये बायो-सेवर्ट का नियम है। तो बायो-सेवर्ट के नियम की सहायता से हम ज्ञात क्या करते हैं, इसकी सहायता से हम ज्ञात करते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। ये अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, जिसको हम इंटीग्रेशन करके बी का मान ज्ञात करते हैं। मतलब हम निकालते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमको बायो-सेवर्ट के नियम का उपयोग क्या करना है। मतलब हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, किसका, किसी धारावाही चालक का। मान लो हमारे पास कोई धारावाही चालक है और वह चालक कई रूपों में हो सकता है, तो उस धारावाही चालक के कारण उसके चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा उसके किसी बिंदु पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का गणना करना है। ये हमारा पर्पस है, यही इसका application है, जिसमें हम आज सबसे पहले पढ़ेंगे सीधे लंबे धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र, magnetic field due to a long straight wire carrying current या कंडक्टर। ठीक है, लंबे धारावाही चालक कैरिंग कंडक्टर है वो। चलिए तो यहां से हम स्टार्ट करें क्लास, और ये है सीधे लंबे धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र।
Magnetic field due to long straight wire carrying conductor. ये करंट नहीं है, ये कंडक्टर है, ठीक है। तो इसके लिए हम, हमारे पास क्या है, एक लॉन्ग स्ट्रेट लाइन कंडक्टर है। तो सबसे पहले हम चित्र बना लें और चित्र बनाने के बाद मैं आपको वर्किंग स्टेप बता दूं और उसके बाद हम उसका कैलकुलेशन स्टार्ट करेंगे। देखो, तो मान लो हमारे पास एक चालक तार है जो अनंत लंबाई का है। ये मान लो चित्र ही महत्वपूर्ण है, चित्र को बहुत ध्यान से आप समझना। ये मान लो अपने पास एक अनंत लंबाई का धारावाही चालक है, इस पर हम करंट फ्लो करा रहे हैं। अब इस पर जब करंट फ्लो कराएंगे तो इससे हम कुछ दूरी पर, ये मान लो ये कुछ दूरी पर ये कोई बिंदु है और इस बिंदु पर हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना चाहते हैं इस बिंदु पर, और इस चालक तार पर हमने धारा प्रवाहित किया हुआ है आई। एक एक स्टेप ध्यान से समझना। अनंत लंबाई का हमारे पास धारावाही चालक है और उस अनंत लंबाई के धारावाही चालक में हम आई धारा प्रवाहित किए हैं और इससे, इस चालक से मान लो डी दूरी पर कोई बिंदु है, ये उस बिंदु का नाम दे देंगे हम बाद में पी। इस बिंदु पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता चाहिए। अब आपको मालूम है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता केवल पहले हम अल्पांश के कारण निकाल पाते हैं, क्योंकि बायो-सेवर्ट ने अपना रूल अल्पांश के लिए, छोटे पार्ट के लिए दिया। तो यहाँ पर हम एक अल्पांश सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। सपोज हमने इस पर एक अल्पांश, अल्पांश मतलब छोटा पार्ट, ये हम एक छोटा पार्ट जिसका हमने नाम दे दिया ए बी, ये सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर ए बी एक अल्पांश है और इसकी लंबाई को हमने क्या ले लिया, डी एल। तो ए बी एक लंबा अल्पांश है और इसकी लंबाई डी एल है। अब हम इस अल्पांश को इस बिंदु से मिला देते हैं। जब इस अल्पांश को हम इस बिंदु से मिलाएंगे तो हमको ये, हमने ये अल्पांश को इस बिंदु से मिला दिया। अब इससे जो अपन मिलाते हैं उसके साथ जो कोण बनता है उस कोण को हम थीटा कहते हैं। बायो-सेवर्ट के नियम में आपको पता है कि ये कोण क्या हो जाएगा, फिर थीटा हो जाएगा इस प्रकार से। और इसके कारण यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है अल्पांश के कारण, उस चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को मान लो हमने डीबी मान लिया। डीबी क्या है, उस अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है। इस अल्पांश से इसके बीच की दूरी को मान लो हमने स्मॉल are मान लिया। तो यह है ए बी, मान लो इस पॉइंट का नाम हमने पी दिया और इस पॉइंट का नाम हमने मूल बिंदु ओ दिया। ये इस तरह से ये हो गया। अब हम क्या करते हैं, ए बी से एक लंब डालते हैं इस रेखा पर, इस रेखा पर एक लंब डालते हैं। इस लंब को मैं डॉटेड लाइन से शो कर रहा हूं। ये है हमारा लंब, ये व्हाइट कलर से आप देख रहे हो, और इस लंब का नाम है ए सी। ये हमने एक लंब डाला। जब हम यहाँ पर लंब डालेंगे तो ये नब्बे अंश होगा और ये अंदर का जो कोण है, ये जो आप कोण देख रहे हो, इस कोण को मैं यहाँ पर एरो लगा के लिख रहा हूँ, चूंकि पूरा एक सौ अस्सी अंश बनता है, एक सरल रेखा पर पूरा पाई मतलब एक सौ अस्सी अंश का कोण बनता है, और ऊपर का कोण थीटा है, तो ये अंदर का जो व्हाइट कलर से आप देख रहे हो ये कोण कितना हो जाएगा, पाई माइनस थीटा, क्योंकि पाई में से थीटा को हम घटा देंगे। अभी इस चित्र में आगे और भी करेक्शन होगा, लेकिन सबसे पहले हम यही तक करते हैं। अब मैं आपको इसको डेरिवेशन से पहले इसका मैं आपको वर्किंग स्टेप समझाता हूं, क्योंकि कभी भी बड़ा डेरिवेशन मैं वर्किंग स्टेप के हिसाब से ही पढ़ाता हूं। तो यहाँ पर मैं एक बॉक्स बना रहा हूं और ये बॉक्स में मैं लिख रहा हूं वर्किंग स्टेप्स। ये आपको परीक्षा में नहीं लिखना है, ये आपके लिए की पॉइंट है। ये आपके लिए की पॉइंट है, मतलब फार्मूला डेरिवेशन को याद रखने का पॉइंट्स है। की पॉइंट मतलब आप समझ में आए ना, क्योंकि कभी भी फार्मूला, कभी भी फार्मूला यदि 10-15 स्टेप से ज़्यादा होता है तो मैंने उसके लिए कुछ टेक्निक बना के रखा है कि किसी स्टूडेंट को पूरा डेरिवेशन याद रखने के बजाय उसके की पॉइंट को याद रखेगा। और यदि वर्किंग स्टेप, जैसे आपको लंबे जर्नी पर जाना है, आप गूगल मैप देखते हो ना, पहले ज़माने में जब गूगल, गूगल मैप नहीं था तो हमारे पास एक प्रॉपर जानकारी रहती थी कि यहाँ से यहाँ जाऊँगा, फिर यहाँ जाऊँगा, फिर यहाँ जाऊँगा, फिर यहाँ जाऊँगा, तब यात्रा आसान हो जाती है। और यदि आप हर जगह रुक के पूछो, हर 10 किलोमीटर में रुक के पूछो कि भाई ये रास्ता कौन सा जाएगा, अब किधर जाऊँ, अब किधर जाऊँ, तब तो बड़ी परेशानी हो जाती है। और अब तो गूगल मैप का टाइम है, तो हम गूगल मैप स्टार्ट कर देते हैं व्हीकल पर और बस गूगल मैप को फॉलो करते हुए कहीं भी चले जाते हैं। तो ये गूगल मैप है समझ लो, ये जो मैं वर्किंग स्टेप बता रहा हूँ आप इसको गूगल मैप समझ लो। ये आपको बताएगा कि अब यहाँ चल, अब यहाँ चल, अब यहाँ चल, और आपको, आपको अपने डेस्टिनेशन तक वो पहुँचा देगा। आपको जहाँ पहुँचना है वहाँ वो पहुँचा देगा। इसलिए वर्किंग स्टेप को प्रिपेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको ध्यान से वर्किंग स्टेप को समझना है। वैसे मैं सभी बड़े डेरिवेशन में वर्किंग स्टेप बताता ही हूँ। चलिए, तो वर्किंग स्टेप में क्या-क्या करना है देखो। सबसे पहले हमको ये चित्र जो आप देख रहे हो, इसमें आप तीन समकोण त्रिभुज देख रहे हो। एक समकोण त्रिभुज है ए बी सी, क्योंकि हमने वहां पर ए सी क्या है, लंब डाला है, तो एक, एक समकोण त्रिभुज है ए बी सी। दूसरा समकोण त्रिभुज आप देख रहे हो ए सी पी, और तीसरा समकोण त्रिभुज है ए पी ओ। ये तीन समकोण त्रिभुज आपको दिखाई दे रहा है और पूरा काम, पूरा काम सिर्फ इन सम, तीनों समकोण त्रिभुज पर बेस्ड है। तो चलिए हमको करना क्या है। पहला हमारा जो वर्किंग स्टेप है वो है समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी सी। इस समकोण त्रिभुज ए बी सी में हमको क्या निकालना है, यहां हमको निकालना है साइन पाई माइनस थीटा। अब कैसे निकलेगा उसको हम वहीं पर देखेंगे निकालते समय। तो निकालना क्या है, साइन पाई माइनस थीटा, वो क्या निकलेगा वहां हम देख लेंगे। ये तो केवल उसकी जानकारी है कि हमको ये निकालना है। ओके, इसके बाद दूसरा काम हम क्या करेंगे, एक और समकोण त्रिभुज है अपने पास, वो है समकोण त्रिभुज, उस त्रिभुज का नाम क्या है, ए सी पी। तो समकोण त्रिभुज ए सी पी, इस समकोण त्रिभुज ए सी पी में यहां पर ध्यान देना, ये नीचे वाले कोण को हमने अल्फा ले लिया ये, और ऊपर में जो छोटा सा कोण बना है उसको हमने डी अल्फा ले लिया, मतलब अल्फा का छोटा पार्ट, अल्फा का छोटा पार्ट। तो यहां पर हम निकालेंगे यहां पर साइन डी अल्फा, यहां पर हम निकालेंगे साइन डी अल्फा ये। तो क्या क्या निकालने बोला मैं, पहले है साइन पाई माइनस थीटा निकालेंगे और उसके बाद साइन डी अल्फा निकालेंगे। इसके बाद आप तीसरे नंबर में क्या करोगे, जब एक और दो की तुलना करोगे तो वहां पर दोनों से एसी का मान निकला रहेगा, तो दोनों में एसी का मान निकलेगा तो एसी बराबर एसी कर देंगे, मतलब यहां से भी एसी का वैल्यू निकलेगा और इससे भी एसी का वैल्यू निकलेगा, यहां से भी एसी का मान, यहां से भी एसी का मान, और दोनों एसी को आपस में बराबर कर देंगे तो वो हमको एक नया वैल्यू मिल जाएगा, उसको वहीं पर देखेंगे। चौथा नंबर का हमारा काम क्या है, अब हमारे पास एक और समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज ये कौन सा है देखो ए पी ओ, ये है समकोण त्रिभुज ए पी ओ, और इस समकोण त्रिभुज में हम निकालेंगे कास अल्फा, कास अल्फा निकालेंगे और कास अल्फा की सहायता से हम यहाँ पर वन अपॉइंट डी का वैल्यू निकालेंगे। वहां पर मैं आपको बता दूंगा। पहले तो आप सिर्फ ये जानो कि किस समकोण त्रिभुज में क्या निकालना है। इसमें यदि आपको कंफ्यूजन हुआ तो आप भटक जाओगे, तो आप रास्ते में भटक जाओगे कि इसके बाद मैं क्या करूं, इसलिए आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और पांचवा नंबर का काम क्या है, ये सब को आपको बायो-सेवर्ट के नियम में लगाना है, बायो-सेवर्ट का नियम का यूज करना है। अब इन चीजों को हमको बायो-सेवर्ट के नियम में लगाना है, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं बायो-सेवर्ट नियम का अनुप्रयोग। तो ये पांच की पॉइंट है और ये पांच की पॉइंट आपके 25 लाइन को हल कर देगा। सिर्फ ये पांच लाइन आपके पूरे 25 लाइन को हल कर देगा, तो बहुत ध्यान से समझो, ठीक है। एक बार मैं पुनः रिपीट करता हूं। ये आप देख रहे हो एक अनंत लंबाई का रेखी चालक जिसमें आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं। इसके किसी बिंदु ओ से डी दूरी पर एक बिंदु पी है, जहां पर अल्पांश डीएल के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता डीबी है। अल्पांश से इसके बीच की दूरी आर है, ये कोण थीटा है, ये नीचे वाला कोण अल्फा, ऊपर वाला कोण डी अल्फा है। ये इसके वर्किंग स्टेप है। अब हर काम मैं इसी को देख देख के करूंगा। मैं स्वयं भी टॉपिक को इसी तरह से तैयार करता हूं, ऐसा नहीं कि मैंने physics को पूरा रट लिया है। इस तरह से की पॉइंट बना के अपने दिमाग पर मैं physics को रखता हूं। एग्जैक्टली मैं आपको भी वही बात बता रहा हूं कि आपको physics को कैसे अपने दिमाग पर टेक्निक से तैयार करना है, रटना नहीं है उसको। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। चलिए तो हम आगे बात करें और एक एक करके बारी बारी से एक एक वर्किंग स्टेप पर बात करते हैं। चित्र को बार बार पीछे आके हमको देखना तो पड़ेगा ही, बड़ा डेरिवेशन है। तो सबसे पहले हम देखते हैं समकोण त्रिभुज अब हम करते हैं इसका कैलकुलेशन। कैलकुलेशन तो कैलकुलेशन में सबसे पहले मैंने क्या लिखा है, समकोण त्रिभुज, वही वही काम करेंगे। समकोण त्रिभुज ए बी सी में, इस समकोण त्रिभुज में हमको क्या करना है, हमको निकालना है साइन पाई माइनस थीटा। तो चलो भाई चित्र में आ जाओ कि साइन पाई माइनस थीटा हमको क्या बताएगा। ये है साइन पाई माइनस थीटा, तो साइन पाई माइनस थीटा होगा लंब बटे कर्ण, तो लंब यहाँ पर ए सी है और कर्ण है ए बी, तो ए सी बटे ए बी, ठीक है। ये वैल्यू हो जाएगा ए सी बटे A B, A C upon A B हो गया। दैट इंप्लाइज, आगे हम इसको सॉल्व करें तो साइन पाई माइनस थीटा मतलब sine 180 minus theta, sine 180 minus theta क्या होता है, साइन थीटा होता है, तो ये हो जाएगा साइन थीटा, ये हो गया sine theta equal A C, ये हो गया ए सी और बटे ए बी का मान क्या है चित्र में आप देखो, यहाँ से ए से बी के अल्पांश को हमने क्या लिया है डी एल, तो उसका वैल्यू कितना हो जाएगा डी एल। और आपको याद होगा मैंने क्या बोला था कि यहाँ से ए सी का मान निकालना है, तो देयरफॉर ए सी बराबर इसको इधर ट्रांसफर कर दो तो हो जाएगा D L into sine theta. ये हो गया रिलेशन नंबर फर्स्ट। ये हमारा पहला वर्किंग स्टेप कंप्लीट हुआ। देखो कितना आसान काम है, यदि आदमी को रास्ते का पता हो तो सफ़र आसान हो जाता है, परेशान वो है जिसको रास्ता ही नहीं पता है, चाहे वो physics का वर्किंग स्टेप हो चाहे लाइफ का वर्किंग स्टेप हो, रास्ता और लक्ष्य पता है तो आसान है, और दोनों पता नहीं है तब तो बहुत कठिन है। तो हमको लक्ष्य भी पता है, रास्ता भी पता है कैसे जाना है। अब दूसरे नंबर में मैं आपको रास्ता क्या बताया, दूसरे नंबर में रास्ता बताया कि समकोण त्रिभुज ए सी पी में साइन डी अल्फा अपने को निकालना है। तो चलो ये अपने पास समकोण त्रिभुज है ए सी पी, समकोण त्रिभुज ए सी पी में अब यही यही काम करते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर मैं अब यही लिख देता हूं नीचे में ही, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए सी पी में, इस समकोण त्रिभुज में हम निकाल लेते हैं साइन डी अल्फा और साइन थीटा बराबर होगा लंब बटे कर्ण। तो देखो यहाँ पर इस डी अल्फा के लिए हम निकालें तो लंब ए सी होगा और कर्ण क्या होगा ए पी, या पी सी भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर डी अल्फा बहुत छोटा कोण है तो बहुत छोटा छोटा कोण होने से लंब और आधार क्या हो जाएगा, लगभग बराबर हो जाएगा। तो हम क्या लिख सकते हैं ए सी बटे ए पी, ए सी बटे ए पी, इसको हम लिख लेंगे ए सी बटे ए पी। देयरफॉर यहां से भी हम ए सी का मान निकालें तो ए सी बराबर ए पी को इधर ट्रांसफर करेंगे तो एक बार मैं लिख देता हूं, एक बार खैर इसको मैं और लिख दूं यहाँ पर, उसके बाद निकालेंगे, है ना, यहाँ पर लिख दूं। अब देखो साइन डी अल्फा, तो आपको मालूम है कि साइन के साथ का कोण जब बहुत छोटा होता है, साइन के साथ में जो कोण होता है वह जब बहुत छोटा होता है तो हम साइन थीटा को थीटा लिख देते हैं। तो डी अल्फा बहुत छोटा कोण है तो साइन डी अल्फा, तो इसको हम क्या लिख देंगे, डी अल्फा, और डी अल्फा इक्वल टू हो जाएगा ए सी अपान ए पी, और ए पी का मान क्या है यहाँ पर, आर के बराबर है, स्मॉल आर के बराबर है, क्योंकि हमने अल्पांश से उसके बीच की दूरी को आर लिया हुआ है, ठीक है। इस प्रकार से आर के बराबर। अब ए सी का मान निकालें तो देयरफॉर, देयरफॉर ए सी बराबर, ए सी बराबर आर को इधर ट्रांसफर कर दें तो हो जाएगा आर इंटू डी अल्फा। इस तरह से ए सी बराबर आर इंटू डी अल्फा हो जाएगा। क्लियर यहां तक? ये हो गया रिलेशन नंबर सेकंड, ये हो गया हमारा रिलेशन नंबर सेकंड। अब इस रिलेशन फर्स्ट और सेकंड से तीसरा वर्किंग स्टेप क्या बताया हूं मैं, कि दोनों एसी को आपस में बराबर कर देना है। देखो तीसरा स्टेप में मैंने लिखा है कि दोनों एसी को आपस में बराबर कर दो। तो जब दोनों एसी को आप आपस में बराबर कर दोगे तो वहां पर आपको एक नया संबंध मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एक तथा दो से, इसलिए एक तथा दो से यदि एक तथा दो दोनों का तुलना करें तो दोनों एसी के बराबर है, ठीक है। यहाँ पर मैं हाईलाइट कर देता हूं, देखो यह भी ए सी बराबर डी एल साइन थीटा है और यह है ए सी बराबर आर डी अल्फा। तो एक तथा दो से जब हम लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं, D L sine theta equal D L sine theta equal to R into D alpha. इसको दे दो रिलेशन नंबर थर्ड। इसका क्या यूज करेंगे ये हम बाद में देखेंगे। ये हो गया दोनों एसी को बराबर करने पर तीसरा वर्किंग स्टेप। तो क्लियर यहां तक? पहले हम समकोण त्रिभुज एबीसी में वर्क किए, फिर हम समकोण त्रिभुज एसीपी में वर्क किए, फिर हमने दोनों एसी को बराबर कर दिया। अब तीसरा समकोण त्रिभुज हमारे पास बचा है, वो है त्रिभुज एपीओ। देखो यहाँ पर त्रिभुज एपीओ और इसमें हमने निकालने की बात की है कास अल्फा, इसमें कास निकालना है। तो समकोण त्रिभुज एपीओ में नेक्स्ट वर्क है हमारा समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज एपीओ में इसमें हम निकालते हैं कास अल्फा। तो कास अल्फा इक्वल टू क्या होगा, देखो यहाँ पर कास अल्फा इक्वल आधार बटे कर्ण होगा। तो आधार क्या है यहाँ पर, ये ओपी आधार है और कर्ण क्या है इसका, एपी। मतलब हम सीधा सीधा इसका वैल्यू को हम डी अपान आर लिख लेते हैं। डायरेक्ट उसका वैल्यू को मैं डी अपान आर लिख लिया तो ये हो जाएगा D upon R. That implies यहां से क्या करो, डी अपान आर निकालने के बाद यहां से हम वन अपान डी का वैल्यू निकाल लेते हैं। वन अपान डी का वैल्यू को क्या जरूरत पड़ेगा अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो डी को इधर मैं ट्रांसफर कर दूं या वन अपान आर का वैल्यू निकाल लो, चलो वन अपान आर का वैल्यू निकालो। तो डी को इधर ट्रांसफर करूंगा तो कास अल्फा अपान डी निकलेगा। ये हो गया रिलेशन नंबर फोर।
ये हमने इतना रिलेशन निकाल लिया। क्लियर यहाँ तक? अब यहाँ पर ध्यान देना, ये जो रिलेशन नंबर थर्ड निकला है, रिलेशन नंबर थर्ड में हमने डी एल साइन थीटा निकाला है और रिलेशन नंबर फोर में हमने वन अपन आर निकाला हुआ है। क्या करेंगे हम आगे? आगे हमारा पांचवा वर्किंग स्टेप कहता है कि भाई जब अब ये तीनों चारों काम आप कर लो तो बायो-सेवर्ट के नियम को मैं इसमें अप्लाई कर दो, क्योंकि हम फाइनली बायो-सेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग पढ़ने वाले हैं, तो इसलिए बायो-सेवर्ट के नियम से अब हम लगा देते हैं बायो-सेवर्ट का नियम। यहाँ पर मैं दूसरे कलर से हाईलाइट करके लिखता हूँ, इसलिए बायो-सेवर्ट के नियम से। इसको आप शुरू में भी लिख सकते हो और जरूरत है वहां पर भी लिख सकते हो। मैं यहीं पर लिख देता हूँ बायो-सेवर्ट के नियम से। या एक काम आप और कर सकते थे, इसको पहले से लिख के रखो और उसके बाद एक से करके लिख सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर कैलकुलेशन स्टार्ट किया तो बायो-सेवर्ट के नियम को वहीं पर लिख दो और बाद में उसमें उसमें मान को भरो। दोनों तरीका सही है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कैलकुलेशन के बहुत तरीके हो सकते हैं, तो इसको आप शुरू में भी लिख सकते हो, यहाँ भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो बायो-सेवर्ट का नियम क्या होता है, ये D B equal mu naught upon four pi I D L I D L sine theta upon R square, ये बायो-सेवर्ट का नियम है। अब देखो हमने कैसी तैयारी की हुई है। हमने तैयारी ये की है कि ये जो डी एल साइन थीटा आप देख रहे हो, आप डी एल साइन थीटा जो आप देख रहे हो, ये डी एल साइन थीटा इस सूत्र में है। देखो ये डी एल साइन थीटा इस सूत्र में है, इसीलिए हमने डी एल साइन थीटा का मान निकाल के रखा है। अब आप समझ में आ गया होगा कि वर्किंग स्टेप का क्या रोल है। तो वर्किंग स्टेप का रोल ये है कि उसकी सहायता से बायो-सेवर्ट के नियम में जो जो चीज़ का जरूरत पड़ता है वो हम निकाल के रखते हैं। तो आप समझ गए होंगे समीकरण तीन से, तो समीकरण तीन से हम डी एल साइन थीटा के मान को अब यहाँ पर रख देते हैं और आगे उसको कंटिन्यू सॉल्व करते हैं। तो ये जो ब्लू कलर से मैंने घेरा हुआ है वहां पर हम यहाँ से मान भरते हैं। तो इसलिए तीन से मान को भरते जाते हैं और साइड में लिखते जाएंगे हमने कहाँ से लिखा। तो लिखने का तरीका यही है, ये बेस्ट तरीका है लिखने का, तो कम स्टेप में बनता है। देयरफॉर आप लिखोगे D B equal to mu naught upon four pi I और डी एल साइन थीटा का value, D L sine theta का वैल्यू मैं यहाँ पर पुट कर रहा हूँ ब्रैकेट में लिख के, डी एल साइन थीटा का वैल्यू है आर डी अल्फा और अपन आर स्क्वायर हो जाएगा, तो हो जाएगा आर इंटू डी अल्फा और अपान आर स्क्वायर. चाहो तो आप यहाँ से लिख सकते हो कहाँ से आपने इसके वैल्यू को रखा है, तो रेफरेंस दे सकते हो तीन से, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन लिख देना चाहिए, बात क्लियर हो जाती है। हमने कहाँ से लिखा है, तीन से, मतलब समीकरण तीन का हमने यूज किया है। ओके, दैट इंप्लाइज, अब आगे इसको हम सॉल्व कर लें, that implies D B equal to हो जाएगा mu naught upon four pi, एक आर इसके साथ में कटेगा तो यहाँ पर हो जाएगा I into D alpha upon R, ये होगा। अब देखो हम वन अपान आर का वैल्यू निकाल के रखे हैं, अब हम वन अपान आर का वैल्यू निकाल के रखे हैं कहाँ से, ये देखो ये वन अपान आर का वैल्यू है और इसका वैल्यू है कॉस अल्फा अपान डी, और हमारे पास यहाँ पर वन अपान आर है। देखो सब इस तरह से उसको व्यवस्थित किया गया है। यहाँ पर देखो वन अपान आर है, ये वन अपान आर का वैल्यू है और वन अपान आर का वैल्यू अपने पास क्या है, कॉस अल्फा अपान डी, तो उसका value cos alpha upon D रख देंगे। तो अगला स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, इस तरह से स्टेप ब्रेक नहीं करना पड़ेगा, डी बी इक्वल टू हो जाएगा mu naught upon four pi और ये हो जाएगा आई इंटू, अब इसका वैल्यू रख दिया कॉस अल्फा अपान डी, ये किसका वैल्यू वन अपान आर का और इंटू डी अल्फा, मतलब आई का आई लिख लिया और वन अपान आर का value cos alpha upon D. एक बार ब्लू कलर से इसको मैं घेर देता हूँ, ये cos alpha upon D one upon R का वैल्यू है ये, और चाहो तो आप साइड में बता सकते हो कि आपने इसको कहाँ से लिखा है। तो इसको हमने क्या कौन से समीकरण से लिखा है, चार से, इसको हमने चार से लिखा है। ये बता दो तो अच्छा है, एग्जामिनर इससे इम्प्रेस भी होता है और साथ ही आपको भी कभी प्रॉब्लम नहीं होगा कभी रिवीजन करते समय कि भाई मैं इसको कहाँ से लिखा हूँ। नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि खुद भी अपन भूल जाते हैं कि इसको मैं भाई कहाँ से लिखा था। तो रेफरेंस दे दो, वो दोनों के लिए अच्छा है, आपके लिए भी अच्छा है, एग्जामिनर के लिए भी अच्छा है। चलिए आगे हम इसको सिंप्लीफाई करें, तो सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, दैट इंप्लाइज डी बी इक्वल ये हो जाएगा mu naught upon four pi, mu naught upon four pi, और यहाँ पर I cos alpha D alpha upon D. अब इसको तो और सिंप्लीफाई करने का जरूरत नहीं है, ये और आगे सिंप्लीफाई नहीं होगा, तो इसको यहीं पर छोड़ो और इसमें इसका नाम दे दो, इस समीकरण का भी नाम दे दो। चार तक हमने लिख लिया है ना, ये हो गया समीकरण नंबर पाँच, ये हो गया समीकरण नंबर पाँच। तो ये जो निकला है डी बी, ये क्या है, ये हमारा वर्किंग स्टेप तो पूरा हो गया। बोलोगे कि सर अब तो काम पूरा हो गया क्योंकि हमने बायो सेवर्ट का नियम तो लगा दिया, लेकिन ये जो वर्किंग स्टेप से हम जहां तक पहुंचे हैं ये क्या है, उस अल्पांश के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, अल्पांश के कारण। और हमको किसका चाहिए, पूरे अनंत लंबाई के चालक तार के लिए चाहिए। तो अब हम थोड़ा सा अपने चित्र में थोड़ा सा सुधार करते हैं और देखो क्या है, अभी हमने केवल डीएल लंबाई के लिए बात किया है, ध्यान से सुनना, आगे का टॉपिक बहुत ध्यान से सुनना।
अभी हमने केवल डी एल अल्पांश के लिए बात की है, अब हमको उसको बड़ा करना है। तो तार को बड़ा करने के लिए हम क्या करते हैं, दो पॉइंट और इसमें सेलेक्ट करते हैं। और ये दो पॉइंट कौन-कौन से होंगे ध्यान देना। एक पॉइंट हम यहाँ से ये सेलेक्ट, सॉरी डॉटेड लाइन चाहिए मुझे, ये, ये यहाँ पर एक पॉइंट ले लिया और एक पॉइंट इसके ठीक नीचे यहाँ पर ले लिया। तो दो पॉइंट हमने इसमें सेलेक्ट कर लिया। एक पॉइंट का नाम दे दिया एक्स, मान लो यह बिंदु एक्स है, और एक पॉइंट का नाम ले लिया मैंने सपोज वाई। तो एक्स और वाई या ऊपर वाले को एक्स कह दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है नाम का क्या है। ये एक्स और वाई दो बिंदु हमने ले लिया, मतलब अब हम अपने तार को बड़ा कर रहे हैं। पहले डी एल लंबाई का था, अब उसको हम एक्स वाई लंबाई का कर रहे हैं। तो जब हम यहाँ पर लेंगे तो इस नीचे वाले कोण को सपोज हम इसको अल्फा वन सपोज कर लेते हैं, और ये जो ऊपर में जो कोण बना है उस कोण को हम सपोज कर लेते हैं अल्फा टू, इस कोण को अल्फा टू सपोज कर लेते हैं। तो अब इससे होगा क्या, अब हम तार एक्स वाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर सकते हैं। तो उसके लिए हमको समाकलन करना पड़ेगा। किस तरह से देखो, अब यदि यहां पर हम मान लेंगे, यदि कोण, एक बार चित्र में आप देखो कोण क्या है, ओ पी वाई, एक्स भी लिख सकते हैं उससे कुछ नहीं। यदि कोण ओ पी वाई बराबर अल्फा वन तथा कोण O P X equal to alpha two, यदि कोण ओ पी वाई बराबर अल्फा वन तथा कोण ओ पी एक्स बराबर अल्फा टू हो तो, तो चालक, तो चालक एक्स वाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो चालक एक्स वाई के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वो क्या हो जाएगा, उसको हम लिखेंगे B X Y, B X Y. तो B X Y equal to क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ ये समाकलन अल्फा वन से अल्फा टू। अल्फा वन से अल्फा टू का मतलब क्या हुआ, अल्फा वन उसका लोअर लिमिट है और अल्फा टू उसका अपर लिमिट है। माने यहाँ पर आप चित्र में देखो, जब हम इसको अल्फा वन से, अल्फा वन से मतलब यहाँ से अल्फा टू मतलब यहाँ तक हम समाकलन करेंगे, और समाकलन का मतलब होता है जोड़ना, योग करना, तब हमको एक्स वाई तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात हो जाएगा। बड़ा डेरिवेशन है, ध्यान, ध्यान से समझो और इसका आना निश्चित है। तो हो जाएगा माइनस अल्फा वन से alpha two, minus alpha one से अल्फा टू। आज मैं एक ही application समझाऊंगा, मैं चाहता तो आज के क्लास में दो application समझा देता, लेकिन मेरे को मालूम है स्टूडेंट फिर उसमें क्या होता है, कंफ्यूज हो जाता है, बहुत बर्डन हो जाता है। ऐसा नहीं कि हमको हड़बड़ी में उसको पूरा करना है।
भले ही एक ही application आज करेंगे लेकिन उसको हम हंड्रेड परसेंट करेंगे, उसमें कोई डाउट जैसा चीज़ नहीं रहना चाहिए। तो माइनस अल्फा वन से अल्फा टू किया और डी बी का क्या करेंगे हम यहाँ पर समाकलन करेंगे। अब डी बी का मान हम यहाँ से निकाल चुके हैं, देखो इस मान को वहां पर पुटअप करेंगे तो क्या हो जाएगा, that equal integration of minus alpha one to alpha two, minus alpha one to alpha two, और डी बी के मान को यहाँ से हम भरेंगे तो मान कितना हो जाएगा इसका, mu naught upon four pi I cos alpha, I cos alpha into d alpha upon d, ये हो जाएगा बी एक्स वाई का value, minus alpha one to alpha two mu naught upon four pi I cos alpha d alpha upon d, ये हमने डी बी का वैल्यू को यहाँ पर पुटअप कर दिया। ओके, अब यहाँ पर देखो जो कांस्टेंट वैल्यू है वो कांस्टेंट वैल्यू को हम बाहर कर लेते हैं। तो कांस्टेंट वैल्यू कौन कौन सा है, ये कांस्टेंट है, आई कांस्टेंट है, डी कांस्टेंट है, अल्फा कांस्टेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि अल्फा के सापेक्ष समाकलन हो रहा है, जिसके सापेक्ष समाकलन होते रहता है वो कांस्टेंट नहीं होता है, क्योंकि उसका तो समाकलन होना है। तो बाकी को हम बाहर कर दें तो क्या मिलेगा अपने को, देखो आगे हम इसको लिख सकते हैं B X Y equal, therefore B X Y equal to common क्या क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi I common है और डी कॉमन है, और इंटीग्रेशन हो जाएगा minus alpha one to alpha two, और ये होगा cos alpha into d alpha. अब भाई हमको कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन करना है, कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन करना है। चलिए कौन कौन बताएगा कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन कितना होता है भाई? चलो मैं चैट पर पढ़ रहा हूं, आप बताइए कि कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन कितना होता है। ये इंटीग्रेशन का साइन मैंने हटा दिया, यहाँ पर लिख दिया माइनस अल्फा वन से अल्फा टू। कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन क्या होता है? तो कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन अल्फा। कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन साइन अल्फा होता है। कॉस अल्फा का डिफरेंशिएशन माइनस साइन होता है, ये क्या होता है, साइन अल्फा होता है। ओके वेरी गुड, हाँ प्लस में होता है ना, ठीक। अब हम इसमें लिमिट पुट करेंगे, तो लिमिट पुट करेंगे तो क्या होगा, that equal mu naught upon four pi I upon d. अब क्या लिखेंगे, upper limit minus lower limit. तो अपर लिमिट हो जाएगा साइन अल्फा टू और माइनस लोअर लिमिट हो जाएगा साइन और विथ साइन, तो माइनस साइन अल्फा वन। ये हमने लिमिट को पुटअप कर दिया। दैट इक्वल टू ये हो जाएगा mu naught upon four pi I upon d. अब देखो साइन माइनस थीटा क्या होता है, minus sine theta, sine minus theta minus sine theta होता है, तो माइनस इंटू माइनस प्लस होगा, उसको मैं पहले लिख लेता हूं, तो हो जाएगा sine alpha one plus sine alpha two, sine alpha one plus sine alpha two, ये हो जाएगा B X Y. B X Y का मतलब क्या हुआ, अब हमने एक्स वाई चालक तार के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल लिया।
जो एक्स वाई चालक तार है उसके लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल लिया। ये एक्स वाई चालक तार के लिए फाइनल इक्वेशन है। ये जो समीकरण निकला है यह एक्स वाई चालक तार के लिए फाइनल इक्वेशन है, लेकिन हमको चाहिए अनंत लंबाई के चालक तार के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो इसलिए अब हम निकालते हैं अनंत लंबाई का। इसलिए अनंत लंबाई के, इसलिए अनंत लंबाई के चालक के लिए, अनंत लंबाई के चालक के लिए, तो जब चालक की लंबाई अनंत हो जाए तो क्या होगा, चित्र में देखो। अब यदि हम चालक तार की लंबाई को अनंत कर दें, मतलब इस लंबाई को पूरा अनंत तक ले जाएं और नीचे इसको यदि अनंत तक ले जाएं तो क्या होगा, जब अनंत तक तार फैलते जाएगा, ध्यान से सुनना, जब तार अनंत तक ऊपर फैलते जाएगा तो क्या हो जाएगा, वह कोण जो अल्फा टू है वो नब्बे अंश हो जाएगा और ये भी अनंत तक होगा तो अल्फा वन बढ़ते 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 मैक्सिमम कितना बढ़ सकता है, नाइन्टी। जब तार अनंत हो जाए तो अल्फा वन अल्फा टू ऐसे बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम नाइन्टी हो सकता है, और दोनों इमेजिनरी कंडीशन है, प्रैक्टिकली तो पॉसिबल ही नहीं है, तो इमेजिनरी कंडीशन पर ही हम उसको निकालते हैं। तो उस कंडीशन में दोनों का वैल्यू क्या हो जाएगा, नाइन्टी नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। तो उसके लिए अल्फा वन बराबर अल्फा टू हो जाएगा और दोनों कितने हो जाएगा, नब्बे अंश हो जाएगा। ओके, तो alpha one equal to alpha two equal to ninety degree, और उस कंडीशन में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को हम क्या कहेंगे, बी बराबर mu naught upon four pi और ये आई अपान डी और under bracket alpha one alpha two दोनों नाइन्टी डिग्री होगा, तब हम इसको लिख सकते हैं sine ninety plus sine ninety, sine ninety plus sine ninety दोनों वन होता है, तो दैट इम्प्लाइज ये बी बराबर हो जाएगा mu naught upon four pi I upon D और इसका मान भी वन और इसका मान भी वन, तो वन प्लस वन टू हो जाएगा। देयरफॉर हमारा जो फाइनल इक्वेशन होगा ये मैं हाईलाइट करके लिख देता हूँ, बी बराबर हो जाएगा mu naught upon four pi one plus one two, तो हो जाएगा टू आई अपान डी, और ये होता है अनंत लंबाई के चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। ये बायो सावर्ट नियम का पहला application है। तो मैं समझता हूँ आपको हर स्टेप क्लियर होगा और आपको याद भी हो गया होगा। यदि आपने बहुत ध्यान से समझा होगा तो आपको ये याद हो गया होगा। एक बार आप स्टेप को ध्यान से देखो, मैं दो दो मिनट आपको हर स्टेप को समझने के लिए समय देता हूँ ये, और स्क्रीनशॉट लेने के लिए समय देता हूँ। तो सबसे पहले आप इस स्टेप को समझो या इसका स्क्रीनशॉट लो, और कोई प्रॉब्लम है तो अब भी पूछो, मैं आपके कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूँ, ध्यान से देखो।
Next sine minus theta minus sine theta होता है ना भाई, sine minus theta equal to minus sine theta होता है, ये यूज किया है हमने यहाँ पर, तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। पहले हमने एक्स वाई तार के लिए निकाला, बी एक्स वाई का मतलब है कि तार सबसे पहले देखो तीन स्टेप में कैलकुलेशन किया। पहला क्या था, अल्पांश डीएल, फिर तार को एक्स वाई किया, फिर तार को अनंत किया, पहले छोटा फिर एक्स वाई फिर अनंत, ऐसा किया। तो ये इसका फाइनल इक्वेशन है। इस प्रकार से ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद इसका दूसरा application है वृत्ति कुंडली के कारण धारावाही वृत्ताकार लूप के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना करना। सेकंड application कि एक application इसमें एग्जाम में आता है, तो पहला हम पढ़ चुके, ये दूसरा पढ़ेंगे, दोनों में से कोई आपके बोर्ड एग्जाम में निश्चित रूप से आता है। तो अब इस टॉपिक का हम मतलब समझ ले पहले कि क्या टॉपिक है। धारावाही वृत्ताकार लूप के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र, मतलब अक्ष के किसी बिंदु पर। अभी जब मैं आपको फिगर ड्रा करूंगा तो आपको वो क्लियर हो जाएगा कि हम कहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की बात कर रहे हैं, किस पोजीशन पर कर रहे हैं। तो हमारे पास एक वृत्ताकार लूप है, ठीक है। वृत्ताकार लूप मतलब एक वृत्ति सर्कल है, लूप मतलब उस पर धारा प्रवाहित करते हैं तो लूप कहलाता है। चलिए, तो अब उसके अक्ष के किसी बिंदु पर हमको बनाना है, तो फिगर सबसे पहले आप प्रॉपर फिगर को समझो, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। तो ये धारा वृत्ताकार लूप है और चूंकि हमको उसके अक्ष को दिखाना है तो हम वृत्ताकार को थोड़ा सा ऐसा तिरछा बना रहे हैं। कई बार स्टूडेंट स्टूडेंट मेरे से पूछते हैं कि सर आप तो हेडिंग में लिखे हो वृत्ताकार और आप तो उसको इस तरह से चपटा बना रहे हो। तो उसका कारण यह है कि हम यहाँ पर आपको थ्री डायमेंशन शेप में उसको एक्सप्लेन करना चाहते हैं, क्योंकि हमको उसको आपको अक्ष भी बताना है, इसलिए ऐसा किया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखना ये वृत्ताकार ही है, लेकिन हमको इसका अक्ष शो करना है। तो सबसे पहले चलिए हम इसका ये त्रिज्या और इसके बाद हम इसमें इसका अक्ष शो कर देते हैं। ये इसका एक्सियल लाइन है, ये अक्ष है और इस अक्ष के किसी बिंदु पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है, अक्ष के किसी बिंदु पर। क्वेश्चन में बोला है लूप के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र, तो ये हमने ये अक्ष बना लिया। अब यहाँ से हम बारी बारी से इसके कंडीशंस को यहाँ पर पहले मेंशन कर दें, फिर आपको सब समझाएंगे। ये एक पॉइंट ये है। अब यहाँ पर हो क्या रहा है, बारी बारी से मैं समझाते जाता हूँ, आप ध्यान से समझना। ये इसका केंद्र है ओ, इस लूप पर धारा प्रवाहित कर रहे हैं हम आई, आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं। इसके अक्ष से मान लो यहाँ पर एक्स दूरी पर एक बिंदु है ये P, और यहीं पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का गणना करना है। कहाँ पर करना है? बिंदु बी पी पर करना है। तो ये बिंदु P पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का गणना करना है। ओके, अब इसके लिए हम क्या किए, इसके परिधि पर हमने एक dl लंबाई का एक अल्पांश ले लिया ए सी, ये ए सी एक अल्पांश है, ये ले लिया। और इस अल्पांश से जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है, मान लो वो P है, उसके बीच की दूरी को हमने R ले लिया और ये जो कोण बना इसके साथ में, इस कोण को हमने फाई ले लिया। इस प्रकार से हमने इसको कंसीडर कर लिया, मान लिया। कौन कौन सा दूरी है क्या समझ गए। और इसकी त्रिज्या को हमने स्मॉल ए मान लिया। स्मॉल ए क्या है, इस वृत्तीय कुंडली की त्रिज्या है। ओके, अब जब हम इस बिंदु P पर इसका चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का घटक देखेंगे तो होगा क्या, देखो यहाँ पर इसका जो घटक हमको प्राप्त होगा वो इस दिशा में लंबवत होगा। किस पर, इस बिंदु पर लंबवत होगा। अब इसके दो हम घटक यहाँ से निकाले, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक, तो क्या क्या मिलेगा, ये क्षैतिज घटक मिलेगा और ये हमको ये ऊर्ध्वाधर घटक मिलेगा। यहाँ पर कोण को बहुत ध्यान से आप समझना, क्योंकि सब कुछ यहीं पर समझना है। ये फाई है तो ये वाला जो कोण होगा वह क्या होगा, 90 माइनस फाई होगा। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा ये 90 है तो 90 माइनस फाई होगा। अब यहाँ से यहाँ तक 90 है, ये वाला लाइन से ये वाला लाइन 90 है, 90 माइनस फाई है, तो इसको भी क्या होना पड़ेगा, फाई होना पड़ेगा, तभी 90 माइनस फाई प्लस फाई 90 होगा, तो भी फाई हो गया। अब देखो ये जो है वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है जो हमने यहाँ पर डी बी लिया है, किसके कारण, अल्पांश डी ए के कारण। देखो एक चीज ध्यान में रखना, चित्र ही सब कुछ होता है। लगभग अपने सभी क्लास में मैं एक बात आपको बहुत जोर दे के बोलता हूँ, वो, वो ये है कि कभी भी आप यदि बड़ा डेरिवेशन कर रहे हैं तो वह कंप्लीटली फिगर पर बेस्ड होता है। जबकि मैंने बहुत से स्टूडेंट को देखा है कि वो इस डायग्राम पर इंटरेस्ट नहीं लेते और फार्मूला का डेरिवेशन तैयार करना चाहते हैं। ये ऐसे ही स्टूडेंट उसको रटते हैं, रट्टा मारते हैं। समझा हुआ स्टूडेंट कभी भी डेरिवेशन के स्टेप को याद नहीं करता। समझा हुआ स्टूडेंट जैसे फिगर उसके सामने दिखाई दे रहा है उस फिगर के बेस पर काम करता है और उसको लंबे समय तक याद भी रहता है, वो भूलता भी नहीं। जैसे पिछले वाले क्लास में तो मैंने आपको वर्किंग स्टेप भी बताया था, यहाँ वर्किंग स्टेप की जरूरत नहीं, वो तो कैलकुलेशन का एक फ्लो है जो आपको ऐसी समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक का सिचुएशन हमने देख लिया। तो डी बी का दो घटक हम यहाँ से लिखेंगे डी बी का, तो ये देखो पास वाला घटक है, तो पास वाला कास होता है आपको मालूम है, तो डी बी का पास वाला ये हो जाएगा डी बी कास फाई, ये होगा, और ये दूर वाला घटक है तो ये हो जाएगा डी बी साइन फाई। इस तरह से हमने यहाँ पर डी बी कास फाई और डी बी साइन फाई घटक यहाँ पर हमने निकाल लिया। क्लियर। मान लो पी से इसकी दिशा एन है, जिसको मैं पी एन दिशा कह रहा हूँ।
अब यही काम हम क्या करते हैं, इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में करते हैं, जिसको हम बोलते हैं व्यासाभिमुखी। व्यासाभिमुखी का मतलब होता है व्यास के अपोजिट पॉइंट, इंग्लिश में बोलते हैं डायमेट्रिकली अपोजिट। तो यहां पर यह जो बिंदु है इसका डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट यह है, मतलब व्यास का ठीक उल्टा बिंदु। जैसे व्यास ए बी लिखते हैं ना, तो ए बिंदु का बी बिंदु क्या होगा, यहां पर मैं छोटा सा चित्र बना दूं, ये ये मान लो व्यास है तो ए और बी, तो बी बिंदु को हम क्या कहेंगे, व्यासाभिमुखी। बड़ा कठिन हिंदी नाम है इसलिए बार बार उसको मैं जोड़ दे के बोल रहा हूं, व्यासाभिमुखी, इंग्लिश में बोलते हैं डायमेट्रिकली अपोजिट। तो हमने यहाँ पर डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट ले लिया और डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट लेने के बाद डायमेट्रिकली डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट यहाँ पर लिया और इस बिंदु के कारण भी हम यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करेंगे। तो वो कैसा होगा, एग्जैक्ट वैसी होगा। इस बिंदु को इससे मिला दिया, यहाँ पर भी हमने उसके अल्पांश को ये डीएल ले लिया, मान लो डीएल अल्पांश है, इस बिंदु का नाम है मान लो ए डैश बी डैश। यहाँ पर भी कोण फाई होगा, अब इसको मैं ब्लू कलर से बना रहा हूँ नीचे को, यहाँ पर भी फाई होगा और यहाँ पर भी जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का घटक होगा सबका सब भाई बिल्कुल वैसे ही होते जाएगा। देखो यहाँ पर भी चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता का घटक ये होगा। फिर यहाँ पर भी हम इसके दो घटक निकालेंगे, एक क्षैतिज घटक, ये क्षैतिज, ये ऊर्ध्वाधर घटक, बाकी कंडीशन सेम टू सेम होगा। ये फाई है तो यह भी क्या होगा, फाई होगा। अब चूंकि यह डी बी है, यहाँ पर भी यह डी बी है, तो इसके भी दो घटक होंगे, एक पास वाला घटक होगा जो कि डी बी कास फाई हो जाएगा, पूरा चित्र चित्र ही है, और ये हो जाएगा डी बी साइन फाई, ये हो जाएगा डी बी साइन फाई। ये पी से एन दिशा है और इसको पी से एन डैश दिशा हमने कह दिया। अब इस चित्र को आप ध्यान से समझो, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन इस फिगर पर बेस्ड है। चित्र समझ में आ गया तभी आपको आगे कैलकुलेशन समझ में आएगा। तो यहाँ पर एक बार आप मुझे बताओ, क्या सभी स्टूडेंट को ये चित्र अच्छे से समझ में आ गया? किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो चैट में लिखो, मैं पढ़ रहा हूँ और उसको दोबारा मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। अब हम इस पर कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। चलिए तो गणना स्टार्ट करें और किसने किस किस, किस स्टेप से हमको गणना को कैलकुलेट करना है ये आप ध्यान से समझना भाई। इसका गणना आसान है, सबसे इंपॉर्टेंट है इसका चित्र। तो ये हम गणना स्टार्ट करते हैं इसका, और सबसे पहले हम लिखते हैं बायो-सेवर्ट के नियम से। बायो सेवर्ट के नियम से यदि हम यहां से बायो-सेवर्ट का नियम लगाएं तो बायो-सेवर्ट के नियम से क्या होगा भाई, बायो-सेवर्ट के नियम से होगा D B equal to mu naught upon four pi I D L upon, यहां से देखो हमने इसकी त्रिज्या को, दूरी को आर लिया है, तो I D L upon R square ये होगा। और इसमें हमने साइन थीटा नहीं लिखा, कोई बता सकता है साइन थीटा क्यों नहीं लिखा?
नीतीश ने पहले ही आंसर दे दिया मेरे पूछने के, वेरी गुड, क्योंकि थीटा यहाँ पर 90 डिग्री है। यहाँ पर थीटा 90 डिग्री है तो थीटा 90 डिग्री होने के कारण हमने उसको 1 लिख लिया है। क्यों 90 डिग्री है? क्योंकि स्पर्श रेखा त्रिज्या पर हमेशा लंब होती है, इसलिए बायो-सेवर्ट के नियम में जो I D L sine theta आता है उस साइन थीटा को साइन 90 लिखेंगे और साइन 90 लिखने पर वह 1 हो जाएगा, इसलिए उसको लिखने का जरूरत नहीं है। ओके, क्लियर बात आपको? चलिए तो आगे हम इस कैलकुलेशन को आगे स्टार्ट करें। अब यहां पर देखो कि ये जो डीबी है इसके दो घटक, डीबी के दो घटक हम यहां पर निकालते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में मैं इसको लिखता हूं। डीबी के घटक, पहला डीबी के घटक, इसके पहले हम क्या करेंगे उसको पूरा एक्सप्लेन करेंगे। तो एक्सप्लेनेशन इसका क्या है थोड़ा ध्यान से समझना। यहां पर आप देखो कि डीबी कास फाई घटक और डीबी कास फाई घटक, ये दोनों डीबी कास फाई घटक की दिशा एक दूसरे के ठीक विपरीत हैं और परिमाण में वो बराबर हैं। दोनों की दिशा एक दूसरे के ठीक अपोजिट है और वो परिमाण में बराबर हैं, इसलिए वो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, निरस्त कर देंगे। जबकि ये जो डीबी साइन फाई घटक है, डीबी साइन फाई घटक, डीबी साइन फाई घटक, ये एक ही दिशा में कार्य कर रहे हैं। देखो इनकी दिशा क्या है, अक्ष की दिशा में है, अक्ष की दिशा है ओपी और ओपी दिशा के में कार्य कर रहे हैं, इसलिए क्या होंगे, ये आपस में ऐड हो जाएंगे। तो just opposite components cancel out हो जाएंगे और एक ही दिशा में चलने वाले जो घटक हैं वो आपस में जुड़ते जाएंगे। इस प्रकार से हम देखें तो क्या लिख सकते हैं, पहले हम घटक को एक्सप्लेन कर दें। तो डीबी के घटक, डीबी के कौन कौन से घटक होगा, पहला डीबी कास फाई और इसका डायरेक्शन लिख लो पी से एन की ओर, पी एन दिशा में, और दूसरा घटक होगा डीबी साइन फाई और इसका डायरेक्शन है ओ से पी की ओर, माने अक्ष की दिशा में। ये लिखना जरूरी है। इसके बाद लिखेंगे पुनः डीबी के घटक, पुनः सेकंड नंबर में पुनः डीबी के घटक कौन सा, नीचे वाला व्यासाभिमुखी पॉइंट कह सकते हैं इसको, व्यासा ये। तो यदि हम व्यासाभिमुखी पॉइंट पर बात करें पुनः डीबी के घटक, तो उसके भी दो घटक मिलेंगे। पहला जो घटक होगा वो क्या कहलाएगा, डीबी कास फाई, और इसका भी जो वैल्यू होगा वो पी एन डैश दिशा में होगा। चित्र में मैं आपको बताया हूं पी एन डैश दिखा जो कि पी एन का विपरीत दिशा है, और दूसरा घटक होगा डीबी साइन फाई, और इसका दिशा घटक क्या होगा, ये ओपी होगा। तो ये हो जाएंगे डीबी के घटक और पुनः डीबी के घटक। इसके बाद हमको ये बात एक्सप्लेन करना है कि यहां से बात क्लियर है, क्या क्लियर है कि ओपी और ओपी सेम डायरेक्शन में है, इसलिए दोनों आपस में ऐड हो जाएंगे, जबकि डीबी कॉस फाई घटक विपरीत दिशा में होने के कारण एक दूसरे को कैंसिल कर लेंगे। तो दो लाइन का यहाँ पर हम एक्सप्लेनेशन लिख लेते हैं, ये लिखना जरूरी है। और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, चूंकि चूंकि डीबी टू चूंकि डीबी कॉस फाई घटक परिमाण में बराबर, परिमाण में बराबर किंतु दिशा में विपरीत है, दिशा में विपरीत है, अतः एक दूसरे को निरस्त कर देंगे। अतः एक दूसरे को, यह लिखना जरूरी है, एक दूसरे को निरस्त कर देंगे। ये बात नहीं लिखोगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। चूंकि डीबी कॉस फाई घटक परिमाण में बराबर किंतु दिशा में विपरीत हैं, अतः एक दूसरे को निरस्त कर देंगे। किंतु ये जो डीबी साइन फाई घटक है, फिर हम लिखेंगे परंतु DB sine phi, DB sine phi घटक की दिशा समान है, की दिशा समान है, अतः चूंकि उनकी दिशा समान है अतः क्या होगा, उनका परिणामी निकलेगा, क्योंकि जब दिशा समान होगा तो सब आपस में जुड़ते जाएंगे। तो अतः लिख के फिर हम लिखेंगे अतः परिणामी घटक, अतः परिणामी घटक, ये मैं हाईलाइट करके लिख रहा हूं, अतः परिणामी घटक का जो मान होगा जिसको हम क्या कहेंगे बी, और वो हो जाएगा सिग्मा मतलब होता है सम, और डीबी साइन फाई। ये कैसे आया समझ में आया आपको? परिणामी घटक को हमने बी से प्रदर्शित किया है, इसका जो परिणामी घटक होगा, इस परिणामी घटक को, परिणामी घटक को हमने बी से प्रदर्शित किया है, और बी इक्वल टू होगा sigma dB sine phi. Sigma dB sine phi, sigma मतलब सम होता है, और सभी डीबी साइन फाई घटक क्या होंगे, जुड़ते जाएंगे। यहाँ पर हम दो मेथड अप्लाई कर सकते हैं, एक इंटीग्रेशन का भी, कुछ राइटर लोग इंटीग्रेशन से बनाते हैं, कुछ राइटर लोग उसको सिग्मा करके बनाते हैं। मुझे सिग्मा का मेथड ज़्यादा आसान लगता है, स्टूडेंट को एक्सप्लेन करने में आसान है, इसलिए हम सिग्मा को रिप्रेजेंट करते हैं। सिग्मा का मतलब भी सम है और इंटीग्रेशन का मतलब भी सम है, दोनों तरीके से किया जा सकता है, ये ज़्यादा आसान मेथड है। अब हम क्या करेंगे, देखो ये हम डीबी का वैल्यू जो निकाल के रखे हैं, ये जो डीबी का वैल्यू हम निकाल के रखे हैं, कहाँ निकाल के रखे हैं, ये ये डीबी के वैल्यू को हम वहाँ पर हम पुट अप कर देंगे और इसको फिर हम सिंप्लीफाई करेंगे।
चलो भाई वैल्यू को पुटअप करते हैं फिर। देयरफॉर बी बराबर सिग्मा डी बी का वैल्यू कितना होगा, mu naught upon four pi I into D L upon R square और इंटू, यहां पर ध्यान देना साइन फाई, तो साइन फाई का वैल्यू क्या होगा चित्र में देखो, ये फाई है और साइन फाई बराबर होगा लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। तो फाई के सामने लंब है ये जो कि ए के बराबर है और कर्ण क्या है, आर के बराबर है, ठीक है। तो कर्ण आर के बराबर है तो ओ क्या हो जाएगा, ए अपान आर। इस प्रकार से हम साइन फाई को क्या लिख सकते हैं, ए अपान आर लिख सकते हैं, ऐसा लिखा जा सकता है। अब यहाँ पर देखो जितने कांस्टेंट क्वांटिटी है वो पूरे कांस्टेंट क्वांटिटी को हम बाहर कर लेते हैं। तो यहाँ पर कांस्टेंट सिर्फ कौन नहीं है, डीएल। डीएल कांस्टेंट क्यों नहीं है, क्योंकि वो अल्पांश है, वो छोटा पार्ट है और सिग्मा करने से वो पूरा छोटा पार्ट जुड़ेगा और पूरा सिग्मा का जो छोटा पार्ट जुड़ के क्या बन जाएगा, वो वृत्त की परिधि बन जाएगा, ठीक है। तो अगले स्टेप में हम क्या करते हैं, mu naught upon four pi I A upon R cube को हम बाहर करते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहां पर, therefore B equal to mu naught upon four pi और क्या है आई ए, देख लो एक बार, I A upon R square into R, R cube हो जाएगा। तो I A upon R cube, I into A upon R का घात तीन और यहां पर हो जाएगा सिग्मा डी एल, ये सिग्मा डी एल हो जाएगा। अब यहां पर आप देखो, यदि हम क्या करें, इसको आगे सरल करें तो दैट इंप्लाइज क्या लिख सकते हैं, that implies B equal to mu naught upon four pi I into A upon, यहां पर थोड़ा गौर करना, ये जो आर का वैल्यू है कितना है, ये चित्र में आप देखो, ये जो आर का मान है वो क्या है, इस समकोण त्रिभुज का कर्ण है और कर्ण बराबर हो जाएगा under root A square plus X square, ये हो जाएगा, क्योंकि ए इसका लंब है और ये जो एक्स है वो इसका आधार है। तो पाइथागोरस के थ्योरम से कर्ण जो होता है रूट ऑफ लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग होता है। तो ऐसा हम उसको लिख सकते हैं। इस प्रकार से इस वैल्यू को यहाँ पर पुटअप करें तो क्या हो जाएगा, A square plus X square का रूट लगेगा, रूट माने एक बटे दो और यहाँ पर तीन है तो लिखा जा सकता है थ्री बाई टू, ये होगा। और into sigma D L, sigma D L मतलब क्या होगा, पुनः चित्र को आप देखो, ये क्या है, एक अल्पांश है, ये छोटा सा अल्पांश है और जब पूरा अल्पांश जुड़ेगा तो बन जाएगा वृत्त का परिधि, क्योंकि डीएल एक अल्पांश है, डीएल एक छोटा पार्ट है और वह छोटा पार्ट जब पूरा का पूरा जुड़ जाएगा, ऐड हो जाएगा, सिग्मा मतलब सम होगा, तो छोटे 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 पार्ट जुड़ के वृत्त के परिधि बन जाएंगे। तो वृत्त का परिधि होता है टू पाई आर, लेकिन त्रिज्या को हमने यहाँ पर ए लिया है तो हो जाएगा टू पाई ए, ये हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर एक मैं पॉइंट और ऐड कर देता हूं, फेरों की संख्या एन हो तो, फेरों की संख्या n हो। फेरों की संख्या n का मतलब अभी हमने इस सूत्र को केवल एक तार के लिए निकाला है, लेकिन मान लो ऐसे तार को n बार लपेटा गया है, क्योंकि मालूम है कि जब हम लूप बनाते हैं तो तार की बाइंडिंग करते हैं, एक तार नहीं होता, उसमें कई बार तार को लपेटा जाता है। तो मान लो n बार तार को लपेटा गया है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, n का गुणा कर देंगे। ये मैंने n का गुणा कर दिया, जहां पर n क्या है, फेरों की संख्या है। इसको चाहो तो आप शुरू से भी लिख सकते हो और यहाँ भी लिख सकते हो। दैट इंप्लाइज, आगे हम इसको सॉल्व करें तो b इक्वल टू क्या हो जाएगा, म्यू नॉट अपान फोर पाई। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, कई बार स्टूडेंट बोलते हैं कि सर यहाँ पर भी तो पाई है और यहाँ पर पाई है, तो दोनों पाई को आप कटा क्यों नहीं रहे हो। पाई को कटाते हैं जरूरत के हिसाब से, लेकिन यहाँ पर हम इसलिए पाई को नहीं कटाते क्योंकि क्या होता है, mu naught upon four pi का जो वैल्यू होता है वो ten to the power minus seven होता है, दस की घात ऋण सात होता है। और यदि आप उसको डिस्टर्ब कर दोगे तो न्यूमेरिकल बनाते समय आप दस की घात ऋण सात नहीं लिख सकोगे, इसलिए उसको वैसे ही रहने दो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा फिर आगे, ये टू पाई को मैं पहले लिख रहा हूँ, two pi N I into A square upon A square plus X square का होल पावर थ्री बाई टू, और ये है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फाइनल इक्वेशन। ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का अंतिम समीकरण है, लेकिन इसमें हम अभी एक कंडीशन अप्लाई करेंगे। क्लियर यहां तक? तो two pi N I into A square upon A square plus X square का घात तीन बटे दो, ये क्या है, इसका फाइनल इक्वेशन है। लेकिन हम यहां पर एक कंडीशन अप्लाई करते हैं, वो है केंद्र पर x का वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है, x का वैल्यू यहां पर जीरो हो जाएगा। X का वैल्यू जीरो होने पर थ्री बाई टू टू कटेगा थ्री, तो two pi N I upon A. चलिए, तो कुंडली के केंद्र पर कंडीशन, यहां पर हम एक कंडीशन अप्लाई करते हैं कुंडली के केंद्र पर। कुंडली के केंद्र पर का मतलब क्या हुआ, चित्र में आप देखो, ये जो बिंदु P है वो यदि कुंडली के केंद्र पर आ जाए, तो जब बिंदु P कुंडली के केंद्र पर आएगा तो ये जो x का मान है वह जीरो हो जाएगा, क्योंकि x क्या है, कुंडली के केंद्र से उस बिंदु के बीच की दूरी है। तो कुंडली के केंद्र पर आने पर नेचुरली यहाँ पर x का वैल्यू जीरो हो जाएगा, और जब x का वैल्यू जीरो हो जाएगा तो इस फार्मूला को देखो क्या हो जाएगा, b equal to mu naught upon four pi two pi N I, two pi N I into A square, और अपान क्या होगा, यहाँ ध्यान से समझना, ये x का वैल्यू जीरो हो जाएगा।
एक्स का वैल्यू जीरो होगा तो ए स्क्वायर का घात तीन बटे दो होगा, जहां पर दो दो के साथ कटेगा और बच जाएगा ए क्यूब। इस तरह से ये ए क्यूब हो जाएगा। और आगे इसको हम और सॉल्व करें तो B equal to mu naught upon four pi two pi N I, और ए क्यूब में ए स्क्वायर कटेगा तो नीचे ए बचेगा ए, ये इसका फार्मूला हो जाएगा फाइनल इक्वेशन। तो ये कहाँ पर है, उसके केंद्र पर है, ये कुंडली के केंद्र पर है। ये कंडीशन है कुंडली के केंद्र पर के लिए, मतलब ये अक्ष के किसी बिंदु पर के लिए है। ये जो फार्मूला हमने निकाला है वो अक्ष के किसी बिंदु के लिए है, और ये जो फार्मूला निकाला है वह कुंडली के केंद्र के लिए है। क्लियर? कोई प्रॉब्लम किसी को यहां तक? यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को? एक बार मैं आपके चैट में पढ़ रहा हूं, कहीं पर किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो तो यहां पर आप पूछ लो। हाँ, अब ध्यान देना, कभी एग्जाम में यदि आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाए कि वृत्तीय कुंडली के अक्ष के किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना कीजिए, तब आप यहां तक निकालोगे, तब आप यहां तक निकालोगे इस फार्मूले को यहां तक। लेकिन आपको बोले कि अक्ष के किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए तथा उसके केंद्र पर उसका मान कितना होगा, तो दो लाइन आप इसको और एक्स्ट्रा एक्सटेंड करोगे। आ गई बात समझ में? लेकिन अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, यदि आपको परीक्षा में सीधा केंद्र पर निकालने बोले, अक्ष के किसी बिंदु की बात ना करे, डायरेक्ट बोले कि वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए, तो फिर अक्ष पर इतना लेंदी मेथड में जानने का जरूरत नहीं है, हम उसके केंद्र पर सीधे निकाल सकते हैं। ध्यान से सुनो, physics में पूरी पढ़ाई करने के बाद एक बड़ी समस्या ये होती है कि हम क्वेश्चन को जो बोल रहा है वही निकाल रहे हैं कि नहीं, आंसर उसका कहीं पूछा कुछ और है और हम जबरदस्ती बहुत ज़्यादा लिख के आ जाते हैं। तो इसलिए मैं बार बार उसे डिस्कस कर रहा हूँ, ध्यान से सुनो। यदि आपको एग्जाम में प्रश्न कैसा पूछे, धारावाही वृत्ताकार कुंडली के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना कीजिए, तो अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करने बोलेगा तो ये वाला फार्मूला आपको निकालना है, ये वाले फार्मूला को। और अक्ष के साथ साथ कुंडली के केंद्र पर बोले, अक्ष के साथ साथ कुंडली के केंद्र पर बोले, तो आप ये निकालोगे। लेकिन यदि आपको एग्जाम में सीधे केंद्र पर निकालने की बात बोले, अक्ष की बात ही ना करे, तो इतने लंबे मेथड से जाने का जरूरत नहीं है। तब मैं आपको एक और मेथड बता रहा हूं, वहां से आप डायरेक्ट निकालोगे। और ये हमने यहां पर लिखा है धारावाही वृत्ताकार लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। अब हम इसमें डायरेक्ट उसके केंद्र पर निकालेंगे जो हमने अभी निकाला है। तो समझ में आ गया मैं क्या पढ़ाने वाला हूं आपको। इस पर हमको निकालना है magnetic field at the Centre of circle, circular loop carrying current. चलिए, तो ये कैसे होगा? अब हम इसके लिए सीधा वृत्तीय कुंडली ही दिखाएंगे क्योंकि हमको उसका केंद्र ही दिखाना है सीधा। तो चलो भाई, ये वृत्तीय कुंडली बना लिया। अब हम सीधा इसकी वृत्तीय कुंडली ही बना देते हैं, साइड से तिरछा दिखाने की जरूरत नहीं है। ये हम इसमें धारा प्रवाहित कर रहे हैं। चित्र को ध्यान से समझना, चित्र बनाते समय हमेशा याद दिलाता हूं को ध्यान से समझना। हम इसमें आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं इस कुंडली में, और इस कुंडली में हम इसकी त्रिज्या, ये इसकी त्रिज्या है मान लो, और इसमें हम छोटा-छोटा अल्पांश ले लिए। ये केंद्र है और ये इसकी त्रिज्या है ए। अब हमने इसके पृष्ठ पर छोटा-छोटा अल्पांश ले लिया, एक्स वन एक्स टू, फिर X two X three, X three X four and so on, ऐसे छोटे-छोटे पार्ट ले लिया हमने। वृत्त की परिधि पर, मतलब लूप पर हमने छोटा-छोटा क्या ले लिया, उसका पार्ट ले लिया। अब छोटा-छोटा पार्ट लेने के बाद अलग-अलग पार्ट के लिए हम यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे। बहुत आसान है, इसीलिए अलग से इसको पढ़ाया जा रहा है। देखो, तो सबसे पहले बायो-सेवर्ट के नियम से, ये तो पहले लिखना पड़ेगा, उसी का अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं अपन। बायो-सेवर्ट के नियम से, बायो-सेवर्ट के नियम से हम क्या लिख सकते हैं, D B equal, D B equal mu naught upon four pi I D L upon R square. और यहाँ पर हमने त्रिज्या को ए लिया है तो हम उसको क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर। ये हो गया रिलेशन नंबर फर्स्ट। यहाँ पर थीटा 90 डिग्री है, जैसे पहले बताया मैं, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका। वृत्तीय कुंडली है तो थीटा 90 डिग्री ही होगा। अब हम क्या करें, अब हम ये जो छोटे-छोटे अल्पांश हैं इनके लिए अलग-अलग चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं। छोटे-छोटे अल्पांश के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने हैं तो सबसे पहले हम निकाल लें अल्पांश, अल्पांश एक्स वन एक्स टू, अल्पांश एक्स वन एक्स टू, ये एक्स वन एक्स टू के लिए, अल्पांश एक्स वन एक्स टू के लिए, और इसको हम कह देते हैं डी बी वन, अल्पांश एक्स वन एक्स टू के लिए डी बी वन, तो D B one equal to क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi I into, और ये अल्पांश है अब एक्स वन एक्स टू, तो डी एल के जगह में हम पुटअप कर देंगे एक्स वन एक्स टू और अपान त्रिज्या तो वही है तो ए स्क्वायर। मतलब अब हम छोटे-छोटे अल्पांश के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे हैं। क्लियर? तो अल्पांश एक्स वन एक्स टू के लिए डी बी वन निकाल लिया। इसी प्रकार से हम निकालेंगे अब अल्पांश, अल्पांश X two X three, X two X three के लिए अल्पांश एक्स टू एक्स थ्री के लिए इसको हम कह देते हैं D B two equal to mu naught upon four pi I X two X three, X two X three upon A square ये हो जाएगा एंड सो ऑन। इसी प्रकार से हम अलग अलग अल्पांशों के लिए निकालेंगे। तो सभी अल्पांश के लिए हम निकालने के बाद हम निकालेंगे इसकी कुल तीव्रता। इसके बाद हम निकालेंगे इसकी कुल तीव्रता। तो कुल तीव्रता क्या हो जाएगा देखो, इसलिए कुल तीव्रता, इसलिए कुल तीव्रता B equal to D B one plus D B two plus D B three plus and so on, ऐसा होगा। और सभी के वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर देते हैं। तो यह हो जाएगा mu naught upon four pi I X one X two I X one X two upon A square plus ये होगा mu naught upon four pi I X two X three upon A square plus and so on, इस तरह से। अब जो कांस्टेंट है उसको हम बाहर कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा mu naught upon four pi I upon A square, सब में कॉमन है, इसको हम कॉमन कर लेते हैं। तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, X one X two plus X two X three plus and so on, ये बचेगा। अब आगे देखो, that equal mu naught upon four pi I upon A square, और अंदर में क्या बचेगा, X one X two plus X two X three plus and so on. इसका वैल्यू क्या बच, यहाँ पर देखो X one X two X two X three ये सब जब जुड़ जाएंगे, सब के सब जुड़ेंगे छोटे छोटे अल्पांश, तो सब के सब छोटे छोटे अल्पांश के जुड़ने के बाद वृत्त का परिधि बन जाएगा, जिसको हम टू पाई ए लिख सकते हैं। तो हो जाएगा टू पाई ए। और फेरों की संख्या एन हो तो यही पर लिख देता हूं एन फेरों के लिए, लास्ट में एन फेरा लिख देते हैं, शुरू से भी लिख सकते हैं। तो एन फेरा हो तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इंटू एन का मल्टीप्लाई कर देंगे। अब आगे यहाँ पर देखो, एक ए इस ए के साथ में कटेगा, एक ए इस ए के साथ में कटेगा, और देयरफॉर हमको जो फाइनल इक्वेशन मिलेगा वो बी इक्वल टू क्या मिलेगा, mu naught upon four pi, mu naught upon four pi, ये है two pi N into I, A तो कट गया, तो हो जाएगा two pi N I upon A, two pi N I upon A, ये इसके लिए फाइनल इक्वेशन आएगा। और अभी आपने देखा है कि हमने यही फार्मूला डिराइव किया है, B equal to mu naught upon four pi two pi N I upon A, ये देखो हमने निकाला है इससे पहले, ये mu naught upon four pi two pi N I upon A, और अभी फिर निकाला है हमने mu naught upon four pi two pi N I upon A. मतलब वृत्ति कुंडली के केंद्र पर हम सीधे सीधे निकाल सकते हैं। इस प्रकार से यदि आपको एग्जाम में वृत्ति कुंडली के केंद्र पर सीधे सीधे वृत्ति कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करने बोले तो हम डायरेक्ट ये निकाल सकते हैं। इस प्रकार से ये दो बायो-सेवर्ट के नियम के अनुप्रयोग हैं। परिनालिका भी इसका तीसरा अनुप्रयोग होता है, लेकिन वो सभी बोर्ड से उसके सिलेबस से हटा दिया गया है, ठीक है। तो परिनालिका हम पढ़ेंगे, लेकिन उसको किस में पढ़ेंगे, एम्पियर के परिपथी नियम में पढ़ेंगे। परिनालिका हम पढ़ेंगे लेकिन उसको एम्पियर के परिपथी नियम में, बायो-सेवर्ट के नियम की सहायता से परिनालिका बहुत पहले निकाला जा चुका है कोर्स से, बहुत दिन से कोर्स में नहीं है। वर्किंग स्टेप का जरूरत नहीं है आज, इसलिए मैंने वर्किंग स्टेप नहीं दिया, क्योंकि, क्योंकि वर्किंग स्टेप का यहाँ पर जरूरत क्यों नहीं है। देखो बहुत सीधा कैलकुलेशन है इसका, ये फिगर ही मेन है, उसके बाद तो दो लाइन में ये डिराइव हो जाता है। इसमें मेन है घटक। तो सबसे पहले क्या करोगे आप, ये फिगर को अच्छे से बनाओगे, ये फिगर का एक्सप्लेनेशन मेन है यहाँ पर। जब आपको फिगर अच्छे से समझ में आ जाएगा तो फिगर के बाद आप डीबी के एक घटक निकालोगे, फिर डीबी का दूसरा घटक निकालोगे, फिर ये चीज़ एक्सप्लेन करोगे। तो यहाँ पर वर्किंग स्टेप का जरूरत नहीं है, बहुत छोटा है। डीबी कास घटक परिमाण में बराबर किंतु दिशा में विपरीत है, अतः एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, परंतु डीबी साइन भाई घटक की दिशा समान है, अतः परिणामी घटक इनका सबका योगफल हो जाएगा। परिणामी घटक में हम क्या करेंगे, सबको हम यहाँ से योग करेंगे और इस तरह से योग करने के बाद सिग्मा का वैल्यू पुट करेंगे, ये उसके केंद्र पर है। और इसके बाद हमने बताया आपको धारावाही वृत्ताकार लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ये। तो ये जो मैं आपको आज फार्मूला बताया ये बायो-सेवर्ट का नियम का दूसरा application है। तो यहाँ पर बायो-सेवर्ट का नियम का application कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हमको नेक्स्ट क्लास में पढ़ना है एम्पियर का परिपथी नियम। ये चैप्टर बहुत बड़ा है, बारी बारी से बारी बारी से सब फार्मूला डिराइव होते जाएंगे। एम्पियर का परिपथी नियम, एम्पियर का परिपथी नियम का बोर्ड एग्जाम में आने का 100% चांस रहता है। साथ ही इसका application भी हमको पढ़ना है। यहाँ पर हमने इसका कथन लिखा हुआ है, देखो इसके बाद हम इसको प्रूफ करेंगे। एम्पियर नामक साइंटिस्ट ने बताया कि देखो अभी हम इस चैप्टर में क्या पढ़ रहे हैं कि किसी भी धारावाही चालक पर जब धारा प्रवाहित की जाती है तो उस चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये बात ऑस्टेड ने बताया और लगातार हम अलग-अलग साइंटिस्ट के उसके एडवांस फॉर्म को पढ़ते गए।
आगे चल के एम्पियर नामक साइंटिस्ट ने यह बताया कि यदि किसी धारावाही चालक पर धारा प्रवाहित किया जाए तो उसके चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है उसके किसी बंद पृष्ठ पर या उसके किसी बंद सतह पर किसी लंबाई पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होता है, यहां पर लिखा हुआ देखो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी, उसका जो रेखीय समाकलन है, रेखीय समाकलन मतलब लाइन इंटीग्रेशन, चूंकि लंबाई के सापेक्ष, लंबाई के सापेक्ष उसको समाकलन किया जाता है इसलिए उसको रेखीय समाकलन कहते हैं। और यहाँ पर समाकलन के चिन्ह के बीच में एक सर्कल बनाया गया है, वो इसलिए बनाया गया है क्योंकि यह बंद पृष्ठ के लिए है, चूंकि यह बंद पृष्ठ के लिए है इसलिए वहां पर सर्कल बनाया गया है, और वह म्यू नॉट इंटू आई के बराबर होता है, म्यू नॉट इंटू आई के बराबर होता है, जो गणितीय रूप में यहाँ पर इस तरह से लिखा हुआ है। और इसको मैं आपको एक बार रीड करके बता दूं, पूरे कथन को ध्यान से सुनो। निर्वात में किसी बंद वक्र के चारों ओर, किसी बंद वक्र के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बी का, चुंबकीय क्षेत्र बी का जो रेखीय समाकलन होता है, उसका जो लाइन इंटीग्रेशन होता है, रेखीय समाकलन होता है, उस वक्र द्वारा घिरी कुल धारा आई का म्यू नॉट गुना होता है। क्लियर? ये म्यू नॉट गुना होता है। ये स्टेटमेंट एक बार आप ध्यान से पढ़ो और ये नोट डाउन करो ना, एक मिनट। ओके, लिख लिया, चलो ठीक है। यहां पर एक चीज ध्यान में रखना, यह सिर्फ निर्वात के लिए नहीं है, किसी बंद पृष्ठ भी कह सकते हो, माध्यम के लिए भी ये एप्लीकेबल है। लेकिन यहां पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि म्यू नॉट जो कांस्टेंट हम यूज करते हैं वह सिर्फ वायु या निर्वात के लिए चुंबकशीलता होता है, आपको मालूम है। और यदि यहां पर हम म्यू आर लिख दें तो म्यू आर लिख देंगे तो क्या हो जाएगा, क्योंकि हमको मालूम है म्यू इक्वल टू होता है mu naught into mu R होता है। वायु या निर्वात के लिए जो चुंबकशीलता है और किसी रिलेटिव मीडियम के लिए जो चुंबकशीलता है, दोनों का गुणा म्यू के बराबर होता है। तो यहाँ पर म्यू नॉट लिखने का मतलब ही है किसके लिए, निर्वात, इसीलिए यहाँ पर शो किया गया। ठीक है, चलिए उस वर्ड को नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, मतलब स्टेटमेंट में उस शब्द को यूज करना जरूरी नहीं है, आप इसमें कंफ्यूज मत होना, क्योंकि कई राइटर लोग लिखे भी हैं, कई लोग नहीं भी लिखे हैं। चलिए एक बार मैं रिपीट करूं इसको। निर्वात में किसी बंद वक्र के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बी का रेखीय समाकलन उस वक्र द्वारा घिरी कुल धारा आई का म्यू नॉट गुना होता है। यहाँ पर म्यू नॉट क्या है, वायु या निर्वात के लिए चुंबकशीलता है। ठीक है, इलेक्ट्रिक परमिटिविटी जो होता है वह किसके लिए होता है, वायु या निर्वात के लिए होता है। अब हमको करना है इसको प्रूफ। ये तो हुआ इसका स्टेटमेंट, क्वेश्चन में आएगा तो बोलेगा एम्पियर के परिपथी नियम को लिखो तथा सिद्ध करो। इसको सिद्ध करने के लिए हम सबसे पहले एक अनंत लंबाई का एक धारावाही चालक ले लेते हैं। सपोज हमारे पास ये कोई चालक है, यहाँ चित्र बनाना अनिवार्य है, बहुत ध्यान से समझना। इसके बाद हम क्या करते हैं, जब इसमें धारा प्रवाहित करेंगे तो धारा प्रवाहित करने से इसके चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, मान लो ये इसके चारों ओर का चुंबकीय क्षेत्र ये है जो कि एक बंद पृष्ठ है, और इसकी जो दूरी है यहाँ से, मतलब सेंटर से दूरी है जिसको हम इसकी त्रिज्या भी कह सकते हैं, यह मान लो क्या है, आर है, ये मान लो क्या है, आर है, ये आर डिस्टेंस ले लिया। इस धारावाही चालक पर हम मान लो आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं और ये चारों तरह का इसका बंद पृष्ठ है। तो किसी धारावाही चालक पर धारा प्रवाहित करने पर चारों ओर उसका जो बंद पृष्ठ है उसके किसी बिंदु पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान है, मान लो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ये है और जिसको हमने कहा है यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान बी, यहाँ पर एक dl लंबाई पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी है। इस प्रकार से यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रेखीय समाकलन होगा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रेखीय समाकलन, और दोनों का डॉट प्रोडक्ट होता है, ध्यान रखना, क्योंकि इसका जो रिजल्ट आता है वह स्केलर क्वांटिटी आता है। ये जो रिजल्ट आता है वह अदिश राशि है, क्योंकि म्यू नॉट तो कांस्टेंट है और धारा अदिश राशि है, आपको मालूम है, इसलिए इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट होता है। ये बात भी छोटी छोटी बातों को आपको केयर करना है कि डॉट प्रोडक्ट क्यों लगा है। तो डॉट प्रोडक्ट लगने का कारण क्या है कि इसका जो फाइनल रिजल्ट है वह अदिश राशि है, तो दो सदिशों का अदिश गुणा ही अदिश होता है, इसलिए डॉट प्रोडक्ट लगा हुआ है। यदि इसका रिजल्ट सदिश राशि होता तो यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट होता, मतलब सदिश गुणा होता, और बी सदिश है, डीएल भी क्या है, सदिश राशि है। क्लियर? तो दोनों क्या है, बी और डीएल तो सदिश राशि है, लेकिन इसका जो रिजल्ट आता है वह अदिश राशि है, इसलिए दोनों का डॉट प्रोडक्ट किया गया है। तो ये आप चित्र को समझ गए। अब इसके बाद हमको प्रूफ करना है, तो इसको प्रूफ किया जाता है बायो-सेवर्ट के नियम के पहले अनुप्रयोग से। देखो एम्पियर का जो परिपथी नियम है वह स्वयं प्रूफ होता है किसकी सहायता से, बायो-सेवर्ट नियम का पहला अनुप्रयोग। और बायो-सेवर्ट नियम का पहला अनुप्रयोग क्या था, अनंत लंबाई के रेखी चालक से डी दूरी पर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जो आपको मालूम है। ठीक है, तो वहां से हम कैलकुलेशन स्टार्ट करें क्या कि बायो-सेवर्ट से, या बायो-सेवर्ट का नाम लिखना जरूरी नहीं है, सीधा चालक से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। यहाँ पर बायो-सावर्ट लिखना जरूरी नहीं है क्योंकि हम उस नियम को पहले पढ़ चुके हैं। तो चालक से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, इसका हमको फार्मूला पता है और वह चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होता है B equal to mu naught upon four pi two I upon D होता है फार्मूला में, लेकिन यहाँ पर दूरी आर है तो अपान आर लिखेंगे। क्लियर? ये अभी हम इसके पहले वाले लेक्चर में, लेक्चर नंबर थ्री में मेरे ख्याल से फोर या थ्री में हम लोगों ने इसको पढ़ा। क्लियर यहाँ तक आ गई बात समझ में आपको? ठीक। अब इसको आगे हमको आगे सिंप्लीफाई करना है। हम इस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी लिख लिए। अब हमको क्या करना है, इसको चूंकि नया फार्मूला बनाना है तो इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हैं, पहले तो मैंने आपको सिंप्लीफाई करने के लिए मना किया था, लेकिन यहाँ पर अब हम थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। मतलब टू को हम टू के साथ में कैंसिल आउट कर सकते हैं या आगे करते हैं। चलो आगे करेंगे, अभी से करने की जरूरत नहीं है। अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में समाकलन करने पर अब हम दोनों साइड का समाकलन करते हैं। चलो उसके बाद हम सरल करेंगे। तो ये हमने लिखा है, एक बार मैं दोबारा लिख देता हूं, integration of B D L, integration of B D L equal integration of, इस साइड में क्या है, इस साइड में है हमारा mu naught upon four pi two I upon L, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एल होगा। पूरा को मैं एक बार समाकलन के अंदर लिख देता हूं, mu naught upon four pi, mu naught upon four pi two I upon R into D L. तो क्या किया हमने, दोनों पक्षों का डी एल मतलब लंबाई के सापेक्ष, इसीलिए बोला गया है रेखी समाकलन। इसको रेखी, रेखी समाकलन बोलने का कारण क्या है, क्योंकि हम रेखा मतलब लंबाई के सापेक्ष इसका समाकलन करते हैं। तो ये हो जाएगा। अब आगे इसको हम सरल करें तो किस तरह से सरल करेंगे, लेफ्ट साइड को कुछ करने का जरूरत नहीं है, ये तो हमको प्रूफ ही करना है। Integration of B D L equal, right side में ध्यान देना, ये डी एल को छोड़ के बाकी सब कांस्टेंट क्वांटिटी है तो बाहर चले आएंगे, इंटीग्रेशन के बाहर चले आएंगे। तो mu naught upon four pi ये हो जाएगा टू आई अपान आर और इंटीग्रेशन ऑफ डी एल ये होगा। दैट इंप्लाइज आगे सॉल्व किया जाए तो integration of B D L equal ये हो जाएगा mu naught upon four pi two I upon R. अब यहाँ पर ध्यान देना, integration of D L, integration of D L मतलब ये जो छोटी सी लंबाई है ये डीएल लंबाई जो हमने यहाँ पर लिया है इसका समाकलन, और समाकलन करेंगे तो पूरी छोटी सी लंबाई का ये हो जाएगा। जैसे आपको पिछला क्लास पता होगा कि सिग्मा डीएल को हम उसकी परिधि लिखे थे, लिखते थे, तो ऐसे इंटीग्रेशन ऑफ डीएल, इंटीग्रेशन का मतलब होता है, समाकलन का मतलब होता है जोड़ना। तो जब ये छोटे छोटे लंबाई जुड़ेंगे, ये जब पूरे छोटे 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 लंबाई जुड़ेंगे तो पूरे लंबाई जुड़ के क्या बन जाएगा, वृत्त, वृत्त की परिधि। तो वृत्त की परिधि त्रिज्या आर है तो टू पाई आर लिख सकते हैं। इस प्रकार से ये जो इंटीग्रेशन ऑफ डीएल है इसको हम लिख सकते हैं क्या, टू पाई आर, ये हो जाएगा। अब इसको टू पाई आर लिखने के बाद कैसे सिंप्लीफाई होगा, देखो ये आर आर के साथ में कट जाएगा, two into two four pi, तो टू टू और पाई ये फोर पाई, इसीलिए मैं बोला लास्ट में कटाएंगे इसको। और इस तरह से सबके कैंसिल आउट होने के बाद हमको लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड में क्या मिल जाएगा, integration of B D L, और राइट साइड में सिर्फ यहाँ पर म्यू नॉट बचा है और आई बचा है, तो ये हो जाएगा म्यू नॉट इंटू आई और यह प्रूव्ड हो जाएगा। देखो कितना आसान प्रूफ है, बहुत ही आसान इसका प्रूफ है। इस प्रकार से बायो सेवर्ट का नियम, सॉरी एम्पियर का परिपथी नियम प्रूफ हो जाएगा। क्या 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 एक बार ध्यान से सुनो। हमने एक रेखी चालक लिया, रेखी चालक में आई धारा प्रवाहित किया, इसके चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र बना उसके किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी लिया। अब हम जानते हैं कि चालक से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का ये फार्मूला होता है बायो सेवर्ट के अनुप्रयोग से। इसके बाद हमने क्या किया, दोनों पक्षों का समाकलन कर दिया। जब दोनों पक्षों का हमने समाकलन कर दिया तो दोनों पक्षों का समाकलन करने पर यह हुआ, ये कांस्टेंट को बाहर किया, इस प्रकार से इसका समाकलन टू पाई आर होगा, सिंप्लीफाई करने पर यह प्रूफ हो गया। क्लियर? तो मैं समझता हूं आपको बायो सेवर्ट का नियम का प्रूफ समझ में आ गया होगा। कोई प्रॉब्लम यहां तक किसी को? अब इसके हम application पढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है एम्पियर के परिपथी नियम का अनुप्रयोग। जिस प्रकार से हमने बायो सेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग पढ़ा, जिस प्रकार से हमने बायो सेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग पढ़ा, उसी प्रकार से हम पढ़ेंगे अब एम्पियर के परिपथी नियम का अनुप्रयोग, जिसमें पहला है सीधे लंबे धारावाही तार के समीप चुंबकीय क्षेत्र। कुल मिला के यहां आपको बहुत अजीब लगेगा कि जिस फार्मूला की सहायता से बायो सेवर्ट के नियम का हमने यहाँ पर डेरिवेशन किया है, जिस नियम की सहायता से बायो सेवर्ट के नियम का डेरिवेशन किया है, वही सॉरी एम्पियर का परिपथी नियम का डेरिवेशन किया है, वही उल्टा काम करेगा। धारावाही चालक के सहायता से हमने एम्पियर के परिपथी नियम को प्रूफ किया।
अब वही एम्पियर की परिपथी नियम की सहायता से प्रूफ होगा। देखो कैसे, तो फिगर सेम टू सेम वही बनेगा। यहां पर बोला है सीधे लंबे धारावाही चालक के समीप चुंबकीय क्षेत्र, तो बना लो भाई पहले सीधे लंबे धारावाही चालक, ये हमने सीधा लंबा धारावाही चालक बना लिया। इस पर हम धारा प्रवाहित कर रहे हैं और इसके चारों ओर हम बना लेते हैं इस तरह से ये चुंबकीय क्षेत्र। अब जब हम इस पर ठीक उल्टा काम जो भी हमने किया उसका ठीक उल्टा काम, ऐसा लगेगा कि आप वही काम को दोबारा कर रहे हो। ये आई, और यहाँ पर हम इसकी दूरी को ले लेते हैं आर, जैसे हमने अभी इसकी दूरी को लिया था ये आर ले लिया, और यहाँ पर हमने चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को बी ले लिया। बस फिगर वही बनेगा। अब हमको कैलकुलेशन में क्या करना है, इसके कैलकुलेशन में क्या करना है देखो, प्रूफ करें समझ लो, या गणना कहना चाहिए, प्रूफ नहीं, गणना कर रहे हैं हम, नए फार्मूला निकाल रहे हैं। तो गणना में क्या लिखेंगे, चूंकि हमको एम्पियर के परिपथी नियम का उपयोग करना है तो पहले लिखें हम एम्पियर के परिपथी नियम से, एम्पियर के परिपथी नियम से, एम्पियर के परिपथी नियम से हम जानते हैं कि integration of B D L equal to होता है म्यू नॉट इंटू आई। अब देखो थोड़ा रिलेशन को समझना, हम अभी क्या किए थे, अभी हमने ये सूत्र को लिया और इस सूत्र की सहायता से एम्पियर के परिपथी नियम को सिद्ध किया। अब हम इसको लेंगे एम्पियर के परिपथी नियम को और उसकी सहायता से किसी सरल रेखी चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होता है इसका गणना करेंगे। तो कैसे गणना होगा देखो, दैट इंप्लाइज, अब हम यहां से क्या करें, बी कांस्टेंट है और अभी मैंने आपको बताया कि कांस्टेंट को हम इंटीग्रेशन से बाहर निकाल सकते हैं, तो कांस्टेंट को हम इंटीग्रेशन से बाहर निकाल लें, ये बी तो अंदर हो जाएगा integration of dl, dl का समाकलन और equal to mu naught into I, mu naught into I हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो ये B integration of D L two pi R होगा, अभी मैं आपको बताया integration of D L two pi R होगा और इक्वल टू हो जाएगा म्यू नॉट इंटू आई, ये होगा। आगे यहीं पर इसको मैं सिंप्लीफाई कर दूं, आगे इधर ही सिंप्लीफाई कर दूं तो आगे क्या होने वाला है ध्यान देना, इसको टू पाई आर को उधर ट्रांसफर कर रहा हूं क्योंकि बी का मान निकालना है, तो बी इक्वल टू हो जाएगा mu naught upon two pi into I upon R, ये हो जाएगा। अब इसमें मैं दो का गुणा कर दूं और दो का भाग कर दूं, तो दो का गुणा और दो का भाग कर दूंगा तो therefore B equal to mu naught upon, जब टू पाई में दो का गुणा करूंगा तो टू पाई कितना बन जाएगा, फोर पाई, और इंटू यहाँ पर भी दो का गुणा करना पड़ेगा तो बन जाएगा वो टू आई अपान आर. तो B equal to mu naught upon four pi into two I upon R, ये हो जाएगा इसका फार्मूला। देखो ये प्रूफ हो गया, चार लाइन में प्रूफ हो गया। जो हम बायो सेवर्ट के नियम में 20-25 स्टेप में जिसको हम सॉल्व किए थे वो प्रूफ हो गया एम्पियर के परिपथी नियम की सहायता से चार लाइन में। अब एग्जाम में जब इसको पूछेगा तो वैज्ञानिक का नाम जरूर बोलेगा। कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं और मेरे से पूछते हैं कि सर कौन से नियम से प्रूफ करेंगे, तो भैया आप फ्री रही हो नियम से प्रूफ करने के लिए, एग्जामिनर आपको बताएगा किसी सरल रेखी चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना कीजिए बायो सेवर्ट की सहायता से, तो वैसा बनाना पड़ेगा, और एम्पियर के परिपथी नियम की सहायता से बोलेगा तो ऐसा बनाना पड़ेगा। इस प्रकार से उसको किस मेथड से बनाना है वो एग्जाम में दिया रहता है, वैसा ही बनाओगे तो नंबर मिलेगा। स्टैंडर्ड फॉर्म में दिखाने के लिए हम दो का गुणा किए और दो का भाग किए, क्योंकि mu naught upon four pi हमको लाना होता है, mu naught upon four pi. और बार बार मैं आपको बता रहा हूं कि mu naught upon four pi इसलिए लाते हैं क्योंकि mu naught upon four pi का मान दस की घात ऋण सात होता है। ठीक है, आपको मालूम है कि इसका जो वैल्यू है mu naught upon four pi, इसका मान होता है दस की घात ऋण सात। इसको डिस्टर्ब कर दोगे, इसको छेड़छाड़ कर दोगे, mu naught upon two pi लिख दोगे तो दस की घात ऋण सात थोड़ी लिख पाओगे। कहीं पर हम न्यूमेरिकल्स बना रहे हैं और वहां पर हम लिख दें यदि mu naught upon two pi, तब हम उसको ten to the power minus seven कैसे लिखेंगे, तब हम नहीं लिख पाएंगे। क्या होगा बोला है two mu naught, mu naught upon four pi, एक ही मतलब हुआ ना, टू के सामने लिखो, टू को म्यू के सामने लिखो चाहे आगे लिखो, मतलब यही है। ये फार्मूला आ गया, ये फार्मूला आ गया, इस फार्मूला को हमने ले आया। चलो नेक्स्ट हमारा application है, ये है धारावाही टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र। अब ये टोराइड क्या होता है, पहले तो मैं आप लोग को टोराइड समझा दूं कि ये टोराइड क्या होता है। देखो ये सब अलग-अलग शेप और डिजाइन है। अभी हमने स्ट्रेट लाइन पढ़ा, मतलब हमारा जो चालक था वो सरल रेखा था। अब टोराइड, तो टोराइड क्या होता है एक्चुअल में, आपने कभी बचपन में ऐसा किया होगा। बचपन क्या, अभी तो बचपन ही है ना, है ना। हालांकि आजकल इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को बचपन में बोलने से थोड़ा सा डर लगने लगता है कि अरे भाई अब तो बचपन। अब हम लोग के टाइम में हम लोग ट्वेल्थ क्लास तक बहुत इनोसेंट होते थे, बहुत बच्चे होते थे, क्योंकि इंटरनेट नहीं था और कोई एडिशनल जानकारी नहीं था। अभी तो मैच्योरिटी का एज बहुत डिक्रीज हो गया है, तो इसलिए मैं बचपन में कह सकता हूँ। खैर आप में से बहुत सारे अभी चाइल्डहुड को बचा के रखे होंगे ना। तो बचपन में मतलब क्या बोलने वाला था मैं कि हम लोग टिप टॉप वाला जो पेन होता था उसमें जो स्प्रिंग होता था उस स्प्रिंग को खींच लेते थे, लंबा कर देते थे। दो मिलता था तो दोनों स्प्रिंग को एक अंदर घुसा देते थे, बोलते थे देखो दो को एक बना दिया। कभी उस स्प्रिंग के इस किनारे और उस किनारे को पकड़ के ऐसा गोल बना देते थे, सर्कल बना देते थे। ऐसा स्प्रिंग के साथ खेलते रहते थे, है ना। अब अभी तो मैं ला नहीं पाया, नहीं तो अभी आपको मैं दिखा देता, क्लास में ला नहीं पाया मैं, स्प्रिंग मेरे पास बहुत सारा पड़ा हुआ है। तो स्प्रिंग जो होता है सीधा, मैं यहाँ पर थोड़ा सा टोरोइड को इसलिए समझा दूं कि कई बार टोराइड क्या है स्टूडेंट समझ नहीं पाता। जब तक चीज़ों को आप प्रॉपर इमेजिन नहीं करोगे physics में तो फिर वो गलत तरीके से आप उसको समझ लोगे। physics में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होता है कि बहुत से चीज़ों को हमको इमेजिन करना पड़ता है, कल्पना करना पड़ता है, क्योंकि सब चीज़ तो हमको सीधा सीधा दिखता नहीं। खासकर धारा के चैप्टर में तो सब चीज़ उसी पर बेस्ड है, क्योंकि करंट को फ्लो होते हुए किसी ने देखा नहीं, इलेक्ट्रॉन को फ्लो होते किसी ने देखा नहीं, तो हमारा ये चैप्टर ही इमेजिनेशन पर स्टार्ट होता है। तो जो स्टूडेंट जितना प्रॉपर वे में इमेजिन कर पाता है या जो टीचर जितना प्रॉपर वे में इमेजिन करा पाता है, वह उतना ही अच्छा physics समझा पाता है या समझ पाता है। तो थोड़ा वो स्ट्रांग रखना है भाई कि हम चीज़ों को उसी तरह से समझें जैसा हमको समझाया जा रहा है। तो यहाँ पर देखो, मान लो ये एक स्प्रिंग है। अब स्प्रिंग जब इस रूप में होता है, अभी आगे पढ़ेंगे, स्प्रिंग जब इस रूप में होता है तब हम उसको physics के लैंग्वेज में इस चैप्टर में परिनालिका बोलते हैं। अभी हम आगे पढ़ेंगे इसको, इसको परिनालिका कहेंगे। ये देखो मेरा अगला टॉपिक ही है परिनालिका, यहाँ पर उसको मैं आपको पढ़ाऊंगा। ये हो गया परिनालिका, और इसी को पकड़ के यदि मैं गोल बना दूं, मतलब इसी को मैं ऐसा कर दूं, ऐसा कर दूं, तो इस, इसी का नाम हो जाएगा टोराइड। टोराइड, टोरोइड कुछ भी पढ़ देते हैं हिंदी में, क्योंकि इसका इंग्लिश नाम ही क्या है, ये टोराइड है, T O R O I D.
तो बात आई आपको समझ में, वह स्प्रिंग जैसा डिजाइन स्ट्रेट लाइन में है, सीधा है, तो वह परिनालिका है, और उसी के दोनों सिरे को पकड़ के हम सर्कल बना दिए तो वो टोराइड बन गया। इसीलिए भी आप एक खास बात देखना, दोनों में जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की हम गणना करेंगे, जिसका मान आएगा B equal to mu naught into N I, ये दोनों में वही आएगा। आपको पढ़ाने से पहले बता देता हूं मैं कि ये फार्मूला दोनों में सेम आएगा। क्यों मालूम? क्योंकि दोनों एक जैसा चीज ही है, बस एक स्ट्रेट है और एक सर्कल है। तो आ गई बात समझ में, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि टोराइड क्या होता है और सोलेनाइड परिनालिका क्या होता है। तो दोनों को हम बारी बारी से पढ़ेंगे, फार्मूला सेम आने वाला है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करें हम टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना। तो गणना करें और सबसे पहले कैलकुलेशन, और इसका हम एक चित्र बना लें। तो चित्र मैं इस तरह से बना लूं इसका, पहले तो एक सर्कल बना लूं और सर्कल पे फिर स्प्रिंग जैसा मैं डिजाइन बना देता हूं। हम बना लें इसका चित्र। ये है हमारा टोराइड, ये हमारा टोराइड है और इसमें ये जो ब्लू कलर से मैंने बनाया है समझ लो, वो उसका एक्सिस है, वो उसका अक्ष है, और केंद्र से उस अक्ष के बीच का जो डिस्टेंस है, जिसको हम इसकी त्रिज्या कहेंगे, इसको मैंने, ये सेंटर है और इस डिस्टेंस को स्मॉल are ले लिया, और इस टोराइड में बहने वाली धारा मान लो आई है ये, इस प्रकार से। अब हमको यहाँ पर ये पढ़ना है, देखो बायोसेवर्ट ने इस तरह की आकृति के लिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का गणना नहीं किया, लेकिन एम्पियर ने इस तरह के डिजाइन के लिए, जिसको टोराइड कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का गणना किया। ये हो गया। अब हम देखें कि इसमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होगा। यहाँ पर हम मान लेते हैं कि यहाँ पर इकाई लंबाई में फेरों की संख्या n है। यहाँ पर ध्यान रखना कि इकाई लंबाई में फेरों की संख्या n है। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, चूंकि हम एम्पियर का परिपथी नियम का उपयोग पढ़ रहे हैं, तो एम्पियर के परिपथी नियम का सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ यूज करेंगे। तो एम्पियर के परिपथी नियम से, एम्पियर के परिपथी नियम से, एम्पियर के परिपथी नियम से क्या पढ़ा है हमने, integration of B D L equal to mu naught into I. लेकिन यहां पर मैं एन का गुणा कर रहा हूं, क्यों?
मैं यहाँ पर एन का गुणा क्यों कर रहा हूँ इसको आप थोड़ा सा ध्यान देना। चलो इसको एन को बाद में लिख दूंगा, अभी मैंने लिख दिया इसको mu naught into I. Ampere के परिपथी नियम से म्यू नॉट इंटू आई लिख लिया। आगे बात समझ में। अब यहां पर जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो कैसे करेंगे ध्यान देना। That implies integration of B D L में बी को बाहर किया और ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डी एल और ये हो जाएगा mu naught into I, mu naught into I. ठीक है, यहां पर आप देखो कि जब हम ये म्यू नॉट इंटू आई का जो फार्मूला हम डिराइव किए, एक बार मैं आपको पीछे ले जाता हूं, ये एम्पियर का परिपथी नियम, तो म्यू नॉट इंटू आई था वह एक चालक तार के लिए था, एक चालक तार के लिए था। और यहां पर आप देखो कि इसमें क्या है, बहुत से तार को लपेटा गया है, बाइंडिंग किया गया है, जैसे मोटर बाइंडिंग करते हैं वैसा इसका बाइंडिंग किया गया है। तो यहां पर क्या होगा, मान लो इकाई लंबाई में फेरों की संख्या एन है, तो पूरा टोरॉइड में जो यूज किया गया है उसमें एन का मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहां पर आप क्या क्या लिख सकते हो, that implies B equal to, sorry B into यहां पर जो डीएल का वैल्यू होगा, डीएल का वैल्यू होगा वो होगा टू पाई आर. ठीक है, इसका वैल्यू क्या होगा, टू पाई आर, और यहां पर इसमें एन का हम मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि टू पाई आर तो उसकी परिधि है और इकाई लंबाई में एन तार लपेटा गया है, तो टू पाई आर में कितना तार लपेटा जाएगा, N into two pi R तार लपेटा जाएगा। ठीक है, और दैट इक्वल ये हो जाएगा म्यू नॉट इंटू आई, ये हो जाएगा। तो integration of B D L equal to mu naught into I और ये हो जाएगा इसका वैल्यू। दैट इंप्लाइज, आगे इसको सॉल्व किया जाए, two pi R into N I. यहाँ पर स्टेप को थोड़ा ध्यान से समझना, अदरवाइज यहाँ पर चलो मैं दोबारा लिखता हूँ इसको, बड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा। ये मैं शुरुआत करता हूँ, देखो एक बार ध्यान से सुनना। एक तार होता है तो B integration of B D L equal to होता है एन इंटू आई, एक चालक तार के लिए है। अब यदि हम क्या करें, इस तरह से तार को लपेटें तो वास्तव में इसकी लंबाई कितनी होगी, वास्तव में चालक तार की लंबाई कितनी होगी, किसी भी वृत्त की लंबाई उसके परिधि के बराबर होता है। मतलब इसकी जो पूरी लंबाई है, ऐसा अपन कर दें तो पूरी लंबाई कितना हो जाएगा, टू पाई आर, क्योंकि वृत्त की परिधि ही वृत्त की लंबाई होती है। अब मैं बोल रहा हूं कि इसके इकाई लंबाई में एन फेरे लगाए गए हैं, तो इसमें इंटू एन को क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
तो बायो सेवर्ट के नियम को यहाँ, यहाँ पर बिगिनिंग से चेंज करना पड़ेगा, शुरुआत से ही। तो थोड़ा यहाँ पर अलर्ट रहना। यदि आप यहाँ पर बायो सेवर्ट के नियम को सीधा सीधा वैसे ही लिख दिए जैसे हम लिखते हैं तो पूरा गलत हो जाएगा। तो एक स्टेप उसको मैं दूसरे कलर से हाईलाइट करके लिख रहा हूं, वो हो जाएगा two pi R into N into I. अब आप नहीं भूलना, इसको मैं हाईलाइट कर दिया two pi R into N से। अब इसको ध्यान से समझना, क्यों मल्टीप्लाई किया। बायो सेवर्ट ने अपने नियम को एक चालक तार के लिए दिया था, लेकिन यहां पर चालक तार की संख्या कितनी हो जाएगी, इकाई लंबाई में एन फेरे, तो तार की लंबाई है टू पाई आर, तो टू पाई आर में फेरे कितने हो जाएंगे, two pi R into N. तो ये इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको शुरुआत से ही लिखना पड़ेगा, अदरवाइज फार्मूला गलत हो जाएगा। ठीक है, चलिए, जैसा भी मैं बिना उसको लिखे लिख रहा था तो फाइनल इक्वेशन नहीं आ रहा था। एक्चुअल में किसी भी फार्मूला का यदि आपको अंतिम समीकरण पता हो तो फिर आपसे गलती नहीं होगी, क्योंकि आप पकड़ लोगे कि फिर मिस्टेक कहां पर हो रहा है। अब इसको आगे सॉल्व करें तो बी बाहर आ जाएगा, यह हो जाएगा integration of D L equal to हो जाएगा mu naught into two pi R into N into I. अब तो दो लाइन का है, कुछ नहीं है। दैट इंप्लाइज बी को बाहर कर दिया तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एल हमेशा टू पाई आर होगा, तो हो गया टू पाई आर और ये हो जाएगा mu naught into two pi R into N into I, ये होगा। अब आप दोनों साइड से देखो, दोनों साइड से यहाँ पर क्या होगा, ये टू पाई आर ये वाले टू पाई आर के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो दोनों two pi R two pi R cancel होंगे, तब देयरफॉर तब हमको इसका वैल्यू कितना मिल जाएगा, B equal to mu naught into N into I. ये मैंने आपको डेरिवेशन करने के पहले बता दिया था कि इसका formula mu naught into N into I आएगा। ठीक है, तो इस तरह से देखो ये इसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला होगा, किसके कारण, टोराइड के कारण। तो ये है धारावाही टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। दो लाइन का है और कुछ नहीं है और बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमको पढ़ना है परिनालिका, इसको आप लिखो या स्क्रीनशॉट ले लो। फिर हम तीसरा application पढ़ते हैं परिनालिका। नेक्स्ट application है लंबी धारावाही परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र, जिसको हम बोलते हैं क्या, magnetic field due to a long current carrying solenoid. Topic है हमारा लंबी धारावाही परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र। लंबी धारावाही परिनालिका जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे magnetic field due to a long करंट कैरिंग सोलेनाइड, ये क्या होता है देखो, ये एम्पियर के परिपथी नियम का तीसरा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है परिनालिका। तो अभी मैंने आपको बताया कि परिनालिका होता क्या है। परिनालिका मैं आपको कंप्लीट एक्सप्लेन कर दिया। एक स्प्रिंग जैसा स्ट्रेट जो फॉर्म होता है उसको हम परिनालिका कहते हैं, इंग्लिश में सोलेनाइड बोलते हैं। तो हम उसको इस तरह से अभी अब शो नहीं करेंगे। अब यहाँ पर हम गणना करने के हिसाब से सैद्धांतिक चित्र बनाएंगे इसका, और ये इंटीग्रेशन के मेथड पर बेस्ड है, थोड़ा इसका बड़ा डेरिवेशन है, ध्यान से समझना। मैं पहले बना देता हूँ इस पर परिनालिका का। पहले हम चित्र बनाए, लंबी नली होती है इस तरह से परिनालिका, वो तो बहुत सक्रिय नली होती है, लेकिन यहाँ पर हम बड़ा बना देते हैं ताकि आपको एक्सप्लेन करते बने, बाकी इतना बड़ा नहीं होता ये। ये तो पूरा हम पाइप बना देते हैं यहाँ पर, वो सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए है। इस तरह से सिलेंड्रिकल फॉर्म, फॉर्म में होगा। ये इसका हम एक्सिस बना देते हैं, ये इसका एक्सिस है, और इस परिनालिका में तार की बाइंडिंग की गई है, लेकिन तार की बाइंडिंग को हम यहाँ पर शो नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उसको शो नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसमें तार इस प्रकार से लपेटा गया है। वो इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमको यहाँ पर बहुत से और वैल्यूज़ को दिखाना है, तो उसको हम शो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब इसमें हम ले लेते हैं एक इस तरह से बंद पृष्ठ। बंद पृष्ठ क्यों लेंगे भाई? क्योंकि हमको मालूम है कि एम्पियर का परिपथी नियम केवल बंद पृष्ठ के लिए लागू होता है। तो हमने एक बंद पृष्ठ ले लिया और इस बंद पृष्ठ का नाम हमने ले लिया ए बी सी डी, ये एक बंद पृष्ठ है, क्लियर। और ये सपोज वर्गाकार है और इसके प्रत्येक भुजा की लंबाई मान लो एल है, इस तरह से। तो अब इस बंद पृष्ठ पर हमको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है एम्पियर के परिपथी नियम की सहायता से। तो हम स्टार्ट कहां से करेंगे देखो, सबसे पहले हम इसमें स्टार्ट करेंगे, एम्पियर का परिपथी नियम हम नहीं लगाएंगे, पहले हम इसका स्टार्ट करेंगे। निश्चित समाकलन का एक प्रॉपर्टी होता है, maths वाले स्टूडेंट समाकलन में पढ़ते हैं, आगे पढ़ोगे, और बायो के स्टूडेंट को मैं यहीं पर एक्सप्लेन कर देता हूं। निश्चित समाकलन में क्या होता है कि हम किसी भी समाकलन को पार्ट पार्ट में हम ऐड करके शो कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैथमेटिकल लिखूं तो आपको समझ में आएगा। Integration of B D L, integration of B D L, इसको हम किस प्रकार से लिख सकते हैं। Total integration of B D L को चार पार्ट में बांट सकते हैं। पहले ए से लेके बी तक, जिसको हम लिखेंगे integration of B D L A to B ये लिखेंगे, प्लस अब हम चलेंगे बी से सी, तो integration of B to C B D L, ये प्रॉपर्टी है, मतलब टोटल इंटीग्रेशन को पार्ट पार्ट में हम ब्रेक कर सकते हैं। और पार्ट पार्ट में क्यों ब्रेक करेंगे आगे के स्टेप में आपको समझ में आ जाएगा। तो हो गया बी टू सी, अब चलेंगे सी टू डी, तो प्लस यहां पर लिख रहा हूं मैं integration of C to D B D L, ये होगा, और प्लस इंटीग्रेशन ऑफ ये हो गया सी टू डी, अब D to A, D to A B D L, ये हो जाएगा। तो मैं यहां पर बता रहा था देखो कि इस प्रकार से हम इसको क्या करते हैं, पार्ट पार्ट में, पार्ट पार्ट में उसको ऐड कर सकते हैं। ओके, चलिए अब हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करें तो क्या हो जाएगा, that implies integration of B D L equal, इसके वैल्यू को हम डॉट प्रोडक्ट के फॉर्म में हमको मालूम है A dot B equal to, ये हम फार्मूला जानते हैं, A dot B equal to होता है A B cos theta, A dot B equal to A B cos theta होता है, ये फार्मूला हम जानते हैं। इस प्रकार से इस फार्मूला को हम यूज करें तो यहाँ पर इसको क्या लिख सकते हैं, ए टू बी, इसको लिख सकते हैं B D L cos theta plus, आगे हम इसको लिख सकते हैं B to C B D L cos theta plus, इसको लिख सकते हैं C to D, C to D B D L cos theta plus, आगे इसको लिख सकते हैं D to A, D to A B D L cos theta. इस प्रकार से सबको हमने डॉट प्रोडक्ट के फॉर्म में चेंज कर दिया। अब इसको डॉट प्रोडक्ट के फॉर्म में चेंज करने के बाद हम इसके वैल्यूज को लिखते जाएंगे, थोड़ा ध्यान से समझना यहाँ पर, यहीं पर स्टेप में मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिख देता हूँ, सुनना ध्यान से। यहाँ पर जो कॉस थीटा का वैल्यू होगा वो जीरो होगा। क्यों जीरो होगा देखो, क्योंकि ए बी क्या है, अक्ष के समांतर है और हम अक्ष के सापेक्ष यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे हैं, तो चूंकि ए बी लाइन अक्ष के समांतर है तो यहाँ पर थीटा का वैल्यू जीरो होगा, यहाँ थीटा 90 होगा, यहाँ जीरो होगा, फिर यहाँ पर 90 होगा। इस प्रकार से इसके सभी के वैल्यू को हम बारी बारी से पुट करते जाएं तो क्या मिलेगा अपने को, देखो ये मिलेगा integration of B D L equal, ये होगा integration of A to B, A to B B D L cos zero plus, ये होगा B to C B D L cos 90 डिग्री होगा, वो लंबवत है। और प्लस यहाँ से क्या होगा, सी टू डी, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ही जीरो हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि ये जो सी डी लाइन है, ये सी डी लाइन परिनालिका के बाहर है। और एक इंपॉर्टेंट बात आप ध्यान रखना कि परिनालिका के बाहर कोई चुंबकीय क्षेत्र नहीं होता, जितना भी चुंबकीय क्षेत्र होता है वह परिनालिका के अंदर होता है। तो यहाँ पर वो जीरो हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से सुनना। ये जीरो हो जाएगा और ये डी एल कास जीरो और प्लस ये हो जाएगा डी टू ए, तो ये हो जाएगा बी डी एल कास 90। दो समांतर हैं, दो लंबवत हैं। इस प्रकार से आगे इसको देखो तो आगे आपको पता चलेगा ये पूरा जीरो हो गया कास 90 के कारण, ये पूरा जीरो हो जाएगा इस जीरो के कारण, ये पूरा जीरो हो जाएगा इस कास 90 के कारण। इस तरह से सिर्फ ये बचेगा। और आगे हम इसको लिख सकते हैं that implies integration of B D L equal, अब ये कास जीरो वन होता है तो हो जाएगा integration of A to B B D L, ये होगा। अब हम यहाँ पर लगाएंगे एम्पियर का परिपथी नियम। तो एम्पियर के परिपथी नियम से इतना काम करने के बाद लास्ट स्टेप में हम लगाएंगे एम्पियर का परिपथी नियम। तो एम्पियर का परिपथी नियम हम यहाँ पर अप्लाई करें तो एम्पियर के परिपथी नियम से इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये हो जाएगा बी और mu naught into N I. B D L equal to क्या होता है, म्यू नॉट और इंटू एन इंटू एल का मल्टीप्लाई होगा और आई। अब यहाँ पर एन इंटू एल का मल्टीप्लाई क्यों हुआ, ध्यान देना। जैसे अभी हमने यहाँ अभी इससे पहले वाले टोरॉइड में क्या किया था, two pi R into N का मल्टीप्लाई किया था, क्योंकि टू पाई आर क्या है, उसकी परिधि था और इकाई लंबाई में फेरों की संख्या एन था। लेकिन यहाँ पर हमने लंबाई को एल लिया हुआ है तो एन इंटू एल हो जाएगा, दैट इक्वल इसको हम इंटीग्रेशन करें तो बी बाहर हो जाएगा और integration of D L L हो जाएगा। अब देखो दोनों साइड से एल को यदि हम कैंसिल आउट करा दें तो दोनों साइड से जब एल को कैंसिल आउट कराएंगे तो बी इक्वल टू हो जाएगा mu naught into N I. इस तरह से हमारा जो फार्मूला होगा फाइनल इक्वेशन वो हो जाएगा B equal to mu naught into N I और यह इसका फाइनल इक्वेशन होगा, ये इसका फाइनल इक्वेशन होगा। और आप देखो कि अभी हमने यही फार्मूला डिराइव किया है, ये mu naught into N I. मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि परिनालिका और टोरॉइड के कारण फार्मूला सेम आता है। तो यह है भाई टोरॉइड और टोरॉइड ए परिनालिका और परिनालिका के लिए इस तरह से डिराइव होता है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धारावाही चालक पर बल, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धारावाही चालक पर बल, ये हमको समझना है क्या होता है।
ये मैं हाईलाइट कर दूं अपने टॉपिक को। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धारावाही चालक पर बल, force on current carrying conductor placed in uniform magnetic field. देखो क्या होता है, हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं ऑस्टेड के नियम से, ऑस्टेड के प्रयोग से, कि जब भी किसी धारावाही चालक पर कोई धारा प्रवाहित की जाती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये हम इस चैप्टर पर पढ़ रहे हैं। ये टॉपिक क्या कह रहा है कि मान लो हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र पहले से निर्मित है और उस चुंबकीय क्षेत्र में हम किसी धारावाही चालक को लेकर आते हैं, तो वो धारावाही चालक भी अपना एक चुंबकीय क्षेत्र निर्मित करेगा। एक चुंबकीय क्षेत्र पहले से है। चलिए मैं साथ में चित्र बनाते जाऊं तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। ये देखो, ये सपोज एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र है और इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक धारावाही चालक है। ये है धारावाही चालक। जब इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई धारावाही चालक पर यदि हम धारा प्रवाहित करेंगे, मान लो जो चुंबकीय क्षेत्र है हमारा, उसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या है, बी है। बी क्या है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र वाला क्षेत्र है, मतलब एक मैग्नेटिक फील्ड पहले से हमने डेवलप करके रखा है। उस मैग्नेटिक फील्ड में हम एक चालक को प्रवेश कराते हैं। ध्यान से समझना, ऐसे टॉपिक को समझने के लिए सिचुएशन ही इंपॉर्टेंट होता है। कई बार होता क्या है, कई बार हम लोग सिचुएशन समझे नहीं रहते और फार्मूला याद कर लेते हैं। यही physics को डिफिकल्ट बनाता है। physics के डिफिकल्ट लगने का जो सबसे बड़ा कारण है वो यही है कि विदाउट एनी सिचुएशन हम फार्मूला रट्टा मार लेते हैं कि भाई ये बल बराबर F equal to I L B sine theta होता है। कब होता है, कैसे होता है, किस कंडीशन में होता है, थीटा क्या कोण है, कौन क्या है, ठीक से नहीं पता। यही कुछ वजह है जिसके कारण हमको वो कठिन लगता है और आगे चल के हमको यदि किसी न्यूमेरिकल्स में उसको अप्लाई करना होता है तो बड़ी परेशानी हो जाती है। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट है सिचुएशन को समझना, कंडीशन को समझना कि जो भी मैं पढ़ रहा हूँ वो किस कंडीशन पर अप्लाई होता है। तो चित्र बनाते समय आपको उसको बहुत ध्यान से समझना चाहिए। ये जो व्हाइट कलर से मैंने लाइनिंग किया है वह एक समान चुंबकीय क्षेत्र है जो पहले से निर्मित है। अब इस चुंबकीय क्षेत्र में ये हमने एक धारावाही चालक लाया और इसमें मान लो धारा प्रवाहित हो रही है आई, इसमें हम आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं ये। तो अब क्या करेगा, ये अपना खुद का चुंबकीय क्षेत्र भी निर्मित करेगा। भाई एक चुंबकीय क्षेत्र पहले से था, लेकिन चालक भी चुंबकीय क्षेत्र निर्मित करेगा कि हमको मालूम है किसी चालक पर धारा प्रवाहित करने से वो अपना चुंबकीय क्षेत्र निर्मित करता है। तो यहाँ पर यह जो चुंबकीय क्षेत्र निर्मित करेगा, यह चुंबकीय क्षेत्र ये होगा।
यह एक चुंबकीय क्षेत्र है। अब ये जो चुंबकीय क्षेत्र निर्मित करेगा इसकी अपनी भी तीव्रता होगी, तो दोनों चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के बीच का जो परिणामी बल है उस परिणामी बल का जो मान है वो ये है जो मैं ब्लू कलर से ड्रा किया, और ये परिणामी बल का मान मान लो F है। ये दोनों चुंबकीय क्षेत्र के बीच का परिणामी बल है, और ये पहले क्षेत्र के साथ में जो परिणामी है ये मान लो थीटा कोण बनाता है। मान लो यह इसके साथ में थीटा कोण बनाया हुआ है इस तरह से। तो ये कॉन्सेप्ट कहता क्या है, अब हम एक एक करके देखें कि यहां पर ये जो लगने वाला बल है वो उसका मान कितना होगा। तो इसमें यह बताया गया पहला कि इस पर लगने वाला जो बल है पहला F प्रोपोर्शनल टू होता है I। ये प्रयोगों से पाया गया कि जितना अधिक मात्रा में हम धारा प्रवाहित करेंगे उस बल का मान उतना ही अधिक होगा। दैट मीन्स बल प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है, F प्रोपोर्शनल टू I। दूसरा F proportional to L। L यहां पर क्या है, इस धारावाही चालक की लंबाई है। मान लो इस धारावाही चालक की लंबाई क्या है, L है, जो चुंबकीय क्षेत्र में है। धारावाही चालक तो अनंत लंबाई का है, धारावाही चालक अनंत लंबाई का है, लेकिन चुंबकीय क्षेत्र में जो धारावाही चालक है उसकी लंबाई मान लो L है। तो F प्रोपोर्शनल टू L मतलब चालक की लंबाई के समानुपाती होगा। तीसरा उन्होंने बताया कि यहां पर जो बल है वह उसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के भी समानुपाती होता है। मतलब जो चुंबकीय क्षेत्र पहले से वहां पर निर्मित है उस चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के समानुपाती होता है, तो F प्रोपोर्शनल टू B होगा। और चौथा जो फैक्टर है वो है F proportional to sine theta. F proportional to sine theta मतलब पहले चुंबकीय क्षेत्र के साथ में परिणामी बल जो कोण बनाता है उस कोण के ज्या के, साइन मतलब ज्या के समानुपाती होता है। तो ये चार चीजों के समानुपाती होता है। अब यदि इन चार चीजों को मिला दिया जाए तो देयरफॉर इनको मिलाने पर हमको जो रिलेशन मिलेगा वो मिलेगा F proportional to I L B sine theta. तो F proportional to I L B sine theta इसका फार्मूला होता है। यहां पर यदि हम फोर्स कांस्टेंट को वन ले लें, न्यूटन ने बल नियतांक को इकाई लिया था तो जनरली हम बल नियतांक को इकाई ही लेते हैं, तो बल नियतांक को यदि हम इकाई ले लें तो उस कंडीशन में इसका वैल्यू हो जाएगा F equal to I L B into sine theta. ये है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में विरुद्ध धारावाही चालक पर बल, ये इसका फाइनल इक्वेशन है।
अब यहाँ पर कुछ और हम डिस्कस करें तो और डिस्कशन ये कर सकते हैं कि चूंकि यहाँ पर क्या आया है, साइन थीटा आया हुआ है, एल बी साइन, तो आई तो क्या है, अदिश राशि है, और एल और बी इसको यदि हम साइन थीटा के फॉर्म में, क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखें तो हमको ये mathematics में वेक्टर अलजेब्रा से पता है कि A cross B equal to होता है A B sine theta, A cross B equal to A B sine theta होता है, ये हम जानते हैं। मतलब दो सदिशों का जो सदिश गुणा होता है वह ए बी साइन थीटा होता है। तो यहाँ पर एल बी साइन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, एफ इक्वल आई कांस्टेंट को हमने बाहर लिख दिया, तो इसको लिख सकते हैं एल क्रॉस बी, इस प्रकार से भी इसको लिखा जा सकता है। तो यहाँ पर हम लंबाई और उसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का दिशा का क्रॉस प्रोडक्ट भी लिख सकते हैं। इस प्रकार से इस फार्मूला को हम क्या लिख सकते हैं, F equal to I L cross B, इस फॉर्म में भी इसको लिखा जा सकता है। Okay, F equal to I into L cross B. समझ में आ गया सबको ये? हम्म, चलिए ये फार्मूला आप याद रखना, इसका आगे बहुत यूज होने वाला है, न्यूमेरिकल भी इंपॉर्टेंट है इसमें। नेक्स्ट टॉपिक, लारेंज बल। अब देखो, लारेंज एक साइंटिस्ट का नाम है और इनका फोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके फोर्स को इनके नाम से ही लारेंज बल के रूप में जाना जाता है। तो लारेंज बल क्या होता है? लारेंज बल भी इसी सिचुएशन का फोर्स है, इसी सिचुएशन का फोर्स है। मतलब लारेंज नाम के साइंटिस्ट ने यह बताया कि यदि कोई धारावाही चालक किसी चुंबकीय क्षेत्र पर रखा हो तो वहां पर जो फोर्स लगता है वही लारेंज बल है। लेकिन उन्होंने क्या किया, ये जो फार्मूला हम पढ़े हैं इस फार्मूला में धारा है और चालक तार की लंबाई है। तो लारेंज ने क्या किया, धारा को वहां से हटाया और उसके जगह में आवेश उन्होंने लाया और लंबाई के जगह में उन्होंने वेग लाया। तो ये दो वेरिएबल को वहां से चेंज किया और दोनों वेरिएबल को चेंज करने के बाद उन्होंने जो नया फार्मूला इंट्रोड्यूस कराया उस फार्मूला को उन्होंने लारेंज बल बोला। ठीक है, लारेंज बल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हम कल के क्लास में साइक्लोट्रॉन पढ़ने वाले हैं और साइक्लोट्रॉन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वहां पर लारेंज फोर्स का यूज होगा, तो हमको एक बार उसको ध्यान से समझना है। आज जो पढ़ा रहा हूँ उसका बहुत सा बेसिक आपको कल के क्लास में काम आएगा, साइक्लोट्रॉन में काम आएगा, धारा मापी में काम आएगा, ये सब जगह आपको वो काम आने वाला है। इसलिए आज का जो क्लास है उसमें जो बेसिक छोटे-छोटे फार्मूले बता, बताए जाएंगे वो कल के क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से समझना और कल आप तैयार करके भी आना। पहले से आपको बता दिया कि तैयार भी करके आना। तो लारेंज बल होता क्या है, देखो अभी हमने पढ़ा है F equal to I L B into sine theta, ये हमने पढ़ा है। अब चूंकि हमको पता है चूंकि ये बात हमको पता है कि धारा I बराबर क्या होता है, आवेश बटे समय। धारा I बराबर आवेश बटे समय, आवेश प्रवाह की दर को हम धारा कहते हैं। और उसके बाद यदि हम तथा L का मान निकालना चाहें, L तो लंबाई, वेग बराबर होता है दूरी बटे समय, वेग बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी बराबर वेग गुणी समय होता है। तो L को हम क्या लिख सकते हैं, V इंटू टी लिख सकते हैं। इस प्रकार से ये I का वैल्यू और L का वैल्यू, ये दोनों वैल्यू को यहाँ पर पुटअप किया जाए तो वहाँ पर पुटअप करने के बाद देयरफॉर हम इसको क्या लिख सकते हैं, F इक्वल I का वैल्यू हो जाएगा Q अपॉन T और इंटू L का वैल्यू हो जाएगा V इंटू T और into B sine theta, into B sine theta ये हो जाएगा। अब यहाँ से दोनों T को हम कैंसिल आउट करा दें तो देयरफॉर यहाँ पर हो जाएगा F equal to Q V B sine theta, और ये Q V B sine theta जो फार्मूला आया, इसी फार्मूला को हम लॉरेंज बल कहते हैं। इसी फार्मूला को हम लॉरेंज बल के नाम से जानते हैं, ये लॉरेंज बल कहलाता है। और इसका यदि हम वेक्टर फॉर्म लिखें, ठीक है, तो वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में इसको हम लिखें तो क्या लिख सकते हैं, F इक्वल टू Q और V B साइन थीटा को लिख सकते हैं हम V क्रॉस B। तो F equal to Q into V cross B, इसको हम वेक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं। B क्रॉस B भी लिख सकते हैं, सामने माइनस हो जाएगा, वो डायरेक्शन पर डिपेंड करता है, डायरेक्शन चेंज होने पर निगेटिव साइंस हो जाएगा क्योंकि वो वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये कहलाता है लॉरेंज फोर्स, और लॉरेंज फोर्स भी आपको याद रखना है। कभी भी हम लॉरेंज फोर्स बोलें तो तुरंत आपको बताना है Q बराबर F बराबर Q V B sine theta. बिल्कुल क्लास यूट्यूब पर डेली होती है, हमारा क्लास यूट्यूब पर डेली होता है। आप यूट्यूब पर ही पढ़ के अपना पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस पूरा कर सकते हैं और आप अपने बोर्ड में जितना मार्क्स चाहे ला सकते हैं। बहुत से बच्चे मुझे फ़ोन करते हैं कि सर आपका application पर क्लास लेना है, क्या प्राइस है? भाई इलेवन ट्वेल्थ का स्कूल लेवल का हम यूट्यूब पर ही फ्री पढ़ाते हैं आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस, उसका हमारे application में कोई क्लास नहीं है। हाँ, आपको NEET आईआईटी JEE का क्लास करना है तो आपको application से क्लास लेना पड़ेगा। इलेवन ट्वेल्थ के लिए हमारा कोई क्लास application पर नहीं है, वो हम आपको हंड्रेड परसेंट यूट्यूब पर ही पढ़ाते हैं, क्योंकि हमको मालूम है कि इलेवन ट्वेल्थ का पढ़ने वाला स्टूडेंट हम उस अंतिम बच्चे तक हेल्प करना चाहते हैं जो फी पेड करने के कंडीशन में बिल्कुल भी नहीं होते।
तो हम हम कंप्लीट यूट्यूब पर ही पढ़ाते हैं। इसमें कोई आप ज़रा सा भी आप इसमें संशय मत रखो कि आपका यूट्यूब पर कोर्स पूरा नहीं होगा। और यदि किसी कारण से लाइव क्लास ज्वाइन नहीं कर सकते, यदि उस समय आपकी कोई और क्लास हो, स्कूल हो, जो भी हो, तो वहाँ पर आप फिर बाद में रिकॉर्डेड देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं। केमिस्ट्री का भी क्लास चल रहा है, केमिस्ट्री का क्लास अब मॉर्निंग में हो रहा है, eight to nine eleventh class और nine to ten twelfth class. और केमिस्ट्री का भी क्लास अब सप्ताह में तीन दिन नहीं, रेगुलर मिलेगा आपको। केमिस्ट्री का क्लास भी आपको रेगुलर मिलेगा, केमिस्ट्री का क्लास भी आपको रेगुलर मिलेगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर हम बात करें। ये अगला टॉपिक है हमारा दो समांतर विद्युत धारावाही चालकों के बीच बल। इसमें से कई बार न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसका डेरिवेशन पूछा जा चुका है, NEET में इसमें से दो तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। दो समांतर धारावाही चालकों के बीच में बल, तो दो समांतर धारावाही चालकों के बीच में बल क्या होता है ये हमको समझना है। तो दो समांतर धारावाही चालक होता क्या है ये हमको सबसे पहले समझना है। तो देखो यहाँ पर दो समांतर धारावाही चालक का मतलब इस तरह से है, ये दो समांतर धारावाही चालक है जो एक दूसरे के पैरेलल है। दो समांतर धारावाही चालक है, देखो ये दो समांतर विद्युत धारावाही चालकों के बीच के बल, ये सपोज चालक नंबर फर्स्ट है और ये सपोज चालक नंबर सेकंड है। सिचुएशन को बहुत ध्यान से समझना। अभी मैंने आपसे डिस्कस किया है कि बिना सिचुएशन के physics में फार्मूला डिराइव करना या याद करना बिल्कुल किसी भी काम का नहीं है। इसलिए सबसे पहले हम चित्र बनाते हैं। किसी भी टॉपिक को समझाने से पहले हम चित्र क्यों बनाते हैं? ताकि आपको पूरा सिचुएशन प्रॉपर समझ में आए, ठीक है। तो ये देखो, ये चालक नंबर फर्स्ट है, ये चालक नंबर सेकंड है। अब यदि समझो हम इसमें आई धारा प्रवाहित करते हैं, सपोज पहले चालक में I one धारा प्रवाहित करते हैं, मान लो I one, तो पहले चालक में I one धारा प्रवाहित करेंगे तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। नेचुरली जब हम किसी चालक में धारा प्रवाहित करेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। ये मैं इस तरह से लाइन से शो कर रहा हूं, ये चुंबकीय क्षेत्र है। अब यहां पर आप देख रहे हो कि जब पहले चालक में चुंबकीय क्षेत्र धारा प्रवाहित करेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा और उस चुंबकीय क्षेत्र में दूसरा चालक आ जाएगा। तो दूसरा चालक यहां पर आ गया और दूसरे चालक में मान लो हमने आई टू धारा प्रवाहित किया हुआ है, यह भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा।
जितने चालक होंगे उतने ही चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होंगे, तो दूसरा चालक भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। तो दोनों चालक का जो चुंबकीय क्षेत्र है वह आपस में कितना परिणामी बल निकाल लगाएगा, उस बल का हमको यहाँ पर गणना करना है। हमारे टॉपिक का हेडिंग यही है, दो समांतर विद्युत धारावाही चालकों के बीच बल। दो समांतर विद्युत धारावाही चालक हैं और दोनों के चुंबकीय क्षेत्र के कारण कितना बल लगेगा, इसका हमको गणना करना है। ठीक है, अब यहाँ पर हम मान लेते हैं कि मान लो दोनों चालकों के बीच, मान लो दोनों चालकों के बीच की दूरी मान लो d है, ये हमने दोनों चालकों के बीच की दूरी मान लिया। अब हम गणना करते हैं स्टार्ट कि बल की गणना हम कैसे करेंगे। बल की गणना हम कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले हम देखें कि पहले चालक में, फर्स्ट चालक में, चालक एक में धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चालक, धारा नहीं, चालक, चालक फर्स्ट, ये मैंने फर्स्ट कहा, चालक फर्स्ट में I one धारा, I one धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, चालक फर्स्ट में I one धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, और उस चुंबकीय क्षेत्र का मान हो जाएगा B equal to mu naught upon four pi two I, two I one upon D. ये हमने बायो-सावर्ट के नियम के प्रथम एप्लीकेशन में पढ़ा है कि किसी धारावाही चालक से, किसी धारावाही चालक से d दूरी पर स्थित किसी चालक पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तो ये हमने पढ़ा है B equal to mu naught upon four pi two I one upon D. अब अभी हमने ये पढ़ा है कि यदि किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी दूसरे धारावाही चालक को लाया जाए तो दूसरे धारावाही चालक पर बल लगता है, तो उस पर कितना बल लगता है ये हमने अभी पढ़ा है। तो ये हम लिखें, इसलिए चालक दो पर, इसलिए चालक टू पर लगने वाला बल, चालक टू पर लगने वाला बल, तो चालक टू पर लगने वाला बल कितना हो जाएगा, F इक्वल टू होता है I L B sine theta. तो उसमें धारा कितना प्रवाहित हो रहा है, आई टू, और L ये उसकी लंबाई ले लिए, और B इसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, और यहाँ पर थीटा 90 डिग्री होगा।
थीटा 90 डिग्री इसलिए होगा क्योंकि जब चालक समांतर होते हैं, जब चालक समांतर होते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र परस्पर लंबवत होता है। ध्यान से एक एक वर्ड सुनते जाओ। चालक जब समांतर होते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र परस्पर लंबवत होते हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र परस्पर लंबवत हो गए तो उनके बीच 90 डिग्री का एंगल बनेगा, तो यहाँ पर जो साइन थीटा होता है वो 1 हो जाएगा, साइन 90 1 हो जाएगा, ये होगा। दैट इंप्लाइज, अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो दैट इंप्लाइज एफ इक्वल ये हो जाएगा आई टू इंटू एल और बी, तो बी का मान जो हम यहाँ पर निकाल के रखे हैं mu naught upon four pi two I one upon D, mu naught upon four pi, mu naught upon four pi two I one upon D, इस वैल्यू को हमने वहां पर पुटअप कर दिया। क्लियर? दैट इंप्लाइज, आगे इसको सिंप्लीफाई करें, एफ इक्वल टू, इसको मैं पहले लिख देता हूं कांस्टेंट को, mu naught upon four pi हो जाएगा और ये हो जाएगा two I one into I two into L upon D. ये दो समांतर धारावाही चालक पर लगने वाला बल का फार्मूला होगा, ये फाइनल इक्वेशन होगा। लेकिन यहाँ पर हम एक कंडीशन अप्लाई करें, वो कंडीशन ये है कि यदि चालक तार की लंबाई एक हो, यहाँ पर हम कंडीशन अप्लाई करें कि यदि L इक्वल टू इकाई हो, मतलब चालक तार की लंबाई इकाई हो, तो L को वन लिख सकते हैं। देयरफॉर उस कंडीशन में उनके बीच लगने वाला बल F इक्वल टू हो जाएगा mu naught upon four pi two I one into I two upon D, two I one into I two upon D, ये हो जाएगा उनके बीच F equal to mu naught upon four pi two I one into I two upon D. तो ये दो समांतर धारावाही चालक पर लगने वाला बल है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फार्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये फार्मूला न्यूमेरिकल्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आगे तो आपको काम आएगा ही आएगा। ओके, तो लिख लीजिए इसको और या स्क्रीनशॉट ले लीजिए ये। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक है लूप पर बल आघूर्ण। लूप पर बल आघूर्ण भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कल जब हम पढ़ेंगे टॉपिक हमारा धारा मापी वगैरह पढ़ेंगे तो इसमें आपको बहुत काम आना है। लूप पर बल आघूर्ण, तो पहले तो मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूं कि लूप क्या होता है। वैसे मैं एक दिन आपको बताया था, लूप का मतलब होता है इस तरह का कोई, मान लो हमने ये आयताकार ये टुकड़ा ले लिया, चालक तार ले लिया, इस पर हम धारा प्रवाहित करें, ये लूप कहलाता है। या सर्कुलर भी ले लिया, ये इस पर धारा प्रवाहित किया, ये लूप कहलाता है। मतलब लूप का मतलब होता है सर्कुलर, रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप का यदि हमारे पास कोई चालक तार है और जब उसमें धारा प्रवाहित किया जाता है तो वो क्या कहलाता है, लूप कहलाता है। तो लूप पर बल आघूर्ण का हमको यहाँ पर स्टडी करना है। तो लूप पर बल आघूर्ण एक्चुअल में होता क्या है, देखो यहाँ सबसे पहले हम चुंबक के दो ध्रुव कंसीडर कर लेते हैं इस तरह से। देखो यहाँ पर मैग्नेट के दो पोल हैं, एक नॉर्थ पोल और दूसरा साउथ पोल। ये दो मैग्नेट के पोल नहीं है, ध्यान रखना, ये एक ही मैग्नेट है और ये मैग्नेट क्या है, हारसू मैग्नेट है, मतलब क्या है, नाल चुंबक है। नाल चुंबक मतलब इस तरह से जो घोड़े की नाल आपको मालूम है, इसका बैक साइड जो है वो पीछे से ज्वाइंट है। कई बार इसको हम गलत तरीके से समझ लेते हैं, कई लोग मिसकॉन्सेप्शन इसमें ये पाल लेते हैं क्या कि ये दो चुंबक ऐसे हैं जिसके नॉर्थ और दो अलग अलग चुंबक हैं समझ लेते हैं। तो दो अलग अलग चुंबक नहीं है, ध्यान रखना, ये एक ही चुंबक है, एक ही चुंबक के ये नॉर्थ पोल साउथ पोल है, दोनों के पोल आपको दिख रहे हैं सामने और पीछे से वो जुड़ा हुआ है, क्योंकि दंड चुंबक इस तरह से पीछे से जुड़ा हुआ होता है। और सामने को क्या है, इसको देखो अवतल हमने कटिंग किया हुआ है। अवतल कटिंग करने का कारण क्या है कि अवतल कटिंग करने से यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र बनता है वह चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, सर्कुलर बनता है और उसमें बल रेखाएं त्रिज्यी होती हैं, त्रिज्यी मतलब रेडियल होती हैं और इसके कारण वो लंबवत होती हैं। लंबवत रखने का फायदा यह है कि साइन 90 को हम 1 ले लेते हैं, यदि लंबवत ना हो तो फिर साइन का वैल्यू पुट करना पड़ेगा, इसलिए क्या होता है चुंबक के ध्रुव को अवतल काटा जाता है। अब ये चुंबक के ध्रुव को जो अवतल काटा गया है उसके बीच में मान लो यहाँ पर कोई ये लूप रखा हुआ है, ये है लूप, यहाँ पर ये लूप है और इस लूप पर धारा प्रवाहित की जा रही है। इस लूप पर मान लो धारा प्रवाहित की जा रही है, इस पर प्रवाहित धारा का मान मान लो आई है, आई धारा हम इस लूप पर प्रवाहित कर रहे हैं। जैसे ही हम इस पर लूप पर धारा प्रवाहित करेंगे तो इसमें बल युग्म उत्पन्न होगा और बल युग्म का जो दिशा होगा ये इस प्रकार से होगा, एक बल युग्म इधर होगा और दूसरा बल युग्म इधर होगा और ये दोनों बल युग्म क्या करेंगे, इसको रोटेट करेंगे। मोटर के घूमने का सिद्धांत यही है और इस तरह से इस बल युग्म के कारण ये अपने एक्सिस पर ये घूमने लगता है। मोटर इसी तरह से रोटेट होता है, ये हमेशा ध्यान रखना, मोटर ऐसे घूमता है। तो मान लो इसकी लंबाई L है और चौड़ाई मान लो B है, इस प्रकार से हमने इसकी लंबाई चौड़ाई को L और B ले लिया और क्षैतिज के साथ में मान लो ये लगने वाला बल है यहाँ पर टार्क, वो मान लो क्या बनाता है, थीटा कोण, ये बल है, बल F है। तो यहाँ पर हमको इसी का गणना करना है कि वास्तव में जब हम किसी, जिसको आर्मेचर कहा जाता है, आगे चल के आप इसको आर्मेचर कहोगे, पंखा, कूलर का मोटर, कोई भी मोटर जो घूम रहा है वो सब इसी टार्क के कारण घूम रहा है, इसी बल आघूर्ण के कारण घूम रहा है। तो बल आघूर्ण ही वो चीज़ है जो मोटर को घुमाता है, इसलिए आगे चल के जब मोटर, डायनेमो ये सब पढ़ेंगे वो काम आने वाला है। तो इस तरह का सिचुएशन होता है यहाँ पर, और यहाँ पर बल युग्म का आघूर्ण कार्य करता है। तो यहाँ पर देखो बल युग्म का आघूर्ण का मान कितना होगा, यहाँ पर हम देखें तो बल युग्म का आघूर्ण टा बराबर, इसलिए बल आघूर्ण, जिसको हम इंग्लिश में टार्क कहते हैं, टार्क, ये जो टा होता है इक्वल टू होता है बल गुणित दोनों के बीच की लंबवत दूरी। तो टा बराबर बल ये हो गया एफ और इनटू दोनों के बीच की जो लंबवत दूरी है। तो देखो दूरी तो वास्तव में क्या है यहाँ पर एल है, लेकिन जब लंबवत दूरी लेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर इस पर लंब डालेंगे और उसके बीच की लंबवत दूरी, तो ये बी साइन थीटा के बराबर होता है। ये होता है बी साइन थीटा के बराबर, बी साइन थीटा उसका साइन घटक होता है। तो यह होता है, या ऐसे भी आपको इलेवंथ क्लास से पता होगा, tau equal to F D cos theta, F D sine theta होता है, एफ डी साइन थीटा इसका फार्मूला होता है। दैट इंप्लाइज, आगे हम इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा टाई इक्वल टू, अब देखो बल का मान, बल का मान अभी हमने पढ़ा है I L B sine theta, तो हो जाएगा आई, आई इसमें धारा प्रवाहित कर रहे हैं, एल लंबाई, बी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, और साइन थीटा 90 होने के कारण 1 हो चुका है क्योंकि चुंबक के ध्रुव को अवतल काटा गया है, तो उसको नहीं लिखेंगे। तो I L B किसका वैल्यू हो गया, ये एफ का, और ये हो जाएगा बी इंटू साइन थीटा। अब यहाँ पर एक नई बात ध्यान रखना कि चूंकि यहाँ पर हमने केवल एक तार दिखाया है, लेकिन मान लो यहाँ पर फेरों की संख्या एन हो, इस तरह से हम ऐसा फेरों की संख्या उसमें शो कर सकते हैं कि मान लो इसमें एन फेरे लगाए गए हैं, ऐसे हम इसमें बहुत से तार लपा-, लपेट सकते हैं, क्योंकि जब आर्मेचर बनाया जाता है तो ऐसे तार की बाइंडिंग की जाती है। ये इसमें बहुत से तार हम ऐसे लगा सकते हैं। तो मान लो इसमें क्या किया है, एन बार तार को लपेटा गया है, तो जब एन बार इसमें तार को लपेटा जाएगा तो यहाँ पर एन का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ये सामने एन, तो एन क्या है यहाँ पर फेरों की संख्या है। दैट इंप्लाइज, अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो क्या क्या लिख सकते हैं, ध्यान देना। यहाँ पर ये लंबाई है और ये क्या है, चौड़ाई है, ये लंबाई है और चौड़ाई है, और लंबाई गुणी चौड़ाई क्या होता है, क्षेत्रफल होता है। इस प्रकार से लंबाई गुणी चौड़ाई क्षेत्रफल होने के कारण अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, टाई इक्वल टू एन लिख लिया फेरों की संख्या, और लंबाई गुणी चौड़ाई को मैंने क्षेत्रफल लिख लिया क्या, ए। ए यहाँ पर अब क्षेत्रफल है किसका, इस लूप का, जो यहाँ पर लूप यूज किया गया है उसका क्षेत्रफल है। तो एन ए और ये हो जाएगा बी और into I, sorry N I A B, I को लिखना भूल गया, एन के बाद हम लिखेंगे I, N I A B sine theta. तो tau equal to N I A B sine theta, ये इसका वैल्यू हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, अब आगे इसको देखो कि एन और आई यहाँ पर कांस्टेंट है, ये तो ऐसे फाइनल इक्वेशन है इसका, ये फाइनल इक्वेशन आप इस तरह से इसको लिख सकते हो, tau equal to N I A B sine theta ये है। अब आगे जब हम इसको देखें तो दैट इंप्लाइज टा बराबर एन इंटू आई, और चूंकि ए और बी दोनों सदिश राशि हैं तो इसको हम लिख सकते हैं ए क्रॉस बी, ये इसका वेक्टर फॉर्म हो जाएगा। और चूंकि बल आघूर्ण सदिश राशि है तो टा पर भी हम वेक्टर लगा सकते हैं। इस प्रकार से क्या है, एक सदिश राशि है और ये है बल आघूर्ण। इस फार्मूला को आप याद रखना। देखो मैं बार बार आपको याद दिला रहा हूँ, आज जितना भी फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ ये सब आप तैयार नहीं करोगे तो अगला क्लास समझ में नहीं आएगा। ओ साइन ए वन हो गया था, वो एफ का साइन वन हो गया है, एफ का साइन वन हो गया है भाई। दो साइन थीटा है यहाँ पर, ये साइन थीटा अलग है, वो साइन थीटा अलग है। ये साइन थीटा तो यहाँ का साइन थीटा है, ये वाला साइन थीटा है, हो गया। चलिए इसके बाद दो नियम अपने को समझना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें पहला है फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम। मैं आप लोग को शुरुआत में बोला था इसको जहां जरूरत पड़ेगा वहां पर एक्सप्लेन करूंगा। तो अब जरूरत है इसका कहां पर, जब लारेंज बल हम जब हम लारेंज बल की बात करेंगे तो लारेंज बल में जो बल की दिशा है उसको बताने के लिए फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम का जरूरत पड़ता है। तो यहाँ पर तो मैं हाथ का फिगर नहीं बना रहा हूँ, देखो मैं अपने हाथ से अपनी हथेली से आपको इस प्रकार से बता रहा हूँ, सुनो। और आप लोग को बहुत मालूम है, आसान है। अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका, ये अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका को यदि हम इस तरह से फैलाएं कि तीनों क्या है परस्पर लंबवत हों, अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका को हम इस प्रकार से फैलाएं कि तीनों परस्पर लंबवत हो, तो उस कंडीशन में यहाँ पर मैं लिखते जाता हूँ आपको, उसमें अंगूठा जो होता है, अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी, अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी जो होता है वह धारा की दिशा को या धन आवेश की के गति, और तीसरा मध्यमा जो है वह सॉरी तर्जनी जो है क्षेत्र की दिशा को, तर्जनी क्षेत्र की दिशा को, और मध्यमा जो है वह धारा जिसे हम कहेंगे धन आवेश के गति की दिशा, धन आवेश की गति की दिशा को प्रदर्शित करता है। तो यहां पर क्या है देखो, अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी क्षेत्र की दिशा को और मध्यमा धारा या धन आवेश की गति की दिशा को प्रदर्शित करता है। यह कहलाता है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। यदि बाएं हाथ के अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा को इस प्रकार फैलाया जाए कि तीनों परस्पर लंबवत हों, तो अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी क्षेत्र की दिशा को और मध्यिका जो है वह धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। ये होता है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। अब इसको याद रखने का तरीका यह है, कि कभी-कभी हमको इसमें कंफ्यूजन हो जाता है, दूसरे को दूसरे जगह में, दूसरे का दूसरे जगह में हम लिख डालते हैं। तो इसको याद करने का कुछ हमने टेक्निक बनाया है, वो आपसे शेयर करते हैं, ध्यान से समझना। ये तीनों में सबसे ज़्यादा ताकतवर अंगूठा है। यदि अंगूठा, तर्जनी और मध्यिका की तुलना करें तो सबसे ज़्यादा बल अंगूठे में होता है। आपको मालूम है किसी जगह पिन अपने को अंदर डालना हो या कोई बल लगाना हो तो हम अंगूठा से लगाते हैं, अंगूठा ताकतवर है। तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि अंगूठा जो है वह बल की दिशा को प्रदर्शित कर रहा है, अंगूठा बल की दिशा को प्रदर्शित कर रहा है। और तर्जनी क्या है, क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित कर रहा है। तर्जनी क्षेत्र की दिशा को कहने का मतलब क्या हुआ कि देखो, हम किसी भी जब क्षेत्र को दिखाते हैं, किसी भी आदमी को जब हम फील्ड दिखाते हैं, इधर देख उधर देख, तो इस उंगली का उपयोग करते हैं। वो याद रखने का तरीका है कि क्षेत्र को दिखाने के लिए, फील्ड को दिखाने के लिए हम तर्जनी उंगली का यूज करते हैं, ऐसा उंगली दिखाते हैं। तो याद रख सकते हो कि तर्जनी क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करेगा, तो कंफ्यूजन आपको कभी नहीं होगा। तो आपको कंफ्यूजन कभी नहीं होगा जब आप ऐसा याद करोगे। और उसके बाद बच गया मध्यमा, तो जरूरत क्या है उसको याद करने का। तीसरा तो धारा होता है या धन आवेश की गति की दिशा होता है, वो अपने आप सो होगा। तो ये कहलाता है, ये कहलाता है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, बल, क्षेत्र, धारा। मैं ऐसे याद रखता हूं उसको। सबसे ताकतवर अंगूठा तो बल, क्षेत्र दिखाना है तो ये उंगली तो तर्जनी क्षेत्र, और उसके बाद तीसरा है धारा। तो एक बार मैं कथन को रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनना। यदि बाएं हाथ के अंगूठिया, अंगूठा, तर्जनी तथा मध्यमा को इस प्रकार फैलाया जाए कि तीनों परस्पर लंबवत हों, तो अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी क्षेत्र की दिशा को और मध्यिका धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। ठीक है, अब देखो, अब देखो इसके बाद नेक्स्ट नियम है दाएं हाथ की हथेली का नियम, right hand palm rule. Right hand palm rule क्या होता है, देखो यहां पर भी वैसी ट्रिक्स से हम याद कर सकते हैं। अब यहां पर अंगूठा हट गया, हथेली आ गया, अंगूठा हट गया, हथेली आ गया। तो सबसे पहले मैं यहां पर हथेली ही लिख दूं, हथेली। उसके बाद लिखना उंगलियां, सभी उंगलियां। अब सभी उंगलियों में तर्जनी भी शामिल है। और तीसरा है ये आ, हथेली की दिशा, उंगलियों की दिशा, और अब अंगूठा भी रहेगा, सॉरी अंगूठा भी रहेगा, लेकिन उसका रोल बदल जाएगा। अब क्या रोल बदलेगा देखो, अब बताओ तीनों में सबसे ज्यादा ताकत किसके पास होगा? हथेली और उंगलियां और अंगूठा में सबसे ज्यादा ताकत किसके पास होगा? नेचुरली हथेली के पास होगा। जब आप किसी को धक्का देते हो, आप किसी को पुश करते हो, तो हथेली से पुश करते हो।
हथेली से पुश करते हो। किसी भी चीज को आपको धक्का देना हो तो नो डाउट आप पाम से करते हो, हथेली से करते हो। तो हथेली से करते हो तो अब इसका रोल हो गया बल। अब ये बल की दिशा को बताता है, मतलब हथेली मतलब ऐसा, हथेली ऐसा काम नहीं करता, हथेली ऐसे काम नहीं करता, हथेली लंबवत आगे काम करता है, मतलब वो समझ गए डायरेक्शन ऐसा होता है हथेली, ठीक है। तो हथेली बल की दिशा को, उंगलियों में तो तर्जनी शामिल है भाई, एक उंगली का हो चाहे चारों उंगली का हो, तर्जनी शामिल है तो ये नहीं बदलेगा, ये क्षेत्र को प्रदर्शित करेगा। अब बल, हथेली बल की जगह को ले लिया तो बेचारे अंगूठे के पास क्या बचा, धारा। तो ये धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगा, या धन आवेश, धन आवेश के गति की दिशा। ये कहलाता है दाएँ हाथ की हथेली का नियम। देखो ये नियम physics में दो तरह से उपयोगी है। पहले सीधा सीधा परीक्षा में पूछने के लिए कि फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम को लिखो, ये सीधा उपयोग है जो परीक्षा में आपको पूछा जाएगा। दूसरा उपयोग क्या है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे, आप लॉरेंज बल कहीं पर लगाओगे, आप मान लो किसी न्यूमेरिकल में, किसी सिचुएशन में आपने लॉरेंज बल लगाया और उस लॉरेंज बल में आपके बल के दिशा को आपको बताना है या धारा की दिशा को आपको बताना है, तब वहां पर ये अप्लाई करना पड़ता है, तभी हम वहां पर दिशा को बता सकते हैं। मैं आपको न्यूमेरिकल कराते समय इस पर डिस्कस करूंगा, बिना एग्जाम्पल के आपको समझ में नहीं आएगा। तो दो application है इसके, एक तो सीधे सीधे परीक्षा में पूछे जाने के लिए कि भाई सीधा ये लिखो कि फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम को लिखो, एक उपयोग ये है इसका। दूसरा उपयोग क्या है इसका कि हम कहीं पर भी लॉरेंज बल से रिलेटेड न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो बल की दिशा, क्षेत्र की दिशा, धारा की दिशा आदि का निर्धारण करने के लिए इसका उपयोग होता है। Motion of a charge particle in a uniform magnetic field, इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है साइक्लोट्रॉन। तो सबसे पहले हमको यह समझना होगा कि कोई भी चार्ज पार्टिकल, कोई भी चार्ज पार्टिकल जब किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड पर मूव होता है, उस पर गति करता है, तो उस पर कितना, कितना उसका वेग होता है, किस रेडियस पर गति करता है, ये सब हमको पढ़ना है, ठीक है। तो रेडी है सब? आ गए सब? आज बहुत कम स्टूडेंट्स लाइव में आ पाए हैं, क्या बात है, थोड़ा क्लास डिले भी हो गया, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे थे, इलेवन का तो क्लास भी नहीं हो पाया। रेडी हैं सब? वेरी गुड। चलिए तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र, सपोज हम यहाँ पर एक, एक समान चुंबकीय क्षेत्र कंसीडर कर लेते हैं। मान लो कोई एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र में ये चुंबकीय क्षेत्र को हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर देते हैं। सपोज ये, ये सपोज एक चुंबकीय क्षेत्र है, इस प्रकार से हमने इसको रिप्रेजेंट कर दिया। ये जरूरी नहीं है, ये दिखाने के लिए कर दिया कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है। जब किसी आवेशित कण को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एंटर कराया जाता है तो वह इस तरह से अभिकेंद्र बल उस पर लगता है और अभिकेंद्र बल के कारण वह वहां पर सर्कुलर मोशन करने लगता है, वृत्ति गति करने लगता है। तो यहाँ पर देखो इसका जो पथ होगा, इसका जो पथ होगा गति करने का, वो इस प्रकार से वृत्ताकार पथ पर होगा। और इस प्रकार से वृत्ताकार पथ पर जब ये गति करता है तो सपोज इसकी त्रिज्या, मान लो इसकी त्रिज्या आर है, और जब यह गति करता है तो वृत्ति गति करने के कारण इसके किसी भी बिंदु पर, इसके किसी भी बिंदु पर जो इसके गति की दिशा है वह उस बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा की दिशा में होती है। ये इसकी गति की दिशा है और इसके केंद्र की ओर लगता है अभिकेंद्र बल। आपको मालूम है कि जब कोई भी पिंड वृत्ति गति करता है तो वृत्ति गति करने वाले पिंड का केंद्र की ओर एक बल लगता है, जिसको हम क्या कहते हैं, अभिकेंद्र बल बोलते हैं, एफ। ये अभिकेंद्र बल इसके हर बिंदु पर, इसके हर बिंदु पर अभिकेंद्र बल एफ इधर लगता है और ये इसके वेग की दिशा होती है जो कि स्पर्श रेखी दिशा में होती है। इस प्रकार से देखा गया कि कोई भी आवेश, कोई भी आवेश जब एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है, प्रवेश करता है, तो वह वहां पर वृत्ताकार पथ पे गति करने लगता है। और मान लो वहां पर आर त्रिज्या के पथ पर गति करता है, उसका वेग भी है और उसके केंद्र की ओर लगने वाला जो अभिकेंद्र बल है, क्योंकि कोई भी पिंड जब वृत्ति गति करेगा तो उसमें निश्चित रूप से अभिकेंद्र बल कार्य करता है। इस प्रकार से यहाँ पर जो अभिकेंद्र बल कार्य करता है उसका मान क्या है, एफ है। क्लियर। चलिए अब यहाँ पर हम कैलकुलेशन करें कि इसका त्रिज्या, इसकी त्रिज्या कितनी होती है, इसका वेग कितना होता है, इसका आवृत्ति कितना होता है, ये सभी चीजों को क्या करना है हमको यहाँ पर वन बाय वन कैलकुलेशन करना है। तो देखो इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है, इसके गति करने का जो बेसिक प्रिंसिपल है, जो सिद्धांत है वो क्या है। आपको मालूम है कि कोई भी पिंड जब वृत्ति गति करता है, जब कोई भी पिंड वृत्ति गति करता है तो उसमें अभिकेंद्र बल होता है और अभिकेंद्र बल का कोई स्रोत होता है, मतलब वहां पर कोई ना कोई ऐसा सोर्स होता है जो वह उस पिंड को वृत्ति गति प्रदान करने के लिए काम करता है। तो यहां पर क्या है, लारेंज बल। यहां पर जो लारेंज बल है, यहां पर जो लारेंज बल है वह अभिकेंद्र बल के बराबर होता है।
यही इसका बेसिक कॉन्सेप्ट है। इसी बात को लेके साइक्लोट्रॉन भी बनाया गया, इसलिए साइक्लोट्रॉन पढ़ने से पहले इसी कॉन्सेप्ट को समझा जाता है। जब तक आप इस कॉन्सेप्ट को नहीं समझेंगे तब तक आप लोग साइक्लोट्रॉन भी समझ, इसको समझने के बाद साइक्लोट्रॉन सेम टू सेम यही है। तो लॉरेंज बल अभिकेंद्र बल के बराबर होता है। ये जो लॉरेंज बल होता है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि जब कोई धन आवेशित कण या कोई भी आवेशित कण जब किसी चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उसमें जो बल लगता है जिसको हम लॉरेंज बल कहते हैं, और इसका मान होता है Q V B sine theta. इस प्रकार से लॉरेंज बल का यहाँ पर मान हो जाएगा क्यू वी बी, मान लो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी है, और यहाँ पर साइन थीटा को हम वन लिखेंगे क्योंकि चूंकि वृत्ताकार पथ पर गति कर रहा है और इनके दोनों के बीच का जो कोण है वो 90 डिग्री होता है, क्योंकि त्रिज्या हमेशा परिधि पर लंब होती है, तो इसका 90 डिग्री होने के कारण क्यू वी बी साइन 90, यहाँ पर हम लिख भी देते हैं साइन 90 एक बार, क्यू वी बी साइन 90, और यही अभिकेंद्र बल होगा जो कि M V square upon R के बराबर होगा। यहाँ पर एम क्या है, उस चार्ज पार्टिकल का मास है, वी उसका वेलोसिटी है, और आर क्या है, उसकी त्रिज्या है। ठीक है, इस प्रकार से वह इस पथ पर गति करता है। आगे हम इसको सॉल्व करें तो दैट इंप्लाइज इसको सॉल्व करेंगे, साइन 91 हो जाएगा और ये हो जाएगा क्यू वी बी और equal M V square upon R, ये होगा। अब यहाँ से दोनों देखो, दोनों साइड से यहाँ पर स्मॉल we cancel out हो जाएगा और स्मॉल we cancel out होने के बाद यहाँ से हम रेडियस निकाल लेते हैं। यहाँ से हम रेडियस निकाल लें तो देयरफॉर इसकी जो त्रिज्या होगी आर, इसको इधर ट्रांसफर करें और बाकी को इधर ट्रांसफर करें तो ये हो जाएगा m into V upon Q into B, M V upon Q B, ये इसका रेडियस का फार्मूला होता है। इस प्रकार से इतने त्रिज्या के पथ पर r equal to M V upon Q B, इस त्रिज्या के पथ पर यह पार्टिकल क्या करता है, गति करता है। क्लियर। इसके बाद हम निकालेंगे इसका आवर्तकाल। यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को? साइक्लोट्रॉन कंप्लीटली इसी पर बेस्ड है। अब हम देखें इसका आवर्तकाल। आवर्तकाल मतलब होता है एक कंप्लीट चक्कर पूरा करने में लगा समय, आवर्तकाल। तो आवर्तकाल की हम गणना करें, आवर्तकाल t इक्वल टू हो जाएगा समय बराबर होता है दूरी बटे वेग। तो समय बराबर दूरी बटे वेग, तो दूरी यहां पर क्या है देखो टू पाई आर. जब एक चक्कर वो पूरा करेगा तो टू पाई आर और उसका वेलोसिटी क्या होगा v, इस तरह से। तो two pi R upon V होगा। दैट इंप्लाइज यहां से t यदि हम निकालें तो t का मान निकालने के लिए हम क्या करें, इसको सिंप्लीफाई करें। क्या सिंप्लीफाई करेंगे, टू पाई और v को यहां पर नीचे रहने दो और r का वैल्यू जो हमने निकाला है उस r के वैल्यू को अपन पुटअप कर देते हैं, तो m v upon Q into B होगा।
M V upon Q into B. ये बहुत आसान तरीका है, यहाँ से वी भी कैंसिल आउट हो जाएगा और वी भी कैंसिल आउट होने के बाद देयरफॉर यहाँ पर टी का जो मान निकलेगा वो होगा two pi M upon Q into B. ये होता है उसका आवर्तकाल। ये सब फार्मूला आपको याद रखना है। साइक्लोट्रॉन आप इसको पढ़े मतलब साइक्लोट्रॉन समझ लिए। <clears throat> तो T equal to two pi M upon Q B होता है, ये कहलाता है क्या, इसका आवर्तकाल। आवर्तकाल निकालने के बाद हम निकालते हैं इसकी आवृत्ति। अब यदि हम इसकी आवृत्ति निकालें तो नेक्स्ट कैलकुलेशन है आवृत्ति। आवृत्ति एक ही लाइन में निकलेगा, क्यों? क्योंकि आवृत्ति न्यू बराबर होता है एक बटे आवर्तकाल। ठीक है, किसी भी वृत्तीय गति या दोलनी गति करने वाले पिंड का जो आवृत्ति है वह एक बटे आवर्तकाल के बराबर होता है। तो एक बटे आवर्तकाल, आवर्तकाल हमने यहाँ पर निकाल लिया है। तो therefore nu equal to one upon T का यहाँ पर वैल्यू अपन पुटअप करेंगे तो हो जाएगा two pi M upon Q into B, two pi M upon Q into B. That implies इसको हम ऊपर ले जाएं तो nu equal to Q B, मतलब सीधा सीधा उसका रेसिप्रोकल करना है, उल्टा करना है, Q B upon two pi M, ये क्या होती है इसकी आवृत्ति। इस प्रकार से ये इसकी आवृत्ति है nu equal to Q B upon two pi M. Okay clear. तो यहां तक हम इसकी आवृत्ति, आवर्तकाल ये सब निकाल लिए। ठीक है, Q B upon two pi M इसकी फ्रीक्वेंसी है। तो कोई प्रॉब्लम यहां तक आपको? अब हम निकालेंगे इसका वेग। यहीं पर उसको भी मैं लिख दूं ताकि सभी फार्मूला एक ही जगह रहेगा तो ज़्यादा सही है कि उसका वेग क्या होता है, गति का उसका वेग, वेलोसिटी क्या होता है। तो हम निकाल लें उसका कण का वेग, वेलोसिटी। तो वेलोसिटी निकलेगा इस फार्मूला से, देखो R equal to M V upon Q B, R equal to M V upon Q B. चूंकि R equal to M V upon Q B, सभी फार्मूले क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, मतलब एक फार्मूला के हेल्प से दूसरा फार्मूला यहाँ पर निकल रहा है, तो सभी के सभी फार्मूले एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो R equal to M V upon Q B होता है, that implies यहाँ से हमको वेलोसिटी निकालना है तो कितना हो जाएगा Q B R, Q B R upon M, ये इसका वेलोसिटी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं बता रहा था कि रेडियस निकाल सकते हैं आप इससे। रेडियस निकालने के बाद हमने इसका आवर्तकाल भी निकाल लिया, इसकी आवृत्ति भी निकाल लिया, और मेन हमारा जो टॉपिक है इसका वेलोसिटी भी निकाल लिया। इस प्रकार से हम इसके वेलोसिटी की भी गणना कर लिए। क्लियर। अब हम पढ़ते हैं साइक्लोट्रॉन। देखो साइक्लोट्रॉन क्या है। साइक्लोट्रॉन एक डिवाइस का नाम है, एक उपकरण का नाम है। ये सिलेबस में है तो कम से कम ये चार या पांच नंबर का पूछे जाने लायक क्वेश्चन है, क्योंकि ये दीर्घ उत्तरी प्रश्न में आता है, उपकरण है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साइक्लोट्रॉन हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है।
साइक्लोट्रॉन एक डिवाइस है और इस डिवाइस का काम क्या है, साइक्लोट्रॉन की सहायता से हम करते क्या हैं। तो एक्चुअल में साइक्लोट्रॉन क्या है, एक ऐसा उपकरण है जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को, इसकी सहायता से हम पॉजिटिव चार्ज मतलब धन आवेशित कणों को लाइक प्रोटॉन, अल्फा पार्टिकल, ये सबको क्या करते हैं, त्वरित करते हैं। इसकी सहायता से इनको त्वरित किया जाता है। मतलब साइक्लोट्रॉन एक ऐसा डिवाइस है जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को, जो धन आवेशित कण होते हैं, उन धन आवेशित कणों को क्या करता है, त्वरित करता है। और त्वरित करने के बाद उसको एक्सेलरेट करके, उसके गति को बढ़ा के उसकी काइनेटिक एनर्जी को इतना अधिक कर दिया जाता है कि वह मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पर पहुंच जाता है। और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पर पहुंचने के बाद वो किसी न्यूक्लियस के साथ में उसका कोलिजन, उसका टक्कर कराया जाता है, मतलब बम्बार्डिंग कहते हैं जिसको। तो ये क्या है, नाभिकीय विखंडन के काम में आता है। फिर वो क्या करता है, भारी नाभिक को तोड़ता है। अब यहाँ पर सोचने की बात है कि पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को ही क्यों त्वरित कराया जाता है, भाई निगेटिव चार्ज पार्टिकल को क्यों नहीं कराया जाता। तो आपको मालूम है, आप केमिस्ट्री में भी ये बात पढ़ते होंगे कि जैसे कोई न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन होता है और इसको हमको ब्रेक करना है, तो यहाँ पर यदि हम पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल की ही बम्बार्डिंग करेंगे तो क्या करेगा, जो ऑर्बिटल्स में जो इलेक्ट्रॉन घूमते हैं वो उसको क्या करते हैं, अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं और उसके गति को और बहुत अधिक बढ़ा देते हैं और फिर ये धन धन से टकराने के बाद इसको तोड़ता है, ब्रेक करता है। यदि हम यहाँ पर निगेटिव चार्ज पार्टिकल यूज कर दें तो चूंकि इसके ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन होते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, उस निगेटिव चार्ज पार्टिकल को प्रतिकर्षित करेंगे और जब वो तेजी से नाभिक की ओर आता रहेगा तो उसके गति को कम कर देंगे, मतलब मंदित कर देंगे उसको, त्वरित करने के बजाय उसको मंदित कर देंगे, उसके वेलोसिटी को कम कर देंगे। इसलिए क्या होता है कि पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स को हम क्या करते हैं, नाभिकीय विखंडन के लिए यूज करते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन के लिए साइक्लोट्रॉन में। अब यहाँ पर हम देखें कि साइक्लोट्रॉन इस तरह से काम कैसे करता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके उपकरण का चित्र, क्योंकि जब तक आप उपकरण को नहीं समझोगे तब तक आपको ये समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम साइक्लोट्रॉन एपरेटस का एक फिगर बनाते हैं, सिंबॉलिक फिगर हम यहाँ पर बनाते हैं, थोड़ा ध्यान देना। सांकेतिक चित्र हमको बनाना है और ये चित्र की सहायता से ही आप उसको समझ पाओगे। देखिए यहाँ पर ये चुंबक का अवतल कटा हुआ ध्रुव खंड है, ये मैं आपको पहले समझा चुका हूं। ये उसका नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है और यह एक ही चुंबक के दो पोल हैं। जो बार मैग्नेट होता है, जो हॉर्स शू मैग्नेट होता है, उसी दो चुंबक के इस तरह के पोल हैं, एक ऐसा और ऐसा, और एक ही चुंबक से वो जुड़ा हुआ है। अब यहां पर क्या किया जाता है, इसके बीच में, इनके बीच में एक अर्धवृत्ताकार आकृति होती है जिसको हम डीज कहते हैं, डीज। चित्र को ध्यान से समझना क्योंकि पूरा एक्सप्लेनेशन फिगर पर ही बेस्ड है। ये एक डीज है जो अंदर से खोखला होता है और ये अर्धवृत्ताकार होता है। इस डीज से हम फिर दो कनेक्शन लेते हैं और ये कनेक्शन हम इस तरह से अल्टरनेटिंग करंट के लिए हम यहाँ पर लेते हैं। इस तरह से उसको कनेक्शन कहीं से भी ऐसा लिया जा सकता है। ये देखो, मेरी जहाँ तक कोशिश होती है कि मैं फिगर आपको बना के बताऊं, क्योंकि आपको भी तो फिगर बनाना ही है ना। यदि मैं यहाँ से फिगर ले लूँ, रेडीमेड फिगर मैं इसका ले लूँ और उसका फोटो आपको दिखा दूँ, उसको एक्सप्लेन कर दूँ, तो स्टूडेंट की प्रैक्टिस नहीं हो पाती, मुझे मालूम है। इसलिए ज़रूरी है कि आप वो स्टेप को भी समझो जो बनाने के लिए ज़रूरत होता है। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। फिगर बनाने का प्रैक्टिस आपका प्रॉपर होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में आपको फिगर तो बनाना है। मैं तो कहीं से भी नेट से कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, तो उससे आपको बनाने का प्रैक्टिस नहीं होगा। इसलिए आप जब मैं रे डायग्राम या कोई भी डायग्राम ड्रा करता हूँ तो उसको प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप आप उसको समझा करो, ठीक है। तो ये यहाँ पर देख रहे हो आप, नॉर्थ पोल साउथ पोल बीच में एक डीज है और इस डीज के साथ में क्या किया गया है देखो, यहाँ से डीज में मैं एक और पूरा कंप्लीट फिगर को पहले बना ही लूँ। हाँ, अब यहाँ पर ध्यान देना आप, ये है क्या, ये मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल हैं और यहाँ पर जो ब्लू कलर से आप सेंटर में देख रहे हो इसको डीज बोलते हैं। एक डीज डी वन है और एक डी टू है, दोनों अर्ध गोलाकार होते हैं और इसको अंदर से ये खोखला होता है। यहाँ पर सेंटर में एक फिलामेंट होता है और इस फिलामेंट से यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ एफ, ये इसका फिलामेंट होता है और ये दोनों डीज प्रत्यावर्ती धारा के स्रोत से कनेक्टेड होते हैं। ये प्रत्यावर्ती धारा होता है जिसको हम ऑक्सिलेटरी करंट बोलते हैं। प्रत्यावर्ती धारा की विशेषता क्या होती है कि एक साइकिल में हाफ और एक में ए प्लस, एक में माइनस। एक साइकिल में प्लस होता है, एक साइकिल में माइनस होता है। इस प्रकार से प्लस माइनस प्लस माइनस इसका नेचर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इसे वर्क कैसे करते हैं। यहाँ पर ये जो देख रहे हो आप, ये टारगेट कहलाता है। यहाँ पर जो मैंने बनाया है ये इसका टारगेट है, मतलब इसी को क्या करना है, तोड़ना है, इसी नाभिक को हमको तोड़ना है, ये इसका टारगेट कहलाता है। ओके, अब यहाँ पर देखो वर्क कैसे करता है ये। सबसे पहले हमको इसके वर्किंग प्रोसेस को समझना है और उसके बाद फिर इसका कैलकुलेशन करना है। कैलकुलेशन तो ऐसे ही जैसे मैं भी आपको बताया। वर्क कैसे करता है ध्यान से सुनो। जैसे ही हम क्या करते हैं, प्रत्यावर्ती धारा का जो स्रोत एसी लगा हुआ है उसको जैसे ही हम ऑन करते हैं, तो उसको जैसे ही ऑन करते हैं तो ऑन करने पर क्या होता है, यहाँ पर करंट फ्लो होता है और फिलामेंट से ये जो फिलामेंट है उस फिलामेंट से अल्फा पार्टिकल निकलने लगते हैं। जो मैंने आपको बताया कि अल्फा पार्टिकल का यहाँ पर क्या है, तो त्वरित किया जाता है, तो वहां से अल्फा पार्टिकल, अल्फा कण निकलते रहते हैं जो कि धन आवेशित हैं। अब इन कण के निकलने के बाद इसके जो यहाँ पर गति की दिशा है वो इस प्रकार से होते जाती है। देखो ध्यान देना, ये कण एक बार डी डी टू के तरफ जाता है, फिर डी वन के तरफ, क्योंकि दोनों जो डीज हैं, दोनों डीज हैं, एक प्लस रहता है एक माइनस रहता है, तो माइनस की तरफ अट्रैक्ट होता है। उसके बाद थोड़ी देर बाद माइनस वाला डीज प्लस हो जाता है, प्लस वाला माइनस, तो वह जो अल्फा पार्टिकल है दूसरे डीज की तरफ चला जाता है। और इसकी स्थिति इस प्रकार से होती है। यहाँ पर मैं आपको ये डॉटेड लाइन से शो कर रहा हूँ, ये इस तरह से घूमते हुए यहाँ तक पहुँच जाता है। मतलब यहाँ पर जो पार्टिकल है वो वृत्तीय गति करना स्टार्ट करता है और लगातार अपने पथ को चेंज करते जाता है। और जब वह अंतिम कक्षा में पहुंचता है, जब ये अंतिम कक्षा में पहुंचता है तो इसकी गतिज ऊर्जा इतनी अधिक हो जाती है कि ये हाईएस्ट मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पर पहुंच जाता है। और यहाँ पर एक व्हाइट कलर का आप जो देख रहे हो ये एक्चुअल में निगेटिव प्लेट है। यह एक निगेटिव प्लेट है जिसको हम विक्षेपक प्लेट भी कहते हैं, इसको हम विक्षेपक प्लेट कहते हैं। तो ये जो निगेटिव प्लेट है, विक्षेपक प्लेट, ये क्या करता है, इस पार्टिकल को अपनी ओर आकर्षित करता है। और इस तरह से अपनी ओर आकर्षित के करने के कारण ये जो पार्टिकल है ये सीधा डिस्क के बाहर निकलता है और बहुत तेजी से जाके वो क्या है, टारगेट से टकराता है, टारगेट से टकराता है और इस तरह से नाभिकीय विखंडन करता है। तो ये इसका प्रोसेस है। क्लियर प्रोसेस आया आपको समझ में कि प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित करने पर डी डी वन और डी टू दोनों अल्टरनेट बारी बारी प्लस माइनस होते हैं, जिसके कारण जो अल्फा पार्टिकल है वह अल्फा पार्टिकल लगातार गति करते जाता है और अपनी गतिज ऊर्जा को बढ़ाता है। जब अंतिम कक्षा में पहुंचता है तो ये जो विक्षेपक प्लेट होता है वो उसको अपनी ओर आकर्षित करता है और डिस्क से बाहर कर देता है। बाहर निकलने के बाद तेजी से जाके वो टारगेट से टकराता है और इस तरह से साइक्लोट्रॉन काम करता है। अब इसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है? इसका बेसिक प्रिंसिपल यह है कि जब अल्फा पार्टिकल को, मतलब पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को एक साथ परस्पर लंबवत विद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र में गति कराया जाता है तो उसमें अभिकेंद्र बल लगता है और वह अभिकेंद्र बल क्या है, इसके लॉरेंज बल के बराबर होता है। तो इसके पहले जो मैंने आपको पढ़ाया यही इसका सिद्धांत है, ये इसका सिद्धांत है, लॉरेंज बल अभिकेंद्र बल के बराबर होता है। अब यहाँ पर हमको दो तीन फार्मूला डिराइव करना है, जिसमें gyro radius, gyro frequency, maximum kinetic energy, आपके एग्जाम में जो पूछेगा उसी के हिसाब से आपको उसका आंसर देना है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन बहुत हैं, जितने पार्ट में वो बोलेगा उतने ही पार्ट में उसका हमको गणना करना है। ठीक है, चलिए तो कैलकुलेशन स्टार्ट करें हम इसका। और सबसे पहले हम निकालेंगे गणना में पहला पार्ट है इसका सिद्धांत, जो कि क्या है, अभी जो मैंने लिखा था, सबसे पहले आप इसका सिद्धांत लिखोगे, सिद्धांत को शब्दों में लिखोगे। वैसे इसका पूरा एक्सप्लेनेशन आपको हमारे नोट्स में मिलेगा। हमारा नोट्स आप यूज़ कर रहे होगे, हमारा नोट्स जो है वो origin the learners hub application पर है, उस application से आप पूरा नोट्स डला हुआ है, वहां से आप उसको यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर देखो सिद्धांत इसका क्या है। इसका सिद्धांत है कि अभिकेंद्र बल जो है वह लारेंज बल के बराबर होता है, जो अभी मैंने आपको समझाया। तो लारेंज बल के कारण ही यहाँ पर अभिकेंद्र बल उत्पन्न होता है। लारेंज बल के कारण ही यहाँ पर अभिकेंद्र बल उत्पन्न होता है। और लारेंज बल यहाँ पर क्या है, क्यू वी बी। यहाँ पर साइन थीटा लिखने का जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर डी को अवतल काटा गया है और दोनों परस्पर लंबवत है, मैंने आपको पहले बता दिया था। और अभिकेंद्र बल कितना हो जाएगा, M V square upon R. ये काम तो हम अभी सीधा कर चुके, इसमें कुछ नहीं है। तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये M V upon Q into B. ये जो रेडियस निकलता है, इस रेडियस को एक्चुअल में हम, ये तो त्रिज्या ही है, लेकिन वैज्ञानिकों ने इसका अलग से नाम रखा है, इसको बोलते हैं गायरो रेडियस, गायरो रेडियस या radius of gyration. Gyro radius या रेडियस ऑफ गायसन दोनों नाम से जाना जाता है। रेडियस ऑफ गायसन का मतलब क्या है कि ये एक परिवर्तित त्रिज्या है, वेरिएबल रेडियस है। कैसे वेरिएबल रेडियस है? क्योंकि वह डीज के अंदर लगातार लगातार अपने क्या करता है, कक्ष को बदल रहा है। मतलब ये वेरिएबल रेडियस है, कांस्टेंट रेडियस नहीं है। यहाँ पर आप, यहाँ पर चित्र में आप देखो, ये पार्टिकल जब मूव होना शुरू होता है तो इस तरह से लगातार लगातार अपने त्रिज्या को बदल रहा है। दैट मीन्स यहाँ पर आर का जो वैल्यू है वो कंप्लीटली डिपेंड करता है किस पर, वेलोसिटी पर डिपेंड करता है, क्योंकि बाकी के चीज तो क्या है, कांस्टेंट है। यहाँ पर वेग ही इसका बदल रहा है और वेग बदलने के कारण इसका त्रिज्या बदलता है। मास तो कांस्टेंट है, अल्फा पार्टिकल का जितना मास होगा उतना ही होगा, इसका क्यू भी कांस्टेंट है, उसमें जितना आवेश है वो भी। और यहाँ पर जो हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता लगा के रखे हैं, मैग्नेट के दो पोल जो रखे हैं, वो दोनों पोल का चुंबकीय क्षेत्र का तीव्रता भी कांस्टेंट है। दैट मीन्स यहाँ पर कंप्लीटली चेंज होने वाला यदि कोई वेरिएबल है तो वो वेलोसिटी है, वो वेग है। और इस तरह से वेलोसिटी के चेंज होने के कारण उसका रेडियस भी चेंज होता है, इसीलिए इसको बोला जाता है गायरो रेडियस, मतलब वेरिएबल रेडियस जो लगातार बदल रहा हो। क्लियर? इसके बाद हमको निकालना है फ्रीक्वेंसी। अभी तो हम निकाले हैं, सबसे पहले आवर्तकाल निकाले, वही वही गणना है। अब बस एक गणना बस इसमें अलग होगा, वो है अधिकतम गतिज ऊर्जा का, बाकी सब गणना सेम टू सेम है। तो यहाँ पर जब हम आवर्तकाल निकालेंगे तो बिल्कुल वही काम करेंगे, T equal to two pi R upon V, that implies T equal to two pi upon V, और आर का ये वैल्यू को हम यहाँ से पुटअप कर देंगे तो M V upon Q B, वही गणना है जो अभी किया है, M V upon Q B, यहाँ से एक भी कैंसिल आउट हो जाएगा तो टी इक्वल टू हो जाएगा two pi M upon Q into B, और ये जो फार्मूला होगा वो क्या होगा, इसका आवर्तकाल का फार्मूला होगा। आवर्तकाल के बाद हम क्या निकाल लें, इसकी आवृत्ति निकाल लें, इसकी फ्रीक्वेंसी निकाल लें, आवृत्ति निकाल लें। अभी हमने देखा है फ्रीक्वेंसी न्यू इक्वल टू होता है वन अपॉन टी, और वन अपॉन टी होने के कारण हम इसका उल्टा कर लेंगे तो न्यू बराबर, अब सीधा इसका उल्टा कर देता हूं, ये हो जाएगा Q B upon two pi M, अब भी हमने किया है, और इसको हम कहते हैं क्या, गायरो फ्रीक्वेंसी, इसका नाम है gyro frequency, G Y R, Hindi नाम नहीं इंग्लिश नाम ही यही होता है। कई बार कई बोर्ड एग्जाम में इसी नाम से पूछ देता है, स्टूडेंट समझ नहीं पाते कि पूछ क्या रहा है। आपको गायरो रेडियस बोले तो गायरो रेडियस में आपको ये निकालना है, या रेडियस ऑफ ग्राइसन भी कहते हैं, और यदि आपको गायरो फ्रीक्वेंसी बोले तो ये यहां तक आपको निकालना है यदि एग्जाम में पूछा जाए। बाय द वे आपको एग्जाम में ये नहीं पूछता है, बाय द वे आपको एग्जाम में नहीं पूछता है, और एग्जाम में आपको पूछता है अधिकतम गतिज ऊर्जा, तो सीधे अधिकतम गतिज ऊर्जा निकालोगे, और वही इस टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो तो अब हम निकालते हैं अधिकतम गतिज ऊर्जा, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। अधिकतम गतिज ऊर्जा होता क्या है, पहले आप ये समझ लो कि अधिकतम गतिज ऊर्जा हम किस कंडीशन को कहेंगे। तो देखो अभी मैंने इसका वर्किंग प्रोसेस आपको बताया कि जैसे जैसे ये अल्फा पार्टिकल गति करते जाता है, गति करते जाता है, तो गति करते करते जब ये लास्ट ऑर्बिटल में पहुंचता है, आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में जब वो पहुंचता है, तो उसका जो वेग है अधिकतम हो चुका रहता है, और उस समय उसका जो वेग होता है वो क्या होता है, अधिकतम गतिज ऊर्जा। लेकिन अब उस समय हम त्रिज्या को स्मॉल आर नहीं ले सकते, क्यों? क्योंकि अब वो अंतिम कक्षा में है, तो हम यहाँ पर अंतिम कक्षा के रेडियस को कैपिटल आर ले लेते हैं। सपोज यहाँ पर जो अंतिम कक्षा का रेडियस है वो यहाँ पर कैपिटल आर है, तो अब यहाँ पर हम स्मॉल आर यूज नहीं करेंगे, बाकी पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट यही होगा। तब उस कंडीशन में कैलकुलेशन क्या होगा, देखो यहाँ पर जो लॉरेंज बल है उसको हम क्या लिखेंगे, चूंकि क्यू वी मैक्सिमम, अब वी को लिखेंगे हम V maximum, Q V बी इक्वल टू हो जाएगा M V maximum M V square और अपान कैपिटल आर, ये हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, अब इसको सॉल्व करो और इसको सॉल्व करके गतिज ऊर्जा बनाओ। गतिज ऊर्जा मतलब हाफ एम वी स्क्वायर, गतिज ऊर्जा बनाने का मतलब इसको हम one upon two M V square बनाएंगे। तो जब इसको हम M one upon two M V square बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये क्यू बी, पहले वी मैक्सिमम को कैंसिल आउट करा दो तो क्यू बी बराबर हो जाएगा M V maximum upon R, M V maximum upon R. That implies, अब इसमें क्या करें, हम इसमें दोनों साइड का होल स्क्वायर कर देते हैं, या सबसे पहले तो हम आ, इसको इधर ट्रांसफर कर दें आर को, या वी को अकेले कर दें। हाफ एम वी स्क्वायर बनाना है अपने को, तो इसको मैं वी मैक्सिमम के लिए निकाल लिया, तो वी मैक्सिमम इक्वल टू इधर ट्रांसफर कर दो, Q B capital R upon M, ये हो जाएगा। ये हमने कर लिया सबसे पहले। इसके बाद इसको हम एक बटे दो एम वी स्क्वायर बनाएं, तो अब दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। जब दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा वी मैक्सिमम स्क्वायर और राइट साइड में क्या हो जाएगा Q square B square R square और अपान एम का स्क्वायर, ये होगा। अब यहाँ से एक एम को हम इधर ट्रांसफर कर दें तो एक एम इधर ट्रांसफर होकर हो जाएगा M V maximum square equal to यहाँ से क्या बचेगा Q square B square R square और अपान एक एम बचेगा। ये जो एम स्क्वायर है उसमें से एक एम को यहाँ रहने दिया और दूसरे एम को इधर ट्रांसफर कर दिया। दैट इंप्लाइज, अब दोनों पक्षों में एक बटे दो का गुणा कर देते हैं। एक बटे दो का गुणा करेंगे तो one upon two M V maximum square equal to, यहाँ भी वन अपॉइंट टू का मल्टीप्लाई कर दें तो Q square B square R square upon two M ये हो जाएगा। अब one upon two M V maximum square को इसको अधिकतम गतिज ऊर्जा कह सकते हैं, तो देयरफॉर अब ये हो जाएगा kinetic energy, kinetic energy maximum हम कह सकते हैं इसको काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, क्योंकि one upon two V maximum square है, और इसका वैल्यू हो जाएगा Q square B square R square upon two M. इस प्रकार से यह इसका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा, Q square B square R square upon two M, ये कहलाता है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। ये हमारा टॉपिक है और ये बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से समझना। एक्चुअल में गैल्वानोमीटर होता क्या है, नाम से स्पष्ट है, हिंदी में देखो धारा मापी, मतलब नाम से स्पष्ट है क्या करता होगा ये।
धारा मापता होगा, करंट मेजरमेंट करता होगा। हालांकि यह मेजरमेंट नहीं करता, केवल उसका इंडिकेशन बताता है कि करंट फ्लो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, किस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, यह सब बताता है। इसको हमको अभी डिटेल में पढ़ना है धारामापी को पूरा। तो धारामापी होता क्या है, धारामापी को हम पहले क्लासिफिकेशन इसका देखें तो धारामापी को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। धारामापी के दो टाइप होते हैं। मैं आपको बेसिक इंट्रोडक्शन बता रहा हूँ, कुछ ऐसी बात भी बता रहा हूँ जो आपके सिलेबस में शायद नहीं होगा, लेकिन आपको ये जानना जरूरी है। तो एक्चुअल में धारामापी दो प्रकार का होता है। पहला जो धारामापी होता है फर्स्ट, इसको हम कहते हैं चल चुंबक, इंग्लिश में हम बोलेंगे मूविंग मैग्नेट। एक होता है मूविंग मैग्नेट गैल्वानोमीटर, और दूसरा जो इसका टाइप होता है वह है चल कुंडली, इंग्लिश में बोलेंगे मूविंग कॉयल। ये दो टाइप के धारामापी होते हैं, एक होता है चल कुंडली और दूसरा होता है चल चुंबक। चल मूविंग का मतलब है, यहां से नाम से स्पष्ट है, आप समझ सकते हो नाम से ही कि मूविंग मैग्नेट में मूव होता है कौन? मैग्नेट। इसमें मैग्नेट मूव होता है। एक्चुअल में गैल्वानोमीटर बनाने के लिए दो जो मेजर पार्ट हैं इसके, वो कॉयल और मैग्नेट है। एक मैग्नेट होता है और एक कॉयल होता है, कुंडली होती है, और इन दोनों की सहायता से गैल्वानोमीटर बनाया जाता है। तो ऐसा गैल्वानोमीटर जिसमें क्या हो, मैग्नेट मूव हो, मैग्नेट घूमे और कॉयल जो है वो रेस्ट में रहे, कुंडली जो है स्थिर रहे, उसको हम कहते हैं मूविंग मैग्नेट। और ऐसा गैल्वानोमीटर चल कुंडली मतलब moving coil, moving coil galvanometer का मतलब होता है ऐसा गैल्वानोमीटर जिसमें कॉयल मूव हो, जिसमें कॉयल मूव हो बट मैग्नेट रेस्ट में रहे, स्थिर रहे, तब हम उसको क्या कहते हैं, मूविंग मैग्नेट कॉयल कहते हैं। फिर इसके दो प्रकार होते हैं, इसके टू टाइप्स होते हैं। आगे हम इसको और क्लासीफाई करें तो इसके टू टाइप्स होते हैं। इसके कौन कौन से टू टाइप्स होते हैं देखो, पहले पूरा मैं क्लासिफिकेशन आपको समझा दूं, उसके बाद फिर हम इस पर डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। इसके टू टाइप्स होते हैं, जिसमें इसका जो पहला टाइप है वो कहलाता है निलंबित। निलंबित इंग्लिश में बोलते हैं सस्पेंडेड, सस्पेंडेड कॉयल, निलंबित कुंडली, सस्पेंडेड कॉयल। सस्पेंड होना मतलब लटका के रखना, उसको निलंबित कहते हैं। किसी चीज को लटका के रखना सस्पेंडेड बोलते हैं। और दूसरा होता है किलकित, इसको बोलते हैं पियोटेड, पियोटेड। और इसका एक और फेमस नाम है वेस्टर्न, वेस्टर्न गैल्वानोमीटर बोला जाता है इसको। तो चल कुंडली के फिर दो प्रकार होते हैं, एक होता है सस्पेंडेड कॉइल, निलंबित कुंडली, और दूसरा होता है किलकित कुंडली, पियोटेड कॉइल। इस प्रकार से धारामापी को हम क्लासीफाई करते हैं, इसको हम इस प्रकार से हम बताते हैं। क्लियर? तो ये दो प्रकार होते हैं गैल्वानोमीटर के, और फिर चल कुंडली धारामापी के और दो प्रकार होते हैं। ओके, क्लियर? यहां तक आ गई बात आपको समझ में? अब यहां पर देखो हमको पढ़ना क्या है। चल चुंबक धारामापी अब हमारे सिलेबस में बहुत दिनों से नहीं है, ये हमारे सिलेबस में, किसी सिलेबस में नहीं है, किसी भी बोर्ड के सिलेबस में नहीं है। बहुत पहले हुआ करता था ये, अब ये सिलेबस में नहीं है और इम्पॉर्टेंट भी नहीं है, इसका ज़्यादा यूज़ भी नहीं होता है। इसमें बहुत सारे दोष थे, इस दोष को दूर करके चल कुंडली धारामापी बनाया गया। मैं भी बताऊंगा किस प्रकार से क्या प्रॉब्लम था, क्यों बनाया गया इसको। तो ये चल कुंडली धारामापी हमको ये पढ़ना है कंप्लीट, ये हमारे सिलेबस में है और इसके दोनों टाइप हमारे सिलेबस में होता है, निलंबित और किलकित। एक्चुअल में सस्पेंडेड कॉइल और वेस्टर्न गैल्वानोमीटर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, क्योंकि ये जो दोनों गैल्वानोमीटर है वो एक के ही एक दूसरे के मॉडिफाइड फॉर्म है। मतलब एक में थोड़ा दोष था, उसको दूर करके क्या है दूसरा बनाया गया। ठीक है, वैसे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तो बताऊंगा कि किस प्रकार से इस गैल्वानोमीटर को। तो क्लासिफिकेशन समझ में आ गया सबको, कोई प्रॉब्लम इसमें? अब पढ़ते हैं हम चल कुंडली धारामापी का एक्सप्लेनेशन। मूविंग कॉइल, और ये moving coil galvanometer में दो प्रकार होते हैं, लेकिन दोनों का जो प्रिंसिपल है, दोनों का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सेम है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम इसका सिद्धांत, प्रिंसिपल। चल कुंडली धारामापी का हम सबसे पहले पढ़ेंगे इसका सिद्धांत। मैं आपको लास्ट में एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह से बोर्ड एग्जाम में इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, पहले आप पूरा समझ लो। सिद्धांत जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं प्रिंसिपल। प्रिंसिपल का मतलब होता है कि किस कॉन्सेप्ट पर, किस प्रिंसिपल पर यह काम करता है। तो इसको समझने के लिए हम दोनों में से किसी एक गैल्वानोमीटर को ले लेते हैं, किलकित और निलंबित में से एक को ले लेते हैं। तो हम ले लेते हैं निलंबित कुंडली धारामापी। सिद्धांत दोनों के लिए कॉमन होता है, लेकिन हम यहाँ पर निलंबित कुंडली का चित्र बना रहे हैं। निलंबित कुंडली मतलब सस्पेंडेड कॉइल। तो सस्पेंडेड कॉइल गैल्वानोमीटर को हम एक चित्र बनाएं और चित्र बनाने के बाद उसको आपको समझाते हैं कि कैसे काम करता है और उसके बेस पर हम उसके प्रिंसिपल को समझेंगे। तो यहाँ पर जो मैं डायग्राम ड्रा करूंगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझना और ये डायग्राम आपको भी ड्रा करना है।
क्योंकि इसके चित्र पर ही, इसके चित्र पर ही मार्क्स हैं, समझ लो टू मार्क्स तो इसके फिगर पर ही रहता है जब ये बोर्ड एग्जाम में आता है। इसलिए आप लोग को मैं कल भी एक बात डिस्कस किया था, आपने ध्यान दिया होगा। मैं चाहता तो यहाँ पर मैं नेट से एक फिगर ले लेता इसका और आपको दिखा देता फोटो, उसको फोटो बोलता हूँ मैं, एक फोटो दिखा देता अभी। लेकिन जिस टॉपिक पर, वो भी जरूरी है, चित्र भी दिखाना जरूरी है, लेकिन जिस टॉपिक पर आपको वो चित्र डायग्राम ड्रा करना है, जैसे ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में आएगा तो रे डायग्राम पर, मतलब इसके लेबल डायग्राम, लेबल डायग्राम बोलते हैं, तो लेबल डायग्राम पर टू मार्क्स। लेबल डायग्राम का मतलब होता है डायग्राम ड्रा करो और उसके पूरे पार्ट्स को नीचे में लिखो कि कौन सा पार्ट्स क्या है, इस पर टू मार्क्स रहता है, ध्यान देना। तो टू मार्क्स उस पर रहता है, उसके हिसाब से आपको उसको तैयार करना है। इसलिए मैं खुद से ड्रा करके इसको आपको बताता हूं कि फिगर कैसे बनाना है। तो यहां पर मैं बना रहा हूं मैग्नेट के टू पोल्स, इसलिए मैं बोलता हूं साथ में आपको प्रैक्टिस करना चाहिए डायग्राम बनाने का। तो ये मैग्नेट के टू नॉर्थ और साउथ पोल हैं और ये कॉन्केव कटिंग होते हैं, अवतल कटे होते हैं। ये मैं प्रीवियस क्लास में आपको समझा चुका हूं कि कॉन्केव क्यों कटे होते हैं। ये ये नॉर्थ पोल है इसका और ये साउथ पोल है। एक्चुअल में ये हार्स शू मैग्नेट है, नाल चुंबक है, जो इस तरह से मैं अंगूठा और उंगली को बना रहा हूं ऐसा है, मतलब ये बोर्ड के पीछे साइड में ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये सब मैं आपको पीछे भी पढ़ा चुका हूं जब मैं आपको टार्क बताया। अवतल ही लेंगे, अवतल ही लेंगे तभी क्या होगा, वो उसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वो त्रिज्यी होगा। उत्तल लेने पर वो रेडियल नहीं हो सकता, क्योंकि इस प्रकार से जब अवतल लेते हैं, देखो ये, तो इसको कटिंग करें तो ये अवतल ही बनेगा और दोनों मिल के सर्कल बनाएंगे तभी इसके जो चुंबकीय क्षेत्र हैं ये अपने पृष्ठ पर क्या होंगे, लंबवत होंगे। इसलिए उनको कॉन्केव लिया जाता है, क्योंकि दोनों कॉन्केव को ज्वाइंट करेंगे तो एक सर्कल बनेगा और उतर लेंगे तो उल्टा हो जाएगा, तो वहां पर चुंबकीय क्षेत्र लंबवत नहीं हो सकते, इसलिए इसको क्या लिया जाता है, अवतल लिया जाता है। क्लियर, हमेशा अवतल ही लिया जाता है और इसीलिए यहाँ पर थीटा का वैल्यू 90 डिग्री। कल हमने जब साइक्लोट्रॉन पढ़ा तो साइक्लोट्रॉन में भी ये बात आपको बताया कि साइक्लोट्रॉन में भी हम क्या करते हैं, उसको अवतल लेते हैं, ठीक है, इसलिए उसको अवतल लिया जाता है, यही इसका रीजन है। और किसी को कोई बात पूछनी है, क्लियर डाउट आपका? तो दो पोल हो गए, अब इसके बीच में होता है कॉइल। तो यहां पर हम एक कॉइल बना रहे हैं, देखो ये एक कॉइल है कॉइल में मैंने बताया था कि बहुत से वायर इसमें लपेटे जाते हैं। सॉफ्ट आयरन का एक पीस होता है, लोहे का टुकड़ा होता है सॉफ्ट आयरन का। सॉफ्ट आयरन इसलिए लेते हैं कि बहुत जल्दी मैग्नेटाइज और बहुत जल्दी डीमैग्नेटाइज हो जाता है। इस प्रकार से कॉइल, ये सेंटर में एक कॉइल लटका होता है। और ये जो कॉइल है इसका खासियत ये है कि ये एक फास्फर ब्रांच का एक एलाय होता है। फास्फर ब्रांच ध्यान रखना है, सब एग्जाम में पूछने वाले क्वेश्चन है। तो फास्फर ब्रांच के एलाय से ये लटका हुआ रहता है। ये सपोज एक फास्फर ब्रांच का एलाय है और इसी एलाय से इसको लटका के रखा गया है, इसीलिए इसका नाम है सस्पेंडेड। लटका के रखने के कारण इसका नाम सस्पेंडेड है। इसको इस तरह से एक फास्फर ब्रांच एलाय होता है, उस एलाय से उसको चिपका के, लटका के रखा जाता है। इस प्रकार से यहाँ पर ये लटका हुआ है, ध्यान रखना। इसके बाद इसका जो नीचे से इसमें टू कनेक्शन पॉइंट होते हैं और ये टू कनेक्शन पॉइंट हम यहाँ से ले लेते हैं। सपोज ये दो तार मैं इसमें लगाया, ये दो तार हैं और यहाँ से क्या किया जाता है, इसको कनेक्शन इसको दिया जाता है ताकि हम करंट मेजरमेंट करें तो दोनों टर्मिनल में हम तार को यहाँ पर जोड़ते हैं। और ये अपने एक्सिस पर रोटेट होने के लिए स्वतंत्र होता है। इस प्रकार से इसका जो रोटेशनल एक्सिस है वो ये होता है, इस रोटेशनल एक्सिस पर ये घूम सकता है। ये जो व्हाइट कलर से मैंने डॉटेड लाइन बनाया, इस रोटेशनल एक्सिस पर ये मूव हो सकता है। इसमें रीडिंग लेने के लिए फिर क्या होता है, एक नीडल लगा होता है रीडिंग लेने के लिए, और ये नीडल सपोज ये इसका नीडल है, ये, ये जो एरो लगा हुआ है, और यहाँ पर आपको मालूम है, आपने देखा भी होगा इसको लैब वगैरह में, तो यहाँ पर इसका एक रीडिंग लेने का रीडिंग स्केल होता है यहाँ पर ऐसा, और यहाँ पर एक समतल दर्पण लगा रहता है, मतलब प्लेन मिरर लगा रहता है। प्लेन मिरर के हेल्प से हम क्या करते हैं, इसका पैरालेक्स रिमूव करते हैं, मतलब उसको हम देखते हैं कि वो रीडिंग सीध में है कि नहीं है। ठीक है, ये होता है निलंबित कुंडली धारा मापी का फिगर। अब ये काम कैसे करता है, अब हम यहाँ पर समझते हैं कि वर्क कैसे करता है। इसके वर्किंग मेथड को हमको ध्यान से समझना है। सुनो क्या करता है। जब हम इस गैल्वानोमीटर को कहीं पर भी करंट मेजरमेंट करना होता है तो दो वायर से हम इसमें कनेक्ट कर देते हैं इसको। इस प्रकार से सपोज हम ये दो वायर लाए और यहाँ से हमने इसको कनेक्ट कर दिया और इसमें हमने धारा प्रवाहित किया है। ये जैसे हम इसमें धारा प्रवाहित करते हैं तो आपको मालूम है कि हमने इस चैप्टर में पढ़ा है torque on a loop, loop पर बल आघूर्ण। आपने पढ़ा है लूप पर बल आघूर्ण। लूप पर बल आघूर्ण में हमने क्या पढ़ा है कि कभी भी जब कॉन्केव कटिंग मैग्नेट के बीच में आर्मेचर को रखा जाता है, आप प्रीवियस टॉपिक याद करो, मैंने आपको पढ़ाया था और मैंने एक बात बोली थी, बोला था आपको, वो आपको ध्यान से आप पुनः याद दिलाता हूँ एक दिन मैं आपको फाइव टॉपिक फार्मूला डिराइव करके बताया और बोला इसका हर टॉपिक आगे के टॉपिक को समझने में काम आएगा, जैसे आपको साइक्लोट्रॉन में काम आया। टॉपिक का नाम सुन लो ध्यान से। मैं आपको पढ़ाया था एक समान चुंबकीय क्षेत्रफल बल, force on a uniform magnetic field. दूसरा पढ़ाया लॉरेंज फोर्स। तीसरा पढ़ाया मैं दो समांतर धारावाही चालक पर बल, force on two parallel current carrying conductor. फिर मैंने आपको पढ़ाया था टार्क ऑन ए लूप, और फिर हमने पढ़ा था यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड पर किसी चार्ज का वेलोसिटी। ये फाइव सपोर्टिंग टॉपिक है जो आगे आपको साइक्लोट्रॉन और गैल्वेनोमीटर को समझने में काम आता है। ये मैं आपको एक बार याद दिलाया और उसी के बेस पर इसको हम अभी पढ़ रहे हैं। तो जैसे हम इसमें धारा प्रवाहित करेंगे तो इसमें टार्क डेवलप होगा। अब मैं आपको समझा चुका हूं कि टार्क क्या होता है। तो इस सिरे पर और इस सिरे पर टार्क डेवलप होता है और ये टार्क क्या करता है, उस आर्मेचर को वहां पर मूव करता है, घुमाता है। जैसे वो घुमाता है तो यहाँ पर जो नीडल लगा हुआ है वो नीडल भी क्या होता है, मूव होने लगता है। आपने इसको लैब में कभी यूज़ किया होगा या यूज करेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें नीडल इस तरह से घूमता है तो इंटरनल जो उसका अंदर का पार्ट होता है वो यही होता है, और उस तरह से धारा प्रवाहित करने पर कुंडली उसका जो कॉयल है वो मूव होता है और इसी कारण नीडल, इसीलिए इसका नाम है मूविंग कॉयल। क्यों? क्योंकि एक कॉयल मूव हो रहा है। देखो इसका नाम है मूविंग कॉयल क्योंकि यहाँ पर उसका कॉयल मूव हो रहा है, अंदर में जो कॉयल है वो मूव हो रहा है। ठीक है, इस तरह से ये मूव होता है। अब हम इसमें करते हैं इसका कैलकुलेशन, किसका, इसके सिद्धांत का। हम इसके प्रिंसिपल का कैलकुलेशन कर रहे हैं, इसके लिए हमने यहाँ पर ये फिगर बनाया है। तो क्या लिखेंगे सबसे पहले, इस पर कौन सा बल लगेगा, लॉरेंज बल या सीधा बल आघूर्ण। पूरा डिटेल में लिख देता हूं मैं, कुंडली पर बल आघूर्ण, कुंडली पर बल आघूर्ण, कुंडली पर बल आघूर्ण। तो कुंडली पर बल आघूर्ण का जो वैल्यू होता है टा, टा इक्वल टू वो क्या होता है, N I A B sine theta, जहां पर एन फेरों की संख्या है, N I A B sine theta. और आपको पता है कि चूंकि मैग्नेट के हमने जो किनारे हैं उसको कॉन्केव कटिंग किया है, तो यहाँ पर जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स होता है, चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं, वो अपनी परिधि पर लंब होती हैं, तो थीटा 90 डिग्री हो जाएगा। इसलिए N I A B sine theta में हमने थीटा को वन ले लिया है। तो ये होता है कुंडली पर बल आघूर्ण, मतलब torque on a coil, coil पर टार्क। अब हम देखते हैं ऐंठन आघूर्ण, ऐंठन बल युग्म का आघूर्ण। ये क्या होता है भाई, ये नया नाम आप सुन रहे हो, नया तो नहीं है लेकिन याद नहीं होगा। ऐंठन बल युग्म का आघूर्ण, इसको बोलते हैं टॉर्सन कोफिशिएंट। ये क्या होता है, इसको हम प्रदर्शित करते हैं टा से ही, और इसका वैल्यू होता है सी इंटू थीटा। अब ये क्या चीज है, ध्यान से समझना। सपोज ये मेरे पास एक तार है, मेरे पास एक तार है। अब इस तार को मैं ट्विस्ट करूं, ऐंठूं, तो जब किसी वायर को अपन ट्विस्ट करेंगे, ऐंठेंगे, तो उसमें भी बल आघूर्ण उत्पन्न होगा, उसमें भी टार्क डेवलप होगा। और सपोज हमने इसको थीटा डिग्री से ट्विस्ट किया है, थीटा डिग्री से घुमाया है, तो इस पर जो टार्क लगता है वह tau equal to C into theta के इक्वल होता है, जहां पर सी क्या है, ऐंठन बल आघूर्ण का नियतांक है या बल आघूर्ण नियतांक है, वो टार्सन कोफिशिएंट बोलते हैं उसको। तो tau equal to C into theta होता है। अब आगे ध्यान से सुनो, ये हम जानते हैं कॉइल पर टार्क है और ये हम जानते हैं उसी वायर पर फोर्स लगाने से जो टार्क है वो है, एक मैकेनिकल टार्क है कह सकते हैं, एक इलेक्ट्रिसिटी के कारण टार्क है, तो उसी के कारण ये टार्क डेवलप हो रहा है, ये फोर्स लगने के कारण ही ये टार्क डेवलप हो रहा है, इसलिए दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो हम क्या करें, देयरफॉर दोनों को इक्वल कर दें, तब क्या हो जाएगा, N I A B, N I A B equal to C into theta होगा, ये सी इंटू थीटा होगा। इस तरह से आई को लेफ्ट साइड में रखें और बाकी को उधर ट्रांसफर करें, तो I equal to क्या हो जाएगा, C upon N A B into theta. अब यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि केवल थीटा को छोड़ के ये पूरा वैल्यू कांस्टेंट है, क्योंकि थीटा तो वेरिएबल है, वो तो चेंज हो रहा है, करंट के अकॉर्डिंग वो चेंज हो रहा है, तो थीटा को छोड़ के बाकी सब कांस्टेंट है। जो मैंने वहां पर राउंड किया हुआ है वो कांस्टेंट है। तो देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं, मैथमेटिकल लैंग्वेज में इसको हम लिख सकते हैं I proportional to theta, I proportional to theta, क्योंकि इक्वल के पास जब कोई कांस्टेंट होता है तो इक्वल और कांस्टेंट मिलके वहां पर प्रोपोर्शनल का साइन बना लेते हैं, तो आई प्रोपोर्शनल टू थीटा होगा। इस प्रकार से आप यहां पर देखो, ये जो वैल्यू हमने निकाला है आई प्रोपोर्शनल टू थीटा, यही क्या है, इसका सिद्धांत है, यही इसका थ्योरी है। ये जो मैंने लिखा है इसका सिद्धांत, उसका सिद्धांत ही है आई प्रोपोर्शनल टू थीटा। इसीलिए मैं आपको स्टार्टिंग में डिस्कस नहीं किया, पहले ये बता देता तो आपको समझ में नहीं आता। और अब हम यहाँ पर इसके थ्योरी को इन वर्ड बोलते हैं क्या, कि क्या है सिद्धांत, चल कुंडली धारामापी का सिद्धांत। चल कुंडली धारामापी में प्रवाहित धारा ये सिद्धांत में आप शुरू में शब्दों में लिखोगे, वैसे आपको नोट्स हमारे application पर अवेलेबल है, वहां से आपको नोट्स लेना है। फ्री नोट्स हमारे application में डाला हुआ है, कोई इसके लिए चार्ज आपको नहीं देना है। आप application डाउनलोड करो और वहां से आप नोट्स ले लो, पढ़ो वहां से। तो आई प्रोपोर्शनल टू थीटा को शब्दों में क्या कहेंगे? चल कुंडली धारा मापी में प्रवाहित धारा उसके कुंडली में उत्पन्न विक्षेप के समानुपाती होता है। चल कुंडली धारा मापी में प्रवाहित धारा उसके कुंडली में उत्पन्न विक्षेप के समानुपाती होता है। यही कहलाता है क्या? चल कुंडली धारा मापी का सिद्धांत, I proportional to theta, I proportional to theta. Clear? तो ये है इसका सिद्धांत और यहां पर ये प्रूफ होता है। तो यदि आपको एग्जाम में निलंबित कुंडली धारा मापी पूछे तो इतना डिटेल में आपको इसको लिखना है, इसके सिद्धांत को लिखना है, ये चित्र बनाना है और चित्र में पूरा इसको लेबल करना है कि कौन सा पार्ट क्या है, और इसके बाद ये आपको प्रूफ करना है। तो यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को? एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और चित्र बनाने की प्रैक्टिस जरूर कर लेना। क्लास में तो कुछ और ही चल रही है <laughs> मैं क्या कर सकता हूँ, पूरी दुनिया में कुछ और ही चल रही है, लेकिन इसी में रह के कोई कुछ कर लेता है, कोई कुछ कर लेता है। इसी दुनिया में रह के कोई डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बन जाता है और कोई कुछ भी नहीं कर पाता। तो वैभव क्या कर सकता हूँ मैं <laughs> वो मेरे हाथ में नहीं है। इसी क्लास में रह के कोई कुछ कर सकता है, कोई कुछ भी नहीं करेगा। इसी दुनिया में रह के कोई बहुत बड़ा काम कर लेता है, कोई कुछ भी नहीं कर पाता। तो वो सब अपने पर डिपेंड होता है, मैं क्या कर सकता हूँ। लेबल यहीं पर कर सकते हो एरो लगा के, या अलग से यहाँ पर लिख सकते हो, यहाँ से अलग से लिख सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पर इस तरह से लेबल करोगे, इसको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर हमने एम लिख लिया, इसको सी लिख लिया, ये मैग्नेट है, तो यहाँ पर ऐसा लिखोगे एन एस मैग्नेट है, सी क्या है कॉयल है, एम क्या है प्लेन मिरर है। ऐसा इसको आप लेबल डायग्राम कर लोगे, ठीक है, ऐसा लेबल कर लोगे। जिनको पहला दिन है समझ में नहीं आ रहा होगा नेचुरली, क्योंकि ये क्या क्या बताया समझ में नहीं आ रहा है, उसके लिए आप रेगुलर क्लास आइए। और उसके साथ साथ अश्लेषा फास्फर ब्रांच ही क्यों लेते हैं, ठीक, वेरी गुड। देखो अश्लेषा ने अच्छा क्वेश्चन पूछा है, ये मैं बताने वाला था लेकिन मेरे ध्यान से ये उतर गया, इसीलिए बोलता हूँ आप लोग के कमेंट्स पढ़ना मेरे लिए बेकार होता है। ये जो वायर यहाँ पर यूज किया गया है ये फास्फर ब्रांच का यूज करते हैं। ये कभी भी आपके बोर्ड एग्जाम में पूछ सकता है कि इसको फास्फर ब्रांच के वायर से ही क्यों सस्पेंडेड करते हैं, क्यों लटकाते हैं। कोई भी अपन कॉपर से, एल्यूमिनियम से, गोल्ड से या सिल्वर से किसी से क्यों नहीं लटका दिए। तो इसका रीजन यह है कि इसका जो टार्सन कोफिशिएंट होता है वो मैक्सिमम होता है। मतलब होता क्या है, आपने देखा होगा कि अलग अलग मेटल का अलग अलग नेचर होता है। एक मेटल को हम इस तरह से घुमाएंगे, ऐंठेंगे, उसको ट्विस्ट करेंगे तो परमानेंट वो ट्विस्ट हो जाएगा, वापस नहीं आएगा।
लेकिन फास्फर ब्रॉन्ज एक ऐसा एलॉय है, उसको वैज्ञानिकों ने बनाया, उसको साइंटिस्ट ने बनाया कि इस तरह से हम मटेरियल बनाएं कि जिसमें जो कोफिशिएंट है उसका, मतलब इस तरह से इलास्टिसिटी कह सकते हो, यदि ये बहुत कॉमन लैंग्वेज में इलास्टिसिटी का टाइप ही है ये, तो जब उसको हम ट्विस्ट करते हैं तो वो सडन क्या होता है, वापस आ जाता है। अदरवाइज दूसरा लगा दें तो ट्विस्ट तो होता लेकिन परमानेंट डिफॉर्म हो जाता, वो इलास्टिसिटी में पढ़ा है, परमानेंट डिफॉर्म हो जाता। जैसे आपने देखा होगा कि कई मेटल ऐसा होता है जिसको अपन बेंड कर दे और छोड़े तो सीधा हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल जो ब्लेड होता है, ब्लेड जो सेविंग करने के लिए ब्लेड यूज किया जाता है, उसको देखना ऐसे पकड़ के दोनों सिरे से मोड़ोगे और छोड़ोगे तो सीधा हो जाता है, और ज़्यादा फोर्स लगा दोगे तो सीधा टूट जाता है वो। तो फास्फर ब्रॉन्ज का नेचर ये है कि ट्विस्ट होने के बाद जब करंट सप्लाई अपन बंद करते हैं तो वह अपने इनिशियल कंडीशन में वापस आ जाता है। लेकिन यदि उसके जगह में दूसरा मेटल यूज करते तो ट्विस्ट होता और परमानेंट वहीं पर रुक जाता। लेकिन इसका भी एक ड्रॉबैक है, खैर आगे मैं उसको डिस्कस करता, अभी उसके डिस्कस किए बिना मैं आप लोग को सस्पेंडेड कॉइल, पियोटेड कॉइल नहीं पढ़ा सकता। क्या हुआ अब मैं डिस्कस करता हूं, ध्यान से सुनना सब लोग। ये जो गैल्वानोमीटर है इसके बहुत से डीमेरिट्स थे। कई बार एग्जाम में इसके डीमेरिट पूछता है, मतलब दोष। डीमेरिट मतलब क्या पूछता है, इसका दोष पूछता है कि भाई इस गैल्वानोमीटर में क्या क्या दोष था। तो इस गैल्वानोमीटर का सबसे बड़ा दोष ये था कि कम करंट फ्लो कराओ, ध्यान से सुनो, कम करंट फ्लो कराओ तो ये ट्विस्ट नहीं होता था, क्योंकि भाई उसको ऐंठने के लिए एक सफिशिएंट फोर्स तो चाहिए। तो कम करंट फ्लो कराओ तो ट्विस्ट नहीं होता था, और ज़्यादा करंट फ्लो करा दो तो इतना ट्विस्ट होता था कि ये टूट जाता था। मतलब इसके करंट का एक रेंज था कि प्रॉपर इतने करंट को ही ये शो कर सकता है, तो हम कैसे जाने वो, तो इसके यूज में प्रॉब्लम आया, ये इसका डिमेरिट्स है। और इसीलिए अभी मैंने आपको डिस्कस किया था कि इसीलिए निलंबित को फिर किलकित बनाया गया। वास्तव में किलकित जो कुंडली है, मतलब pivoted coil galvanometer is the advance form of the suspended coil कह सकते हो। मतलब सस्पेंडेड कॉइल गैल्वानोमीटर में जो दोष था वो दोष को दूर करके क्या बनाया गया, किलकित कुंडली धारामापी बनाया गया। ओके, तो अब हम पढ़ते हैं तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसको क्यों ऐसा बनाया गया। चलिए फिर हम देखते हैं सेकंड, और सेकंड है हमारा क्या, किलकित कुंडली। इसका एक बहुत फेमस नाम है वेस्टर्न। कई बार एग्जाम में वेस्टर्न गैल्वानोमीटर कहता है तो कई बार स्टूडेंट समझ नहीं पाते कि किसको पूछ रहे हैं। पियोटेड, पियोट मतलब क्या होता है, कील मतलब क्या होता है ये तो पता होगा हिंदी मीडियम स्टूडेंट को, कील तो पता होगा। कील, कील आपने देखा होगा जो दीवार वगैरह में या कहीं पर भी फर्नीचर बनाते हैं तो कील यूज करते हैं, नेल, उसके किनारे में नुकीला होता है, हेमरिंग करने से वो अंदर घुस जाता है, ठीक है।
तो इस तरह से बायो-सेवर्ट नियम नोट्स में कुछ और ही है, ठीक है, देख लेंगे क्या है, ठीक है, देख लूंगा उसको मैं, क्या कुछ हो गया, हो सकता है कुछ मिस्टेक होगा, ऐसा असर होना नहीं चाहिए, लेकिन देख लूंगा मैं। तो यहां पर क्या मतलब है इसका, देखो पियोटेड का मतलब होता है कील होता है, तो यहां पर पियोट बना के उसको लटकाया गया, तो प्रिंसिपल तो वही रहेगा। इसका जो सिद्धांत होगा, पहले पॉइंट में लिखोगे इसका सिद्धांत, तो सिद्धांत को पूरा पीछे से कॉपी करोगे और यह सिद्धांत वही होगा, I proportional to theta. Clear? सिद्धांत वही होगा, बस उसको पीछे से अपने को प्रूफ करना है। उसके बाद हम देखते हैं इसका नामांकित चित्र। चित्र बस बदलना है, जब आपको एग्जाम में जो पूछेगा उसी का चित्र बनाना है और सिद्धांत को दोनों में कॉमन करना है। तो इसका फिगर कैसे बनेगा, यहाँ फिगर को ध्यान से समझो, वैसा ही फिगर यहाँ पर भी बनेगा, थोड़ा सा तो सुधार किया गया उसमें, वो सुधार को ही आप समझो तो सब आपको समझ में आ जाएगा। नॉर्थ पोल, साउथ पोल, ये इस तरह से कटिंग करके दिखा दिए उसको, बीच में आर्मेचर ये बना लो आप, यहाँ पर आर्मेचर, सारे चीज वैसे ही होंगे, कोई चेंज नहीं है, एक पॉइंट पर बस चेंज है, सस्पेंड करने के बजाय इसको पियोट में लटकाया गया, ये आर्मेचर है। इसके बाद इसमें किया क्या गया, थोड़ा ध्यान से समझना। यहां पर दो नुकीला पॉइंट बनाया गया, ये, ये नुकीला पॉइंट, इसीलिए इसका नाम पियोटेड है। ये दो नुकीला पॉइंट बनाया गया ऊपर और नीचे में, मतलब उसको किसी वायर से परमानेंट सस्पेंड ना करके वहां पर क्या किया, दो पॉइंट बनाया गया और ये दोनों पॉइंट को यहां पर इस तरह से एक कैविटी, मतलब एक खाली स्पेस में इसको इस प्रकार से अटैच किया गया, मतलब वहां पर वो उसमें ऐसा घुसा हुआ है, उसके साथ वो कंप्लीटली अटैच नहीं है, वहां मूव होने के लिए स्वतंत्र है, मतलब यहां पर क्या हो सकता है, वो मूव हो सकता है। इस प्रकार से क्या होता है, मूव होने के लिए इसको यहां पर रखा गया है दोनों पॉइंट पर। तो अब आप समझ सकते हो इससे फायदा क्या हुआ होगा, इससे फायदा क्या हुआ होगा ये आप देखो, यहां पर भी रीडिंग लेने का सब सिस्टम रहेगा। अब जैसे ही हम इसमें धारा प्रवाहित करते हैं, यहाँ पर धारा प्रवाहित करने के लिए टर्मिनल्स तो होते ही हैं इस तरह से, वैसे सिंबॉलिक फिगर होता है। यहाँ पर टर्मिनल से जैसे हम धारा प्रवाहित करते हैं, धारा प्रवाहित करने पर क्या होता है, ये अपने एक्सिस पर रोटेट होने लगता है, जैसे वो हो रहा था। काम तो सेम है ना भाई, काम में कोई बेसिक प्रिंसिपल देखो, प्रिंसिपल वही है, मैं बोला प्रिंसिपल वही है, उसका मतलब समझ सकते हो कि सारा काम वही है, केवल इसके फिजिकल स्ट्रक्चर को चेंज किया गया, सिर्फ इसके फिजिकल स्ट्रक्चर को चेंज किया गया। ये जो किसी वायर में लटका हुआ था, उस लटके हुए वायर को हटा के, लटके हुए वायर को हटा के हमने उसके जगह में क्या लगा दिया, पियोट लगा दिया। इसी तरह से ये जैसे इलेक्ट्रॉनिक पेन है हमारा, वैसे ही वहां पर पियोट लगा दिया। अब हुआ क्या, जैसे करंट हम प्रवाहित किए तो ये कॉइल बहुत आसानी से टर्न हो गया, बहुत आसानी से टर्न हो गया। यहाँ पर दो और इंपॉर्टेंट बात था जो यहाँ पर मैं शो कर रहा हूँ, फिगर में ध्यान देना। यहाँ पर एक स्प्रिंग लगाया गया ये, और नीचे में एक स्प्रिंग लगाया गया ये, इसको बोलते हैं हेयर स्प्रिंग। हेयर स्प्रिंग क्यों? हेयर मतलब बाल, हेयर मतलब बाल। ये जो हमारा हेयर है जो इतना थीन होता है, बहुत पतला होता है, उसी तरह से पतला स्प्रिंग है, ठीक है, इसलिए उसको हम क्या कहते हैं, हेयर स्प्रिंग कहते हैं। तो यहाँ पर हेयर स्प्रिंग लगाया गया। हेयर स्प्रिंग इसलिए ताकि थोड़ा सा भी धारा प्रवाहित करें तो बहुत आसानी से वो घूम जाए, और धारा प्रवाहित करने से उसको वापस ले आया। कुल मिला के ये दोनों फिगर में आप देखो कि यहाँ पर क्या हो रहा था, चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर क्या होता है देखो, यहाँ पर ये लटका हुआ था, वहां पर ये उस पर लटका हुआ था, और लटके होने के कारण क्या होता है, सीधा सीधा वो ऐठन होता था, उसमें ट्विस्ट होता था। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ पर ट्विस्ट नहीं होता। यहाँ पर क्या हो जाता है, जैसे ही इसमें हम करंट फ्लो कराते हैं तो स्प्रिंग के साथ वो घूमता है, और जैसे करंट प्रवाहित करना बंद करते हैं तो स्प्रिंग उसको क्या करता है, वापस अपने प्रारंभिक स्थिति में ले आता है। इसलिए इसको बहुत आसानी से वर्क कराया जा सकता है। तो ये गुण और दोष इसमें थे, उसमें जो दोष था उसको इसमें दूर किया गया, ये ध्यान में रखना। अब एक टॉपिक इसमें महत्वपूर्ण पढ़ना है जो कई बार एग्जाम एक नंबर का पूछा जाता है, वो है सुग्राहिता, धारामापी की सुग्राहिता, sensitivity, sensitivity of the galvanometer, मतलब कितना सेंसिटिव होता है। सेंसिटिविटी मतलब का सीधा मतलब कि कितना शार्प, कितने कम से कम करंट को ये शो करके दिखा सकता है, वो उसका सेंसिटिविटी कहलाता है। और सीधा इसका एक लाइन का फार्मूला है, वो है S equal to theta upon I. S equal to theta upon I कहने का मतलब ये कि जब किसी कुंडली पर धारा प्रवाहित की जाती है तो कुंडली में जो उत्पन्न विक्षेप है, जो डिफ्लेक्शन है, तो उस एंगल और जितना करंट हम उसमें फ्लो कराते हैं उसके रेशियो को हम क्या कहते हैं यहाँ पर, इसका सेंसिटिविटी कहते हैं। तो ये दो धारामापी हम पढ़े और ये दोनों धारामापी में से एक का आपके एग्जाम में आना लगभग डिसाइडेड है, या तो किलकित कुंडली या तो निलंबित कुंडली आएगा, और चल चुंबक धारामापी सिलेबस में नहीं है, उसको पढ़ने का जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये दो टॉपिक आपको समझना है। एक मैंने बताया चल कुंडली धारामापी सिद्धांत, ये निलंबित कुंडली धारामापी है, और उसके बाद फिर हमने देखा ये किलकित कुंडली धारामापी, ये हमने देखा, ठीक है। तो ये दोनों धारामापी आपको अच्छे से तैयार करना है।
और फिर सुग्राहिता का डेफिनेशन लिखना है। तो आसान है, जो डिवाइस है और प्रैक्टिकल टॉपिक होता है वो बहुत आसान होता है, एक्चुअल में physics में बहुत आसान होता है। हम देखते हैं कि शंट क्या है हिंदी में, और इसका नाम है पार्श्ववाही। शंट तो इंग्लिश नाम है और जनरली हम इसको इसके इंग्लिश नाम से ही जानते हैं। वैसे आप लोग को ये तो पता चलते जा रहा होगा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को कि साइंस में, mathematics में मैक्सिमम टर्मिनोलॉजी हमको इंग्लिश में ही याद रखना पड़ता है और वही सही तरीका है। भले आप हिंदी में पढ़ाई करो लेकिन टर्म को तो आप इंग्लिश में जानो तभी ज़्यादा अच्छा है आपके लिए, ठीक है। चलिए तो शंट पर हम डिस्कस करें। <clears throat> शंट एक्चुअल में क्या है? शंट एक प्रतिरोध तार है। शंट बोलने से ऐसा लगता है कि कोई बहुत बड़ा उपकरण पर बात हो रहा है, अरे भाई कोई बहुत बड़ा डिवाइस हो गए, ऐसा कोई डिवाइस विवाइस नहीं है ये। ये एक छोटा सा तार है, मतलब ये क्या है, एक रेजिस्टेंस वायर है, लेकिन कुछ स्पेशल प्रॉपर्टी लिए हुए है, इसलिए इसका नाम प्रतिरोध तार ना रख के स्पेशल नाम रख दिया, उसको शंट नाम रख दिया। किसी का कुछ स्पेशल गुण होता है तो उसका स्पेशल नाम रख दिया जाता है ना, वैसी बात है इसके साथ में। तो है क्या ये? यह एक निम्न प्रतिरोध का तार है। इसकी दो प्रॉपर्टी है। पहला, निम्न प्रतिरोध, लो रेजिस्टेंस, लो रेजिस्टेंस का वायर है। और दूसरा प्रॉपर्टी यह है कि इसको हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, मतलब पैरेलल कंबाइन किया जाता है, पैरेलल इसको कंबाइन किया जाता है, इसको पैरेलल कंबाइन किया जाता है, ठीक है। मतलब क्या हुआ इसका, शंट का मतलब यह हुआ, शंट एक ऐसा निम्न प्रतिरोध का तार है जिसको किसी परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाए, वो शंट है। तो बात आ गई आपको समझ में। एक हमारे पास रेजिस्टेंस वायर है जो निम्न प्रतिरोध का है, मतलब उसका रेजिस्टेंस बहुत कम है, और उसको किसी भी सर्किट में जब जोड़ा जाए तो पैरेलल ही जोड़ा जाए, सीरीज में ना जोड़ा जाए, तब उस कंडीशन में उस प्रतिरोध तार को हम प्रतिरोध तार नहीं कहेंगे, उसको हम शंट कहेंगे। Shunt is a low resistance wire which connect any circuit in always parallel combination, ऐसा कहा जाता है। हिंदी में क्या कहेंगे, शंट एक निम्न प्रतिरोध का तार होता है जिसे किसी परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। बस ये इसकी परिभाषा है। अब हम देखते हैं इसका सिद्धांत कि भाई वास्तव में शंट को जब जोड़ा जाता है किसी प्रतिरोध तार में, हम जब इसको हम जोड़ते हैं तो किस प्रकार से, किस प्रकार से इसको जोड़ने से क्या काम करता है, किस लिए जोड़ा जाता है, ये सब हम पढ़ेंगे। तो हम पढ़ेंगे शंट का सिद्धांत। सबसे पहले हमको पढ़ना है शंट का सिद्धांत कि वास्तव में शंट का सिद्धांत क्या है। अभी तो मैंने आपको बताया इसकी परिभाषा।
अभी जो मैं बताया वो इसकी परिभाषा है, अब बता रहा हूं उसका सिद्धांत, मतलब उसका प्रिंसिपल। इसके प्रिंसिपल को समझने के लिए हमको एक परिपथ बनाना होगा। यहां पर हम एक धारा मापी लगाएंगे और यहां पर उस तार को लगाएंगे। देखो समांतर क्रम में उसको लगाने के लिए जगह बनाया जा रहा है समांतर क्रम में लगाने के लिए। तो यहाँ पर हम बना देंगे एक गैल्वानोमीटर और यहाँ पर हम बनाएंगे एक प्रतिरोध, निम्न प्रतिरोध का तार। यह गैल्वानोमीटर है, इसका प्रतिरोध कैपिटल जी है और यह शंट है, इसका प्रतिरोध एस है, एस फॉर शंट। तो देखो गैल्वानोमीटर के साथ में यहाँ पर निम्न प्रतिरोध का तार जोड़ा गया है, इसका मतलब यह है कि यह शंट हो गया। अब यहाँ हम देखते हैं करंट का डिस्ट्रीब्यूशन इसमें होता कैसे है। तो जब इसमें हम धारा प्रवाहित करेंगे, मान लो हम यहाँ पर आई धारा प्रवाहित करते हैं, तो नेचुरली ये करंट जब यहाँ पहुंचेगा तो इस जंक्शन में पहुंच के दो पार्ट में बढ़ जाएगा। इस जंक्शन में पहुंच के वह दो पार्ट में बट जाएगा। एक पार्ट हो जाएगा इसका ये और दूसरा पार्ट हो जाएगा ये। ये धारा चूंकि धारा मापी से होकर बह रही, इसलिए इसका नाम हमने रख दिया आई जी, जी फॉर गैल्वानोमीटर। और यहां से जो धारा प्रवाहित हो रही है इसका नाम हमने रख दिया suppose I S, S for shunt. इस प्रकार से दोनों धारा यहां से बह के बह के आगे निकल जाएंगे और ये हो जाएगा इसका करंट का डिस्ट्रीब्यूशन। करंट का डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार से होगा। तो सर्किट आपको समझ में आ गया। अब इस तरह से जब करंट का डिस्ट्रीब्यूशन इसमें होगा तब हम इसको किस तरह से इसका कैलकुलेशन करेंगे ये आप ध्यान से सुनो। तो हम इसके प्रिंसिपल को समझ रहे हैं। तो सबसे पहले चूंकि I current का ही दो पार्ट में विभाजन हो रहा है तो I equal to हम क्या लिख सकते हैं, I G plus I S. ये किरचॉफ के प्रथम नियम से कि किसी संधि पर जाने वाली धारा संधि से बाहर जाने वाली धारा के योगफल के बराबर होता है, इसलिए I बराबर हम लिख सकते हैं I G plus I S. Clear. अब हम लिखते हैं चूंकि वी जी बराबर, वी जी का मतलब हुआ, वी जी का मतलब हुआ गैल्वानोमीटर का विभव, वी जी का मतलब हुआ गैल्वानोमीटर का विभव कि जो गैल्वानोमीटर है उसका विभव कितना होगा, ये हम यहां पर लिख रहे हैं। तो विभव बराबर क्या हो जाएगा, V equal to I R होता है। तो प्रतिरोध गुणित धारा, तो धारा का मान कितना है इसमें, आई जी है, और प्रतिरोध कितना है इसका, कैपिटल जी। तो वी जी इक्वल टू हो जाएगा I G into G, V G equal to I G into G हो जाएगा। तथा वी एस लिखें हम, मतलब शंट का विभव लिखें, तो शंट का विभव क्या हो जाएगा, आई एस इंटू एस, क्योंकि शंट का प्रतिरोध एस है। क्लियर यहां तक? अब आप मेरे को यह बताओ कि वी जी का value I G into G है, वी एस का value I S into S है। अब मैं यहां पर लिख रहा हूं चूंकि V G equal to V S, चूंकि V G equal to V S, यहां पर मैं जी को कैपिटल लिखता हूं, थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर एक्सप्लेन होता है, ये जी जी के साथ कंफ्यूजन हो जाता है, हालांकि ऐसा कोई जरूरी नहीं है, फिर भी एस को कैपिटल लिखे हैं तो इसको भी लिख देते हैं। संकेतों का कोई नहीं जैसा मान लो, इसको मैं कह दिया V कैपिटल जी, तो दोनों आपस में बराबर होंगे, वी जी और वी एस आपस में बराबर होंगे, ये मैंने यहां पर लिखा है। कौन कौन बता सकता है कि दोनों बराबर क्यों होंगे? देखो यहां पर ये दोनों समांतर क्रम में जुड़े हैं। शंट के प्रिंसिपल में ही मैंने बताया कि दोनों को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, और जब समांतर क्रम में चाहे जितने भी डिवाइस को आप जोड़ो, मैंने आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी समय पढ़ाते समय बताया था कि आप डिवाइस को, जितने भी डिवाइस को आप समांतर क्रम में जोड़ो, सब में विभव समान होगा और धारा का मान अलग अलग होगा, और श्रेणी में ठीक उल्टा होता है। श्रेणी में सब में धारा का मान समान होगा, विभव का मान अलग अलग होता है। ठीक है, तो यहाँ पर चूंकि समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है इसलिए दोनों आपस में बराबर होगा। ब्रैकेट में मैं आपकी जानकारी के लिए लिख देता हूं समांतर क्रम में जुड़ा है। एग्जाम में लिखना जरूरी नहीं है, एग्जाम में लिखना जरूरी नहीं, एग्जामिनर को पता है, आप अपनी जानकारी के लिए लिख सकते हैं, वैसे आपको भी पता रहना चाहिए। चलो अब दोनों के मान को हम यहाँ पर भर दें, तो वी जी का मान यहाँ से भर दें तो क्या हो जाएगा, आई जी इंटू जी हो जाएगा, और वी एस का वैल्यू यहाँ से पुट कर दें तो वो हो जाएगा आई एस इंटू एस, ये होगा। अब इसको थोड़ा एडजस्टमेंट करते हैं, एक बार मैं इसको और कॉपी कर लूँ, न्यू स्लाइड में जा रहा हूँ इसलिए मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ। I G into G equal I S into S. अब इसको हम यहाँ से सॉल्व करें और आई और जी और एस को एक एक साइड में सेपरेट कर लें, तो आई जी को इधर ट्रांसफर करके लिख बाएं तरफ रहा हूँ, तो I S upon I G इसको मैं इधर ट्रांसफर किया तो हो जाएगा G upon S. That implies दोनों साइड में प्लस वन कर दें तो ये हो जाएगा I S upon I G plus one equal ये हो जाएगा G upon S plus one, ये होगा। दोनों साइड को अब हम एलसीएम ले लें तो दैट इक्वल इसको लिखा जा सकता है आई जी और ये एलसीएम होके हो जाएगा आई सी प्लस आई जी और इक्वल यहाँ हो जाएगा G plus S upon S. तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखो ये जो वैल्यू हमने लिखा है, ये जो वैल्यू लिखा है I S plus I G, आप देखो रिलेशन फर्स्ट से I G plus I S किसके बराबर है, आई के बराबर है, तो उसको हम वहां पर आई लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, इसको हम आई लिख लें तो therefore I upon I G equal to हो जाएगा G plus S upon S, ये हो जाएगा। यहां से हम चाहें तो हम आई जी का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो आई जी का वैल्यू हम फाइंड करना चाहें उधर ट्रांसफर करके, तो ये हो जाएगा I into S upon G plus S. यह एक बहुत महत्वपूर्ण फार्मूला है और ये फार्मूला आपको हालांकि अभी सिद्धांत प्रूफ नहीं हुआ है, लेकिन रास्ते में एक और इंपॉर्टेंट फार्मूला हमको मिल गया डेरिवेशन में, और ये न्यूमेरिकल बनाने में आपको काम आ सकता है। कैसे काम आएगा कि गैल्वानोमीटर का जो धारा है, मतलब गैल्वानोमीटर में कितना करंट फ्लो हो रहा है, धारा मापी में कितना करंट फ्लो हो रहा है, इसको हम क्या कर सकते हैं, इस फार्मूला से ज्ञात कर सकते हैं। क्लियर? तो इस फार्मूला को भी आपको ध्यान में रखना है, ये भी आप ध्यान में रखना। अब आगे हम चलते हैं। अब यहाँ पर हम मानते हैं कि माना कि कुल धारा का, माना कि कुल धारा का एनवा भाग, यहां पर हम मान लेते हैं कि हमारे पास जो टोटल करंट है जो हम इस सर्किट पर फ्लो करा रहे हैं उसका एनवा भाग धारा मापी से प्रवाहित हो रहा है, एनवा भाग धारा मापी से प्रवाहित हो रहा है। माना कि कुल धारा का एनवा भाग धारा मापी से प्रवाहित होता है, तो इस बात को हम मैथमेटिकली कैसे लिख सकते हैं? तो वास्तव में धारा मापी से कितना भाग प्रवाहित हो रहा है, वास्तव में कितना हो रहा है, तो वास्तव में उसमें जो भाग प्रवाहित हो रहा है वो है आई जी अपान आई। कैसे हुआ ये? क्योंकि किसी का जब पार्ट निकालते हैं तो जो पार्ट होता है उसमें कुल को डिवाइड करते हैं, टोटल को डिवाइड करते हैं। तो आई जी अपान आई करंट जो होता है वो धारा मापी से प्रवाहित हो रहा है और उसको हमने क्या मान लिया है, उसको मान लिया है एनवा भाग। तो चूंकि उसको हम एनवा भाग मान लिए हैं तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपान एन हो जाएगा ये। तो I G upon I equal to one upon N लिख सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर माना है कि कुल धारा का एनवा भाग ही धारा मापी से प्रवाहित हो रहा है, इसलिए हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। दैट इंप्लाइज, आगे इसको सॉल्व किया जाए तो यहाँ से देखो आई अपान आई जी का वैल्यू हमने निकाला हुआ है, आई अपान आई जी, लेकिन यहाँ पर आई जी अपान आई है तो हम उसको रेसिप्रोकल करके उल्टा करके लिख सकते हैं। तो जी अपान एस को क्या लिखेंगे अपन, S upon G plus S और इक्वल टू हो जाएगा वन अपान एन, ऐसा होगा। अब आगे हम इसको सॉल्व करें, S upon G plus S, therefore S upon G plus S equal to one upon N. यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें, तिर्यक गुणा करें, तो इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा N into S equal to हो जाएगा G plus S, that implies S को इधर ट्रांसफर करके कॉमन करो तो अंदर बचेगा N minus one equal to G, therefore S equal to G upon N minus one. और यही क्या है, शंट का सिद्धांत है, यही शंट का सिद्धांत है। इस प्रकार से हम शंट के सिद्धांत को क्या कह सकते हैं, शंट का सिद्धांत को हम शब्दों में क्या कहेंगे, ध्यान से सुनना। शंट का प्रतिरोध मतलब एस, शंट का प्रतिरोध धारामापी के प्रतिरोध का, शंट का प्रतिरोध धारामापी के प्रतिरोध का एन माइनस वनवा भाग होता है। शंट का प्रतिरोध धारामापी के प्रतिरोध का एन माइनस वनवा भाग होता है, जहां एन धारा का वह भाग है, जहां एन धारा का वह भाग है जो धारामापी से प्रवाहित हो रहा है। ये शंट के सिद्धांत में हमको लिखना होता है। तो कभी भी एग्जाम में जब ये क्वेश्चन आता है तो बोला जाता है कि शंट किसे कहते हैं। जब बोर्ड एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन आता है तो बोलता है शंट किसे कहते हैं, तो शंट की परिभाषा में आप लिखोगे कि शंट एक निम्न प्रतिरोध का तार होता है जिसे किसी भी परिपथ में सदैव समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। यह परिभाषा हो गया। फिर जब आपको शंट का सिद्धांत लिखना होगा तो इस बात को आप लिखोगे कि शंट का प्रतिरोध धारामापी के प्रतिरोध का एन माइनस वनवा भाग होता है, जहां पर एन धारा का वह भाग है जो धारामापी से प्रवाहित हो रहा है। इतना आपको लिखना पड़ेगा। बाकी हमारा नोट्स अवेलेबल है आपके पास, उस नोट्स से भी आप कॉपी कर सकते हो, बुक से भी पढ़ सकते हो। और ये लेक्चर सुनने के बाद आपको याद भी हो जाना चाहिए, इतने बार बताने के बाद आपको याद भी हो जाना चाहिए। क्लियर? ये हुआ शंट का सिद्धांत। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो आप। धारामापी का अमीटर में रूपांतरण, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसका एग्जाम में आने का 100% चांस रहता है और कॉम्पिटिटिव में भी पूछा जाता है। Conversion of galvanometer into an ammeter, किस प्रकार से हम धारामापी को अमीटर में बदलते हैं, तो उसके लिए क्या करते हैं, पॉइंट वाइज हम समझाते जा रहे हैं, आपको ध्यान से समझना। सबसे पहला पॉइंट यह है कि निम्न प्रतिरोध का तार, निम्न प्रतिरोध का तार समांतर क्रम में जोड़ते हैं। निम्न प्रतिरोध का तार समांतर क्रम में जोड़ते हैं, दैट मीन्स एक शब्द में कहें तो शंट जोड़ते हैं, ऐसा कह सकते हैं। तो धारामापी को अमीटर बनाने के लिए निम्न प्रतिरोध का तार समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। अब इसके लिए हम एक परिपथ बना लेते हैं, जो अभी बनाए थे उसी परिपथ को मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं। यहां पर वही परिपथ मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं। परीक्षा में आएगा तो आपको पूरा ऐसा डिटेल एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इसलिए मैं उसको दोबारा बना रहा हूं। यही अमीटर है जो अभी आपने पीछे पढ़ा है, यही अमीटर है जो पीछे आपने पढ़ा है। यहाँ पर धारामापी है और इस धारामापी को हमने, ये धारामापी है हमारा, इसका प्रतिरोध G है और यहाँ पर हमने शंट लगाया हुआ है, इसका प्रतिरोध S है। बाकी आप लोगों को पता है कि यहाँ पर हम धारा I भेज रहे हैं और यहाँ पर धारा जा रहा है IG और यहाँ पर धारा और IS। Actual में शंट लगाया क्यों जाता है? धारामापी के साथ में शंट इसलिए लगाया जाता है कि यदि हम धारामापी के साथ शंट ना लगाएं तो यदि ये धारा का मान बहुत अधिक हो तो इतना धारा अचानक, इतना धारा अचानक यदि क्या हो धारामापी में प्रवेश करे तो धारामापी के डैमेज होने का डर रहता है, उसका कॉइल टूट सकता है, उसका आर्मेचर डैमेज हो सकता है। इसलिए शंट का मतलब होता है उसको डाइवर्ट किया गया है, करंट को डाइवर्ट किया। शंटिंग का मतलब, जैसे रेलवे में भी शंटिंग का यूज होता है, शंटिंग का मतलब होता है डायरेक्शन को चेंज करना। जैसे आपने कभी सुना होगा या देखा होगा कि रेलवे प्लेटफॉर्म में मान लो चार प्लेटफॉर्म हैं, लेकिन जो ट्रैक आते हैं वो सिर्फ दो ट्रैक आ रहे हैं दो ट्रैक के लिए, और चार प्लेटफॉर्म हैं। तो दो ट्रैक से आने वाले चार या पांच प्लेटफॉर्म में कैसे ट्रेन अलग अलग प्लेटफॉर्म में चले जाते हैं? तो शंटिंग के थ्रू चले जाते हैं, क्योंकि स्टेशन मास्टर को जिस आ, उसमें लाना होता है उसको जिस प्लेटफॉर्म पर, वो डिसाइड करता है और उसके हिसाब से जैसे वो एंट्री करता है स्टेशन पर तो एक शंटिंग का व्यवस्था होता है, जिसके कारण ट्रैक एक ट्रैक को छोड़ के दूसरे ट्रैक के साथ में ज्वाइंट हो, उसको भी शंटिंग कहते हैं, उसको भी शंटिंग कहा जाता है। तो वास्तव में शंट एक कॉमन वर्ड है। शंट का मतलब होता है डाइवर्ट करना, मतलब किसी के डायरेक्शन को चेंज करना। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, करंट का डायरेक्शन चेंज हो रहा है, इसीलिए शंटिंग, यहाँ से करंट कुछ मात्रा में इधर और कुछ मात्रा में इधर चला जा रहा है, ये शंट है। तो शंट एक तरह से सेफ्टी प्रदान करता है किसको, धारामापी को, और ये बन जाता है अमीटर। अब यहाँ पर हम देखें कि इसका शंट का कैलकुलेशन करें कि कितने प्रतिरोध का शंट अपने को चाहिए। तो उसके कैलकुलेशन के लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर जो मैं आपको भी फार्मूला बताया था उसी से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको बताया था I G into G equal to होता है आई एस इंटू एस।
ये मैंने आपको बताया था। अब शंट का अपने को प्रतिरोध जानना है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आई जी और आई I S के वैल्यू को यहाँ से हम यदि हम डिस्प्लेस कर दें तो क्या लिख सकते हैं, दैट इंप्लाइज हमको ये भी पता है कि टोटल करंट का जो वैल्यू होता है I equal to होता है I G plus I S, ये होता है। अब शंट से कितना करंट फ्लो हो रहा है ये हमको नहीं पता है, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से I S equal to I minus I G लिख सकते हैं। यहाँ पर I minus I I minus I G लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा I G into G equal to I S को, यहाँ से I S को आई माइनस आई जी लिख लिया मैं, आई माइनस आई जी और इंटू क्या ले लिया, एस ले लिया। अब शंट का हमको प्रतिरोध जानना है, तो शंट का प्रतिरोध जानना है तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो, तो क्या हो जाएगा S equal to S equal to I G into G, I G into G upon I minus I G. इस फार्मूला से हम कितने प्रतिरोध का शंट लगाना चाहिए ये निकाल सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, बहुत ज़्यादा इसमें से इतने बार न्यूमेरिकल आया है कि मैं काउंट नहीं कर सकता। मतलब बोर्ड एग्जाम में या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक गैल्वानोमीटर का प्रतिरोध इतना है, कुल इतनी धारा उसमें प्रवाहित हो रही है और गैल्वानोमीटर से जाने वाली धारा इतना एम्पियर है, तो उसको अमीटर बनाने के लिए, उसे अमीटर बनाने के लिए कितने प्रतिरोध का शंट जोड़ना चाहिए ये पूछा जाता है। तो यहाँ से S equal to I G into G upon I minus I G इस फार्मूला से निकाल सकते हो। ये फार्मूला हमको बताता है कि कितने प्रतिरोध का वहां पर हमको शंट चाहिए। तो ये हुआ निम्न प्रतिरोध के तार को समांतर क्रम में जोड़कर धारामापी को हम अमीटर बनाते हैं और इतने प्रतिरोध का शंट उसमें जोड़ना चाहिए। कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो नोट करके लिखना ध्यान से, वो ये है अमीटर को सदैव, ये जो हमारा अमीटर है उसको, अमीटर को किसी परिपथ में, किसी परिपथ में सदैव श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। ये बड़ा कंफ्यूजन है, स्टूडेंट्स इसमें बहुत कंफ्यूज रहते हैं। कैसे कंफ्यूज रहते हैं? वो पढ़े रहते हैं कि निम्न प्रतिरोध के तार को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, ये उनके दिमाग में बैठा रहता है। और यहाँ पर मैं लिख रहा हूं कि अमीटर को किसी परिपथ में सदैव श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, तो दोनों का श्रेणी समांतर बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करता है। लेकिन यहाँ पर बात को थोड़ा स्पष्ट रूप से समझना, जब धारामापी को अमीटर बनाया जाता है तो निम्न प्रतिरोध के तार को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, माने शंट जोड़ा जाता है। लेकिन जब हमारा अमीटर तैयार हो जाता है, जैसे ये अब हमारा पूरा अमीटर हो गया, ये पूरा हमारा क्या हो गया, अमीटर हो गया। तो जब हमारा अमीटर बन जाता है तो उस अमीटर को जब हमको किसी परिपथ में यूज करना होता है, किसी सर्किट में ज्वाइन करना होता है, तो श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। ये ध्यान में रखना, ठीक है। आ गई बात समझ में? तो दोनों में आप कंफ्यूज मत होना, ये बात ध्यान में रखना। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट बात यह है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी कई बार मल्टीपल चॉइस वगैरह में पूछा जा चुका है। वो क्या है, वो क्या है देखो, ये आदर्श अमीटर, आदर्श अमीटर का प्रतिरोध, आदर्श अमीटर का जो प्रतिरोध है वो शून्य होना चाहिए। आदर्श अमीटर का प्रतिरोध को शून्य होना चाहिए, ये बात आप ध्यान रखना, ये बात कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। जो आइडियल अमीटर होता है, मान लो हमारे पास कोई आदर्श अमीटर हमको बनाना है, हालांकि आदर्श एक कल्पना होती है, आपको बता दूं मैं, आदर्श एक कल्पना है, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है कि आदर्श अमीटर बनाना है मतलब उसके प्रतिरोध को शून्य होना चाहिए, माने उसका प्रतिरोध को क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए। आदर्श अमीटर के प्रतिरोध को कम से कम, that mean शून्य होना चाहिए। तो ये चार, तीन चार पॉइंट आपको याद रखना है। इस प्रकार से धारामापी का अमीटर में रूपांतरण हो जाता है। ओके, क्लियर यहां तक? आदर्श अमीटर वही होती है जिसका प्रतिरोध शून्य हो, यही तो बता रहा हूं मैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा, वो है धारामापी का वोल्ट मीटर में रूपांतरण। हम देखते हैं कि धारामापी को वोल्ट मीटर में किस प्रकार से रूपांतरित करते हैं, ठीक है। तो धारामापी को वोल्ट मीटर में रूपांतरित करने के लिए क्या किया जाता है, इसके पॉइंट्स को आप पढ़ो ध्यान से। तो सबसे पहला इसका पॉइंट वही है, धारामापी के साथ अब हम उल्टा काम करेंगे। धारामापी के साथ उच्च प्रतिरोध का तार, धारामापी के साथ उच्च प्रतिरोध का तार श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। मतलब धारामापी के साथ यदि उच्च प्रतिरोध का तार, धारामापी के साथ यदि उच्च प्रतिरोध का तार को श्रेणी क्रम में हम जोड़ दें तब वो क्या बन जाता है, वोल्ट मीटर बन जाता है, ठीक है। अब इसका हम परिपथ देखें कि किस प्रकार से इसका हम सर्किट बनाते हैं। <coughs> तो सर्किट देखना ऐसा बनेगा, इसका परिपथ आसान होगा उससे। ये है हमारा धारामापी, ये धारा मापी है और यहाँ पर हमने जोड़ दिया शंट, ये शंट है और ये हमारा धारा मापी है। इस प्रकार से हम इसमें जोड़ते हैं। अब इसमें हम धारा प्रवाहित कर रहे हैं आई, ये आई धारा प्रवाहित कर रहे हैं, ये या इसको यही धारा इसमें से प्रभावित प्रवाहित होगा, आई जी भी कह सकते हैं, खाली आई कहो चाहे आई जी, क्योंकि धारा तो समान प्रभावित प्रवाहित होगा, इसमें धारा तो समान प्रवाहित होगा, क्योंकि श्रेणी क्रम में जब होते हैं तो धारा का मान कांस्टेंट होता है, उसको हम आई ना मान के आई जी मान लिए। अब यहाँ पर हम देखें कि प्रतिरोध हमको इसमें कितना निकालना है, तो प्रतिरोध में देखो इसका जो टोटल प्रतिरोध होगा, माने पूरे सर्किट का जो टोटल प्रतिरोध होगा, चूंकि श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है तो वह किसके बराबर होगा जाएगा, G प्लस एस के बराबर होगा। टोटल जो इसका प्रतिरोध होगा वह G प्लस एस के बराबर होगा, क्योंकि दो प्रतिरोध जब श्रेणी क्रम में जुड़ते हैं तो उनका प्रतिरोध सीधा सीधा योग होता है। तो हो जाएगा G प्लस एस, मतलब इसका प्रतिरोध धन इसका प्रतिरोध, और वह किसके बराबर होगा, इसको हम लिख सकते हैं V equal to I into R होता है। ठीक है, हमको पता है कि V equal to I into R होता है, तो R equal to V upon I, R equal to V upon I होता है। तो टोटल इसका जो विभव है, टोटल यदि इसका विभव है उसको यदि हम V ले लें, तो टोटल विभव को हम V ले लें तो इसमें बहने वाली धारा कितना है, आई जी है, इस प्रकार से, तो V upon आई जी हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से हम क्या लिख सकते हैं कि जो टोटल प्रतिरोध है वो V upon आई जी के बराबर होगा। आगे इसको हमको सॉल्व करना है, तो दैट इंप्लाइज यहाँ से हमको इसका वैल्यू, इसको S ना कह के, सॉरी इसका संकेत मैं थोड़ा गड़बड़ कर दिया, इसका संकेत को R लेना भाई, S तो शंट के लिए रिजर्व है, S तो शंट के लिए रिजर्व है भाई, इसको ले लें हम R, ये R प्रतिरोध है, ये R है। अब प्रतिरोध R का मान निकालना है अपने को, तो G को उधर ट्रांसफर कर दो, तो क्या हो जाएगा V upon I G minus G, V upon I G minus G. और इस फार्मूला से हम क्या कर सकते हैं, इस फार्मूला से प्रतिरोध निकाल सकते हैं। इस तरह से यदि हमको एग्जाम में पूछे कि कितने प्रतिरोध का हमको, कितने प्रतिरोध का हमको वहां पर रेजिस्टेंस निकालना है, लेना है अब वोल्ट मीटर बनाने के लिए, तो ऐसा करेंगे। क्लियर यहां तक? अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूं, उस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में जो वहां पर हमने बताया, जिसमें पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि वोल्ट मीटर को, वोल्ट मीटर को किसी परिपथ में, वोल्ट मीटर को किसी परिपथ में सदैव श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, सॉरी समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। इसको उल्टा काम किया जाता है, सब इसका काम उल्टा उल्टा है उससे, अमीटर से समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। वोल्ट मीटर को किसी परिपथ में सदैव समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, पहली बात। दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है कि आदर्श वोल्ट, आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध, आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होना चाहिए भाई? आदर्श वोल्ट मीटर का जो रेजिस्टेंस है, प्रतिरोध है, वो कितना होता है? अनंत होता है। उसका शून्य होता है और इसका अनंत होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है। ओके, तो ये हुआ हमारा कंप्लीट ये चैप्टर। धारा का जो चुंबकीय प्रभाव है वो हमारा कंप्लीट हो गया। अगला क्लास हम इसके न्यूमेरिकल्स पर करेंगे। एक बार मैं आपको रिपीट कर दूं आज जो मैंने पढ़ाया। हमने पढ़ा शंट, शंट क्या होता है, तो शंट का डेफिनेशन देखा, शंट का सिद्धांत देखा। इसके बाद देखो ये शंट के सिद्धांत को हमने प्रूफ किया इस प्रकार से। ये शंट का प्रिंसिपल है S equal to G upon N minus one. फिर हमने देखा कि धारामापी का मीटर में रूपांतरण कैसे किया जाता है और इसका वैल्यू कितना होता है। यहाँ पर फिर हमने देखा कि धारामापी का वोल्ट मीटर में रूपांतरण किस प्रकार से होता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका रूपांतरण। तो कोई प्रॉब्लम यहाँ तक किसी को? अरे ट्वेल्थ बोर्ड क्लास है, जितना जल्दी आप कोर्स कंप्लीट करोगे उतना जल्दी आपको रिवीजन का समय मिलेगा, है ना। चलिए, और कोई प्रॉब्लम किसी को? Okay, thank you, thank you so much, thank you.